हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Ayush, team zoology CLC Sikar से आप सभी का welcome करता हूं। तो बच्चों, एक बार फिर से CLC आप लोगों के लिए लेकर के आई है ब्रह्मास्त्र, जो आपको मेडिकल कॉलेज के और नजदीक ला देगा। एक ऐसा मौका जिसमें आप अपनी पूरी बायोलॉजी को, केमिस्ट्री को एनसीईआरटी से पूरी तरह से क्या कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। तो इसी कड़ी के अंदर आज मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं Bio-Chem डीटीएस का दूसरा पेपर, और बायोलॉजी का यहां पर कह सकते हैं कि हम दूसरा पेपर है और जूलॉजी में पहला है ये। इसमें हम बच्चों आज डिस्कस करेंगे एनिमल किंगडम। तो देखिए, हम इस टॉपिक को जब डिस्कस करेंगे तो समझते हुए करेंगे। ये पेपर जो है प्योरली एनसीईआरटी बेस्ड पेपर है, और अगर इस पेपर को आप ध्यान से देखोगे तो इस तरह के क्वेश्चंस जो हैं वो एग्जाम्स के अंदर बार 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 पुट किए जाते हैं। तो आप इस पेपर को ये इस तरह से ध्यान में रखिए कि हमारी पूरी एनसीईआरटी इस पेपर से रिवाइज हो रही है या नहीं हो रही। तो इसी तरह से सॉल्यूशन को ध्यान से समझिएगा। हर क्वेश्चन में आप एक कंसेप्ट को रिवाइज करेंगे जो आपके NEET के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो देखो, पहली चीज इस पेपर को शुरू कराने से पहले मैं आपसे कुछ कहना चाहता हूं कि आप ये चीज ध्यान में रखिए कि पेपर जो है, पेपर की एक आत्मा होती है, एक सोल होती है पेपर की। आपको उसको ध्यान में रखते हुए पूरे सम्मान के साथ पेपर सॉल्व करना है, आपको उसी को समझना है। आपको बेसिकली क्या समझना है बच्चों कि एग्जामिनर की मेंटेलिटी क्या है, एग्जामिनर कौन सा आंसर चाह रहा है। कई बार क्या होता है कि किसी क्वेश्चन में हमें लगता है कि ये आएगा, पर नहीं, आपको उस पेपर के क्वेश्चन को एग्जामिनर के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, आपको कॉन्सेप्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है। हमेशा वो आंसर नहीं आता जो आपका दिल कर रहा है, आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तब वो आंसर आता है जो सही होता है। तो ध्यान रखिए, हमें वो आंसर चूज करना है जो सही है। तो कैसे करते हैं, कैसे पेपर का सॉल्यूशन करते हैं, एकदम ब्लाइंडली एज ए स्टूडेंट के नाते आज मैं आपके सामने पेपर सॉल्व करूंगा। तो ध्यान से चलिएगा। जो बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो आपको कुछ कॉन्सेप्ट भी सिखाएंगे और कुछ क्वेश्चंस जो हैं वो आपके एनसीईआरटी के डिफरेंट जो, अ, डिफरेंट जो इंफॉर्मेशन है उनका रिवीजन करने में मदद करेंगे। तो चलिए बच्चों देखिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन यहां पर है हमारे सामने, which one of the following phyla is correctly matched with its two general characteristics. यानी कि क्या पूछ रहा है आपसे ये कि कौन सा फाइलम जो है, कौन सा संघ जो है अपने दो लक्षणों के साथ में सही में सुल्ले-, अ, सुमेलित है। तो देखिए ऐसे क्वेश्चंस में करेक्ट और इनकरेक्ट बोलता है वो। तो सबसे पहले तो आप ये देख लीजिएगा कि हाँ ये क्या पूछ रहा है, करेक्टली, यानी कि ये क्या पूछ रहा है, सही पूछ रहा है। तो बस हमें अब सही वाला छांटना है, जो गलत है वो नहीं छांटना। आंसर क्या होगा, जो सही होगा। तो देखो सबसे पहले बात किसकी की है, इकाइनोडर्मेटा की। इकाइनोडर्मेटा की बात की है बच्चों। तो देखो इकाइनोडर्मेटा में organ system level of organisation, अंग तंत्र स्तर संगठन।
ये बिल्कुल सही बात है, आपको पता ही है कि शुरू में कोशिकीय स्तर यानी कि सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। फिर हम आगे चलें तो कौन सा आ जाता है, सिलेंट्रेट्स में, टीनोफोरा में, किस लेवल पर आ जाता है, टिश्यू लेवल पर आ जाता है। प्लेटीहेलमिन्थीज ऑर्गन लेवल पर मानते हैं, और एस्केहेलमिन्थीज से ऑर्गन सिस्टम लेवल ऑर्गेनाइजेशन शुरू हो जाता है। तो इकाइनोडर्मेटा जो है वो काफी बाद का फाइलम है, तो उसमें कौन सा सिस्टम लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होगा, organ system level of organisation होगा। तो ये पहला यहां पर एकदम सही है। दूसरे में बोल रहा है कि ज्यादातर इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है। तो बच्चों क्या यह बात सही है या गलत है? आपने इकाइनोडर्मेटा की एनसीईआरटी का कॉलम पढ़ा है, वहां पर लाइन तो यही है, पर इंटरनल की जगह कौन सा शब्द काम में लिया है, एक्सटर्नल, यानी कि यहां पर निषेचन सामान्यतः आंतरिक नहीं होता, कैसा होता है, बाह्य निषेचन होता है, यानी कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, इसलिए ये हमारा हो जाता है गलत। चलिए मोलस्का, मोलस्का आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है। टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन बोल दिया, ऊतक स्तर संगठन बोल दिया, तो सही है या गलत है? गलत बात हो गई। टिश्यू लेवल थोड़ी होता है, टिश्यू तो हम बहुत पहले ही छोड़ आए, टिश्यू तो कहां पर आ गया, सिलेंट्रेटा, टीनोफोरा, टिश्यू वहीं रह गया, तो गलत हो गया ये, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया। आगे चले आर्थ्रोपोडा, आर्थ्रोपोडा को ध्यान से पढ़ते हैं। Body is covered with chitinous exoskeleton, शरीर काइटिन से निर्मित बाह्य कंकाल से ढका रहता है। एकदम सही बात है ना, बिल्कुल, क्योंकि देखिए सबसे ज्यादा जो स्पीशीज हैं वो इसी फाइलम की है। सबसे सक्सेसफुल अगर हम कहें इनवर्टिब्रेट्स में तो वो कौन है, आर्थ्रोपोडा है। उसमें से एक इंपॉर्टेंट चीज जो इनको सक्सेसफुल बना देती है वो ये है कि इनकी जो बॉडी है वो किससे ढकी हुई रहती है, काइटिन से निर्मित एक एक्सोस्केलेटन से ढकी हुई रहती है। तो ये बात एकदम सही है। और दूसरा भी आप देखिए जॉइंटेड अपेंडेजेस यानी संधि युक्त पाद पाए जाते हैं, बिल्कुल सही बात है। अगर आप इनके अपेंडेजेस को देखेंगे तो उनमें बहुत सारे आपको जॉइंट से मिलकर के वो बने हुए होंगे, तो ये बात भी एकदम सही है। तो हमें आंसर यहां पर कहां मिल गया बच्चों, थर्ड ऑप्शन में ही हमें आंसर मिल जाता है। फिर भी हम फोर्थ को पढ़ते हैं, Chordata, notochord is present throughout the life. नहीं नहीं नहीं, notochord throughout the life present नहीं होती, वो केवल किसमें होती है, सिफेलोकॉर्डेटा में। ऐसा कह सकते हैं कि जो एक तरीके से टिपिकल कॉर्डेट है उनमें ही केवल वो throughout the life persist होती है। आप इंसानों को ही देख लीजिए, ह्यूमन में ही ये क्या हो चुकी है, केवल एम्ब्रियोनिक स्टेज में मिल रही थी और अब किस में चेंज हो चुकी है, वर्टिब्रल कॉलम में। तो यहां पर भी फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया बच्चों, गलत हो गया। तो सही आंसर क्या हुआ हमारे पहले क्वेश्चन का, third option is the correct answer. चलिए आगे चलते हैं। देखो बच्चों सेकंड क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे, Which one of the following is not a characteristic, uh, characteristic of phylum Annelida? निम्नलिखित में से कौन सा संघ एनेलिडा का लक्षण नहीं है? तो अब हमारे सामने एनेलिडा की हम लोग बात करने वाले हैं। एनेलिडा का जब आप नाम पढ़ते हैं, देखिए एनेलिडा, एनेलिडा का क्या मतलब होता है?
एनिलिडा का बच्चों अगर आप नाम पढ़ रहे हैं तो एनिलिडा जो है उसके नाम में ही लिटिल रिंग्स आ रही है। एनसीईआरटी बताती भी है कि इनका पूरा शरीर क्या होता है, सेगमेंटेड होता है, पूरी बॉडी जो होती है वो सीरियल रिपीटेशन ऑफ, uh, सेगमेंट से बनती है, जिसमें, uh, सीरियल रिपीटेशन होता है कुछ ऑर्गन्स का। तो ट्रेन के डब्बे की तरह एक तरह से हम ये कंसिडर कर सकते हैं कि एक ट्रेन है और उसमें बहुत सारे डब्बे हैं, ऐसे इनका शरीर बना हुआ होता है बच्चों। तो अब एनिलिडा के लिए कौन सा लक्षण नहीं है, मतलब कि गलत बताना है हमें, नॉट पूछा है आपसे यहां पर। देखो सूडोसिलोम, सूडोसिलोम एनिलिडा का कैरेक्टर बिल्कुल भी नहीं है। सूडोसिलोम तो किसका कैरेक्टर है बच्चों, सूडोसिलोम किसका कैरेक्टर हो गया, सूडोसिलोम कैरेक्टर हो गया एस के हेलमिन्थीस का। ठीक है, एक सेकंड मैं बैक कर लेता हूं। तो सूडोसिलोम की बात कर रहे हैं बच्चों। देखो सूडोसिलोम जो है, ये जो सूडोसिलोम है ये कैरेक्टर किसका हो गया, एस के हेलमिन्थीस का कैरेक्टर हो गया, हो गया ना। तो ये एनिलिडा के लिए बिल्कुल भी नहीं है, तो आंसर तो हमें कहीं ना कहीं किसमें मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें आंसर मिल गया। फिर भी आगे देखें, वेंट्रल नर्व कॉर्ड, अधर तंत्रिका रज्जु, ये तो आपको बिल्कुल पता ही है ना, कॉर्डेट और नॉन कॉर्डेट। देखो जो नॉन कॉर्डेट्स हैं उनके अंदर जो वेंट्रल नर्व कॉर्ड है, यानी कि जो नर्व कॉर्ड होती है वो कहां पाई जाती है, वेंट्रल साइड पर पाई जाती है। और कैसी होती है, डबल होती है। और कैसी होती है, सॉलिड होती है। वहीं कॉर्डेट में आ जाओ, कॉर्डेटा में कैसी मिलेगी वेंट्रल आपको नर्व कॉर्ड कैसी मिलेगी, हॉलो मिलेगी, ठीक है, सिंगल मिलेगी, और कौन सी साइड पे मिलेगी, पीछे की तरफ डोर्सल साइड पर मिलेगी। तो वेंट्रल नर्व कॉर्ड ये वाला जो है बिल्कुल एनिलिडा का एक कैरेक्टर मान सकते हैं। क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम, तो ये बिल्कुल सही बात है बच्चों, आपन ने देखा था कि सबसे पहले जो सर्कुलेटरी सिस्टम जो इवॉल्व हुआ वो एनिलिड्स में हुआ, और उनमें कैसा सर्कुलेटरी सिस्टम है, क्लोज सर्कुलेटरी सिस्टम है, बंद परिसंचरण तंत्र है, रक्त केशिकाएं यानी कि ब्लड कैपिलरीज यहां पर प्रेजेंट होंगी, तो ये बात भी एनिलिडा के लिए सही है। सेगमेंटेशन तो आप जानते ही हैं, खंडी भवन मेटामेरिक सेगमेंटेशन इनके अंदर पाया जाता है, तो ये वाला कैरेक्टर भी एनिलिडा के लिए सही है। क्या पूछा है, लक्षण नहीं है पूछा है, तो नहीं है कौन सा नहीं है, तो पहला ऑप्शन जो है वो एनिलिडा का लक्षण नहीं है। चले आगे चलते हैं तीसरे क्वेश्चन की तरफ। चलिए बच्चों देखिए तीसरे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है हमसे, which one of the following group of animals is bilaterally symmetrical and triploblastic. क्या पूछा है कि बाइलेटरली सिमेट्रिकल कौन से होते हैं और ट्रिप्लोब्लास्टिक कौन से होते हैं, यानी कि द्विपार्श्व सममित और तथा त्रिकोरकी। तो दिमाग में ये रखिए, बाइलेटरली सिमेट्री क्या होती है, बाइलेटरल सिमेट्री क्या होती है कि अगर एनिमल की बॉडी को काटा जाए तो वो किसी भी एक प्लेन में ही दो पार्ट्स में क्या होता है, इक्वली डिवाइडेड होता है। इस तरह की सिमेट्री को हम बाइलेटरल सिमेट्री कहते हैं। वहीं रेडियल सिमेट्री में कोई भी प्लेन जो उसके सेंटर एक्सिस से पास होता हो, अगर हम उससे उसको कट करेंगे तो वो हमेशा इक्वल हाफ्स में डिवाइड होगा। ये कौन सा है सिमेट्री? Radial symmetry. Basic सा कॉन्सेप्ट क्लियर कर लीजिए। तो अगर आप देखें कहीं ना कहीं स्पंजेस को, पॉरीफेरा से स्टार्ट करते हैं। स्पंजेस की हम बात करें, ठीक है, स्पंजेस जो है वो मोस्टली एसिमेट्रिकल है। ये मोस्टली क्या है? मोस्टली ये एसिमेट्रिकल है, ठीक है। फिर आगे हम चलते हैं किस पर? सिलेंट्रेटा। सिलेंट्रेटा के बाद में टीनोफोरा। ये दोनों जो हैं इनके एनिमल्स कैसे होते हैं? इनमें रेडियल सिमेट्री प्रेजेंट होती है। कौन सी सिमेट्री होती है बच्चों? रेडियल सिमेट्री होती है। और इससे आगे अगर हम चलें किस पर? प्लेटीहेलमिन्थीस से लेकर के फाइनली कहां तक? हमारे कॉर्डेटा तक। तो इनमें कौन सी सिमेट्री होती है? इनमें होती है बाइलेटरल सिमेट्री, ठीक है, बाइलेटरल सिमेट्री होती है। और साथ ही साथ में यहां पर हालांकि इकाइनोडर्मेट्स में कहानी बदल जाती है। इकाइनोडर्मेट्स में जो एडल्ट है उनके अंदर रेडियल सिमेट्री होती है और बाइलेटरल सिमेट्री लार्वा में पाई जाती है। पर फिर भी हम देखें तो यहां पर आगे हमें बाइलेटरल सिमेट्री मिलेगी। और हम देखें दूसरी बात किसकी बात की है इसने? ट्रिप्लोब्लास्टिक। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब होता है ऐसे एनिमल्स जिनमें तीनों जर्मिनल लेयर्स प्रेजेंट हो, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, जिनमें तीनों प्रेजेंट है वो हो गए ट्रिप्लोब्लास्टिक। तो देखो ट्रिप्लोब्लास्टिक भी अगर हम लोग देखें तो यहां पर अगर देखा जाए तो प्लेटीहेलमिन्थीस ही वो फर्स्ट फाइलम है जिनके मेंबर्स क्या होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक, जिनमें बेसिकली तीनों जर्मिनल लेयर्स क्या होती हैं, पाई जाती है। इसीलिए यहां से कहानी स्टार्ट हुई किसकी, ट्रिप्लोब्लास्टिक की। तो अब हमें इनमें से सेलेक्ट करना है। देखिए इनमें से हमें सेलेक्ट करना है, तो देखिए group of animal is bilaterally symmetrical and triploblastic, तो ऑप्शन में आ गया एस्केहेलमिन्थीस। इनके मेंबर्स बिल्कुल सही बात है, इनमें बाइलेटरल सिमेट्री भी होती है और ट्रिप्लोब्लास्टिक भी होती है। टीनोफोर्स गलत बात हो गई, स्पंजेस गलत हो गया, सिलेंट्रेट्स गलत हो गया। तो अब हमारे सामने ऑप्शन क्या बचता है खाली नंबर वन, यानी कि Aschelminthes is the correct answer, ठीक है, क्योंकि एस्केहेलमिन्थीस के मेंबर कैसे हो गए, बाइलेटरली सिमेट्रिकल भी हैं और ट्रिप्लोब्लास्टिक भी है, ठीक है। और इनमें सिलोम कौन सी पाई जाती है, सूडोसिलोम पाई जाती है। याद आया ना आपको सिलोम के बात पे अगर हम लोग करें तो थर्ड में आंसर हो गया हमारा फर्स्ट। आगे चलते हैं बच्चों, फोर्थ नंबर का क्वेश्चन। फोर्थ नंबर का क्वेश्चन क्या है कि ऐसे एनिमल की बात की है जिनमें सिंगल ओपनिंग प्रेजेंट होती है आउटसाइड में और जो दोनों का काम करे। सिंगल ओपनिंग का प्रेजेंस एक तरह से किसको शो कर रहा है, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान को शो कर रहा है, यानी कि एक ही ओपनिंग होगी और वही ओपनिंग जो है किसके लिए सर्व करेगी, यानी कि यही तो इनका क्या होगा, माउथ, यहीं से तो वो खाएंगे और यहीं से ही वो क्या निकाल देंगे, अपने अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकाल देंगे, सिंगल ओपनिंग हो जाएगी। तो सिंगल ओपनिंग का मतलब अगर आप देखोगे ऑक्टोपस, नहीं, ऑक्टोपस किस पे चला गया, मोलस्का में, तो वहां तो आपको कैसी मिलेगी, basically tube within tube body plan देखने को मिलेगा। एस्टीरियस ये किस पे चला गया, ये किसका मेंबर हो गया, इकाइनोडर्मेटा का, ठीक है। ऑक्टोपस किसका मेंबर हो गया, मोलस्का का। एसिडिया किसका मेंबर हो गया, ये आगे अगर हम लोग चले तो यूरोकॉर्डेटा, यानी कि ये कॉर्डेटा में चला गया। अब कौन बचते हैं हमारे भाई साहब, हाइड्रा भाई साहब बचते हैं। हाइड्रा किसका मेंबर है बच्चों, यहाँ पर सिलेंट्रेटा का मेंबर है, और जो सिलेंट्रेटा के मेंबर है उनमें कैसा प्लान है, ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान है। तो मतलब इसी तरह का कि जिसमें क्या होगी, सिंगल ओपनिंग प्रेजेंट होगी। तो इसीलिए सही आंसर हमें कहां मिल गया बच्चों, सही आंसर हमें मिल, मिल जाता है कौन से ऑप्शन में, फोर्थ ऑप्शन में ही हमें क्या मिल गया, सही आंसर। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, which one of the following statements is incorrect about the occurrence of notochord. यानी कि कहीं ना कहीं जो नोटोकॉर्ड है उसके पाए जाने के लिए कौन सा स्टेटमेंट गलत है, ठीक है। तो देखिए, it is present only in the larval tail of Ascidia. Ascidia member है यहां पर किसका, यूरोकॉर्डेटा का। यूरोकॉर्डेटा के जो मेंबर्स होते हैं उनके अंदर जो नोटोकॉर्ड है ना बच्चों, वो केवल किस में पाई जाती है, वो केवल किस में पाई जाती है, present only, present only in tail of larva, ठीक है। और जब ये लार्वा क्या करता है, मेटामॉर्फोसिस करता है, जब ये लार्वा मेटामॉर्फोसिस करके क्या बनता है, एडल्ट बनता है, तो इसके अंदर नोटोकॉर्ड जो है, ये नोटोकॉर्ड जो है ना वो क्या हो जाती है, एब्सेंट हो जाती है। तो एक तरह से देखें तो इसका लार्वा कैसा हो गया, मॉडर्न, और ये कैसा हो गया कहीं ना कहीं प्रिमिटिव, क्योंकि नोटोकॉर्ड का पाया जाना कैसा फीचर है, एक मॉडर्न फीचर है। तो लार्वा तो बेचारा कैसा हो गया, लार्वा तो बेचारा नहीं, लार्वा तो क्या है, मॉडर्न है, पर यही एडल्ट देखिए ये बेचारा हो गया, इसमें कैसा फीचर आ गया, प्रिमिटिव। तो इसी वजह से आपको ध्यान होगा इस मेटामॉर्फोसिस को हम लोग क्या बुलाते हैं, रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस भी बुलाते हैं। याद आया, रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस, यानी ऐसा मेटामॉर्फोसिस जिसमें एक एडवांस जो है वो किसमें चेंज हो रहा है, एक प्रिमिटिव एनिमल में चेंज हो रहा है। तो इसी वजह से तो पहला ऑप्शन एकदम सही बात है। हमें क्या छाटना है, incorrect. मतलब कौन सा कथन छांटना है जो पूरी तरह से क्या है, असत्य है, गलत वाला छांटना है। तो गलत वाला छांटना है तो इनकरेक्ट छांटना है। तो देखिए लार्वा जो है बेसिकली यानी कि जो नोटोकॉर्ड है वो एसिडिया की किसमें होती है, लार्वा में। ये बात तो क्या हो गई, सही हो गई। आगे चलते हैं। It is replaced by a vertebral column in adult frog. यह वयस्क मेंढक में मेरुदंड में परिवर्तित हो जाती है, बिल्कुल सही बात है। देखिए एम्ब्रियोनिक स्टेजेस में जो है वो वर्टिब्रेट्स में भी नोटोकॉर्ड मिलेगी, पर जैसे ही वर्टिब्रेट्स में अगर जो हम बात करें एडल्ट स्टेज की, तो वहां पर जो नोटोकॉर्ड होती है वो किस में बदल जाती है, वर्टिब्रल कॉलम में बदल जाती है। तो ये बात हो रही है किसके लिए, एडल्ट फ्रॉग के लिए। तो ये बात एकदम यहाँ पर क्या है, हमारी नोटोकॉर्ड की अकरेंस के लिए सही है। It is absent in the embryonic stage of humans. तो इसका मतलब ये हो गया कि ह्यूमन के एम्ब्रियोनिक स्टेज में नोटोकॉर्ड ही नहीं है, तो हम फिर कॉर्डेट किस बात के हैं? हमारे अंदर वर्टिब्रल कॉलम फिर किसके डेवलपमेंट से आया, किसके बदलने से आया? तो ये बात सरासर क्या है, गलत बात है, एकदम गलत बात है कि मानवों में भ्रूणीय अवस्था में नहीं पाई जाती, बल्कि क्या होता है, पाई जाती है। तो इसी वजह से बच्चों थर्ड ऑप्शन हो गया हमारा गलत ऑप्शन। आगे भी देख लेते हैं, throughout the life in amphioxus. देखिए इसकी भी कहानी समझ लीजिए। एम्फिऑक्सस जो मेंबर है वो किसका है, सिफेलो कॉर्डेटा का मेंबर है। सिफेलो कॉर्डेटा वाले जो होते हैं ना, इन्हें हम लोग टिपिकल कॉर्डेट्स कहते हैं। इन्हें हम क्या कहते हैं, टिपिकल कॉर्डेट्स कहते हैं, ठीक है। तो इसी वजह से इसमें हमें मिलेगी। तो यहां पर देखें तो बच्चों जो गलत आंसर है वो कौन सा हो जाता है, थर्ड ऑप्शन जो है ना वो क्या हो गया हमारे लिए, असत्य हो गया। चलिए आगे चलते हैं। चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सिक्स नंबर का क्वेश्चन है, in which of the following the animal name, its two characters, its class phylum are correctly match. तो बस खेल यही है कि क्लास फाइलम, इसके दो कैरेक्टर और एनिमल का नाम जो है वो कैसा होना चाहिए, करेक्टली मैच होना चाहिए, मतलब कि सही होना चाहिए। यानी कि इसको ऐसे बार बार गोला बना दिया करो। बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन बस यही इनकरेक्ट हो जाता है कि सही क्या है गलत क्या है। जिंदगी में देखो सब चीजें सही है और सब चीजें गलत है। अपन को एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा है उसके आधार पर बताना है कि सही क्या है गलत क्या है, ठीक है। हर क्वेश्चन में गलत भी मिलेगा सही भी मिलेगा, पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, तो यहां पर ये क्या पूछ रहा है, सही कौन सा है, ट्रू बताना है। देखो सलामेंडर की बात करें, सलामेंडर सुनते ही दिमाग में आता है मेंढक की फोटो, यानी एम्फीबिया की दिमाग में हमें क्लिक होती है पिक्चर, क्योंकि ये किसका मेंबर है, एम्फीबिया का मेंबर है, और एम्फीबिया में एनसीईआरटी में साथ में फ्रॉग की फोटो दे रखी है, तो यानी कि उभयचर वाला है, ये बात हमारे दिमाग में क्लिक हो गई। अब ये एम्फीबिया का मेंबर है तो ऑब्वियसली इसमें टिम्पेनम किसको रिप्रेजेंट करेगा, ईयर को, यानी कि कर्ण की जगह क्या उपस्थित होगा, कर्णपटल। एनसीईआरटी में साफ तौर पर लिखा हुआ है। देखिए क्या होता है, कान जो होता है वो तीन टाइप के, मतलब सॉरी कान के तीन पार्ट्स होते हैं ऐसा हम कह सकते हैं, जिसमें एक्सटर्नल ईयर, मिडिल ईयर और इंटरनल ईयर होता है। तो देखिए बच्चों, एक्सटर्नल ईयर जो होता है ना वो इनमें एब्सेंट होता है और सीधा मिडिल ईयर से यानी कि जो टिम्पेनम होता है वहां से इनका ईयर जो होता है वो स्टार्ट होता है। इन लोगों के अंदर जो ईयर ऑस्टिकल होती है वो भी एक सिंगल ही होती है जिसे कॉल्यूमिला कहते हैं, और फिर इंटरनल ईयर। तो इसलिए ये बिल्कुल सही बात है कि टिम्पेनम किसको रिप्रेजेंट करता है, ईयर को। आगे चलते हैं, एम्फीबिया का मेंबर है तो फर्टिलाइजेशन कैसा होगा, एक्सटर्नल होगा, यानी कि निषेचन किस तरह का होगा, बाह्य निषेचन होगा। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन क्या होगा, इनके अंदर प्रेजेंट होगा। और अब हम यहां पर देखें कि क्लास और फाइलम ऑब्वियसली एम्फीबिया है, तो ये बात पूरी तरह से बच्चों सही साबित हो रही है। तो फर्स्ट ऑप्शन मैंने यहाँ पर एक बार आंसर लगा दिया। आगे पढ़ते हैं, कहीं इसमें कुछ दो तो आंसर नहीं आ रहे। टेरोपस, टेरोपस सुनते ही हमारे दिमाग में फोटो आ जाती है किसकी, फ्लाइंग फॉक्स की, ठीक है। फ्लाइंग फॉक्स की हमारे दिमाग में फोटो आ जाती है, और फ्लाइंग फॉक्स यानी कि बैट की मैं बात कर रहा हूं। तो मेमोरी ग्लैंड्स क्या बता रहा है, एब्सेंट। टेरोपस फ्लाइंग फॉक्स है, मेंबर किसका है, मेमेलिया का। मेमेलिया का मेंबर है, तो एक चीज यूनिवर्सल ट्रुथ की तरह हो गई कि मेमोरी ग्लैंड तो प्रेजेंट होंगे ही होंगे। यहां पर मेमोरी ग्लैंड को ही एब्सेंट बता दिया, तो मेमोरी ग्लैंड एब्सेंट बता दिया, मतलब ये ऑप्शन ही पूरा की पूरा क्या हो गया, एब्सेंट, यानी कि गलत हो गया। आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, आगे चलो। ऑरेलिया, इतनी बड़ी बेइज्जती मैमल्स की, मैमल्स में ही मेमोरी ग्लैंड नहीं होंगे तो फिर किस में होंगे, तो फिर आगे बढ़ते हैं फटाफट। ऑरेलिया, ऑरेलिया यहां पर बात करें तो क्या बात हो रही है बच्चों, जेलीफिश की बात हो रही है। बिल्कुल नाइडोब्लास्ट जो है ऑब्वियसली उपस्थित होंगे ही होंगे, पर ऑर्गन लेवल, अरे यार ऑर्गन लेवल होता तो वो बेचारी सिलेंट्रेटा में क्या करती, आगे वाले फाइलम्स में आती ना वो, उसके पास ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन तो है ही नहीं, क्या है, टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, इसलिए ये वाला भी हमारा हो जाता है गलत। हमें क्या छांटना है, सही छांटना है। एस्केरिस, बॉडी को सेगमेंटेड बता दिया, भाई साहब गलत बात हो गई, बॉडी सेगमेंटेड थोड़ी है। और आगे और देखो, एस्केरिस को पहुंचा दिया है एनेलिडा के अंदर, एनेलिडा में एस्केरिस नहीं आता है, एस्केरिस तो कहां आता है, एसके हेलमेंथीज में आता है, तो सोचने समझने की जरूरत ही नहीं है। सही आंसर हमें कहां मिल गया, पहले ऑप्शन में ही मिल गया, ठीक है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which one of the following group of animal is correctly match, correctly match, फिर से सही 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 की बात हो रही है, with its one characteristics without any exception, यानी कि जिसका कोई भी एक्सेप्शन नहीं हो, ठीक है। ऐसे कौन से कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, कॉर्डेट्स में बात करते हैं। देखिए, पजेस ए माउथ, ठीक है, माउथ मिलेगा बिल्कुल, provided with upper and lower jaw, तो ये बात तो गलत हो गई ना। अपन ने देखा होगा क्लासिफिकेशन जब किया था वर्टिब्रेट्स के अंदर, और या फिर कॉर्डेट्स को भी देखें हम लोग, तो कॉर्डेट्स में बहुत सारे ऐसे मेंबर्स भी आते हैं जिनमें जॉज एब्सेंट होते हैं, जिन्हें हम बेसिकली किस नाम से जानते हैं, एगेंथा के नाम से जानते हैं। तो एगेंथा वाले फिर बेचारे कहां पर आएंगे, तो ये फीचर क्या हो गया बच्चों, ये फीचर हो जाता है, इसके एक्सेप्शंस हैं तो ये फीचर आंसर हमारा नहीं होगा। कॉन्ड्रिक्थीज, कॉन्ड्रिक्थीज जो है उनमें कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन मिलेगा, उपास्थिल अंतः कंकाल उपस्थित होगा कॉन्ड्रिक्थीज में। इसका कोई एक्सेप्शन अभी तक हमने नहीं देखा कि जो कार्टिलेज, इनका नाम ही इसी वजह से इनको कार्टिलेजिनस फिशेस कहा जाता है, क्योंकि इनका एंडोस्केलेटन किसका बना होता है, इनका एंडोस्केलेटन बना हुआ होता है कार्टिलेज का। तो ये जो बात है बच्चों हमारी सेकंड वाली एकदम सही बात है, यानी कि ये क्या बात है, ये ट्रू है हमारे लिए। आगे बढ़ते हैं, मैमल्स की बात करें तो जो मैमल्स हैं वो बता रहा है कि बर्थ देते हैं किसको, शिशुओं को, यंग वंस को। तो फिर अगर ये यंग वंस को देंगे तो आपने पढ़ा था प्रोटोथेरिया के जो मेंबर्स हैं, मैमल्स के अंदर जो हमारी क्लास सब क्लास है प्रोटोथेरिया, उसमें ऑर्निथोरेंकस वो तो अंडा देता है ना, एग लेइंग मैमल्स वो कहाँ जाएंगे, तो गलत हो गया ये ऑप्शन भी। आगे चलो, reptiles possess three chambered heart, तो ये बात भी गलत हो जाती है कि थ्री चैम्बर्ड हार्ट नहीं होता, क्योंकि क्रोकोडाइल इसमें एक्सेप्शन आ जाएगा, क्योंकि उनमें कैसा चैम्बर्ड हार्ट है, फोर चैम्बर हार्ट है, तो इसका भी कोई ना कोई एक्सेप्शन है, ये भी हो गया गलत। तो सही आंसर हमें कहाँ मिला बच्चों, सही आंसर हमें सेकंड में मिल गया कि कॉन्ड्रिक्थीज में क्या होता है, उपास्थिल अंतः कंकाल उपस्थित होता है, यानी कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन। आगे चलते हैं, आगे देखिए वापस से यहां पर क्या दे रखे हैं, कॉलम फर्स्ट में तो एनिमल का नाम दे रखा है, कॉलम सेकंड में उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को बात दे रखा है, और फिर आगे क्या दे रखा है, फाइलम या क्लास दे रखा है। जैसा अभी पहले हमने क्वेश्चन सॉल्व किया उसी तरह से मिलता जुलता क्वेश्चन है। तो स्तंभ वन, स्तंभ टू, स्तंभ थ्री, तीनों स्तंभों में पहले में तो नाम दिया होगा, दूसरे में उसका बेसिकली जो है कैरेक्टरिस्टिक है, और तीसरे में वो किसको बिलोंग करता है वो बात दे रखी है। तो आगे देखो, पहला ऑप्शन है टेरोमाइजोन। टेरोमाइजोन जो है वो ऑब्वियसली जिसे हम लैम्प्रे के नाम से जानते हैं, जो साइक्लोस्टोमेटा की मेंबर होगी, तो ऐसे जो होते हैं वो क्या होते हैं, एक्टोपैरासाइट्स होते हैं, ठीक है ना, क्या होते हैं, बाह्य परजीवी होते हैं। तो ये बात बिल्कुल सही है इसके लिए, और ये साइक्लोस्टोमेटा की मेंबर है ही, तो इसमें आंसर हमें यही मिल जाता है फर्स्ट ऑप्शन के अंदर ही। फिर भी आगे देखें, इक्थायोफिस को इसने रेप्टाइल बता दिया जो कि गलत है। इक्थायोफिस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इसे क्या कहते हैं हम लोग, लिम्बलेस एम्फीबियन, याद आया, लिम्बलेस एम्फीबियन, एनसीईआरटी में साफ तौर पर लिखा हुआ है। तो एम्फीबियन सरीसृप तो बिल्कुल भी नहीं है। आगे चलो, लिमुलस, लिमुलस जो है body is covered by chitinous exoskeleton, सही बात है क्योंकि किसका मेंबर है, आर्थ्रोपोडा का मेंबर है, पर यहां बता दिया मछलियों का, तो गलत हो गया। एडम्सिया, एडम्सिया अगर आप लोग देखोगे तो रेडियली सिमेट्रिकल बता रहा है, पर एडम्सिया मेंबर किसका है, सिलेंट्रेटा का मेंबर है। भाई सिमेट्री तो सही बता दी, पर मेंबर किसका बता दिया यहाँ पर, पोरीफेरा का बता दिया, तो ये भी क्या हो गया, गलत हो गया। तो हमें सही आंसर कहाँ मिल गया, इसमें फर्स्ट ऑप्शन में ही मिल गया है ना, आगे वाले तो सारे गलत हैं, तो इसलिए सही आंसर हो गया इसका फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं बच्चों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्थ, कॉमन नेम पूछा है मिएंड्रीना का, बहुत आसान सा एनसीईआरटी का एमटीआर क्वेश्चन, मुझे तो रटलो टाइप वाला। क्या है मिएंड्रीना का कॉमन नेम, क्या होगा? ब्रेन कोरल, यानी कि क्या कहते हैं हम लोग इसे, ब्रेन कोरल के नाम से जानते हैं। मिएंड्रीना का कॉमन नेम क्या हो गया? Brain coral. ऑब्वियसली आप लोग एनसीईआरटी आपने पढ़ी होगी तो वहां पर इसका कॉमन नेम भी आपको देखने को मिला होगा, ठीक है। और आगे चलते हैं, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, which of the following represent the correct match of feature with the given set of animal. यानी कि हमें यहाँ पर फीचर दे रखा है और यहाँ पर हमें एनिमल्स दे रखे हैं और हमें क्या छांटना है, करेक्ट मैच छांटना है। यानी कि जो किस लक्षण का चयन कर रहे हैं हम लोग, जो सही क्या है, मिलान है, सही मिलान मतलब सही वाली बात हमें यहाँ पर छांटनी है। तो देखो फीचर है metameric segmentation present. Metameric segmentation में अर्थवॉर्म, ठीक है, एनेलिडा की मेंबर है लीच, फेसियोला, गलत बात हो गई, फेसियोला किसका मेंबर हो गया, प्लेटी हेलमिन्थीस का, इसलिए यहाँ पर पहला ऑप्शन क्या हो गया हमारा, गलत हो गया। आगे चलते हैं, रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स प्रेजेंट, यानी कि श्वसनांग उपस्थित, मतलब ऑर्गन्स प्रेजेंट हैं पर्टिकुलरली। इसका कहने का मतलब ये है कि आपको जैसे नेफ्रीडिया कह लेते हैं हम लोग या फिर किसी और स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं, तो ऐसे ऑर्गन प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है। तो देखो रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स की बात करें हम लोग तो कॉकरोच, स्टारफिश, टेपवर्म, अगर आप इनको देखोगे तो इनके अंदर कोई एज it is, जैसे कि हम कह सकते हैं कि कुछ में अगर यहाँ पर देखें टेपवर्म को, तो टेपवर्म जो है वो बेसिकली जो टेपवर्म होते हैं तो ये तो इनमें से पैरासाइटिक मोड ऑफ एडेप्टेशन होता है, तो ये तो क्या करते हैं कुछ यहाँ पर अनएरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं, तो रेस्पिरेटरी ऑर्गन इनमें सभी में मौजूद नहीं है, इसीलिए यहाँ पर सेकंड ऑप्शन भी हो जाता है हमारा गलत। Bilateral symmetry present, bilateral symmetry hydra आते ही हमारा दिमाग खराब हो गया, क्योंकि द्विपार्श्व सममिति हाइड्रा में होती नहीं है, वो कहां से शुरू हुई, प्लेटी के मेंबर से स्टार्ट हुई। थर्ड ऑप्शन भी गलत हो जाता है। Jointed appendages present, jointed appendages present, prawn बिल्कुल, लोकुस्टा, स्कॉर्पियन, ये तीनों मेंबर किसके हैं, आर्थ्रोपोडा के मेंबर हैं, और संधियुक्त पाद इन तीनों में आपको देखने को मिलेंगे, क्योंकि ये किसका कैरेक्टर हो गया, आर्थ्रोपोडा के। तो जॉइंटेड अपेंडेजेस किसमें होंगे, प्रॉन में भी होंगे, लोकुस्टा में भी होंगे, और किसमें होंगे, स्कॉर्पियन में होंगे। बाकी तीनों के तीनों ऊपर वाले गलत हो गए, तो सही आंसर हमें कहां मिल गया बच्चों, इसका फोर्थ ऑप्शन में ही हमें क्या मिल जाता है, सही आंसर मिल जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट, ये क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। देखिए एस्केरिस को हम कैसे कैरेक्टराइज कर सकते हैं, यानी कि विशेषता क्या मान सकते हैं। एस्केरिस मेंबर है किसका, एस्केहेलमिन्थीस का मेंबर है, है ना, सभी को पता है। एस्केहेलमिन्थीस के अंदर सुनते ही क्या आता है दिमाग में, यानी कि वो कैरेक्टर जिस पर टीचर क्वेश्चन पूछ सकता है। तो जब भी एस्केहेलमिन्थीस की बात होती है बार बार ये सुनना होगा सूडोसिलोम, सूडोसिलोम इनमें पाई जाती है, कूट गुहा की क्या होती है, उपस्थिति होती है। तो देखिए सूडोसिलोम इनमें उपस्थित होती है, ये बात हमें पता है, और ये बात अगर हमें पता है तो ये क्वेश्चन हमारा सॉल्व हो जाएगा। पहला, प्रेजेंस ऑफ ट्रू सिलोम, यहीं से ही गलत हो गया। ट्रू सिलोम होती नहीं है तो हम इससे कैरेक्टरिस्टिक्स इसको कर ही नहीं सकते। वास्तविक सिलोम की उपस्थिति नहीं होती भाई साहब, गलत बात है। एब्सेंस ऑफ ट्रू सिलोम सही बात है, आगे बढ़ते हैं। बट प्रेजेंस ऑफ मेटामेरिज्म नहीं, नहीं, वास्तविक सिलोम तो अनुपस्थित होती है लेकिन मेटामेरिज्म की उपस्थिति नहीं होती, बल्कि मेटामेरिज्म भी क्या होता है, अनुपस्थित होता है, क्योंकि वो कहां से शुरू होगा, एनिलिडा से शुरू होगा। आगे चलो, द प्रेजेंस ऑफ, किसकी presence, the presence of pseudocoelom, सही बात है, सूडोसिलोम होती है। आगे बढ़ते हैं, बट एब्सेंस ऑफ मेटामेरिज्म, मतलब कूट गुहा की तो उपस्थिति लेकिन मेटामेरिज्म की अनुपस्थिति, यानी कि ये बात एकदम क्या है, सही बात है। फिर both pseudocoelom and metamerism are present, pseudocoelom तो है पर मेटामेरिज्म प्रेजेंट नहीं है, इसलिए फोर्थ ऑप्शन भी क्या हो गया, गलत। इसी वजह से आंसर क्या हुआ हमारा, third option is the correct answer. कोई कंफ्यूजन? आगे चलें, नेक्स्ट देखिए ट्वेल्थ नंबर का क्वेश्चन क्या कह रहा है, बहुत इजी सा क्वेश्चन है कि सेकंड लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है। सेकंड लार्जेस्ट पूछा है तो सेकंड लार्जेस्ट कौन सा होता है, हमेशा ध्यान रखना मोलस्का होता है। और फर्स्ट पूछता तो ये हो गया हमारा फर्स्ट लार्जेस्ट, यानी कि लार्जेस्ट फाइलम कौन सा है, आर्थ्रोपोडा है। और सेकंड पूछेगा तो आंसर क्या चला जाएगा, मोलस्का चला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। Which of the following kinds of animal are triploblastic? Triploblastic का मतलब क्या हो गया, ट्रिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक का मीनिंग हो गया जिसके अंदर क्या पाई जाए, जिसके अंदर क्या पाई जाती हो, तीन जर्मिनल लेयर्स हो। ठीक है, कितनी जर्मिनल लेयर्स हो, तीन जर्मिनल लेयर्स हो, उन्हें हम लोग क्या कहते हैं, बेसिकली ट्रिप्लोब्लास्टिक कहते हैं। पर अगर हम इसको देखें तो देखो फ्लैटवॉर्म्स मेंबर हैं किसके, प्लेटी के, तो बिल्कुल सही बात है। स्पंजेस में नहीं होगी। टीनोफोर्स डिप्लोब्लास्टिक, कोरल्स किसके मेंबर हैं, सिलेंट्रेटा के मेंबर हैं, इसीलिए इनमें भी नहीं होगी। तो हमें आंसर कहां मिल गया बच्चों, हमें आंसर कहां मिल गया यहाँ पर, पहले ऑप्शन में ही हमें हमारा सही आंसर मिल जाता है, आगे देखने की जरूरत नहीं है, फिर भी देख लिया, ठीक है। चलो चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये हमारे सामने फोर्टीन्थ क्वेश्चन है। क्या कह रहा है देखो, हमें उन एनिमल्स को छांटना है जो सेम फाइलम से बिलोंग करते हैं, यानी कि वो जंतु जो एक ही संघ से संबंधित हैं। तो डेविल फिश, सीपिया, ये दोनों देखिए मोलस्का में आ गए, पर स्टार फिश किस में आ गई, इकाइनोडर्मेटा में, तो गलत हो गया ये। इकाइनस, एंटीडोन, लोलिगो, अब ये दोनों किस में आ गए, इकाइनोडर्मेटा में, पर लोलिगो किस में चले गया, मोलस्का में, तो सेकंड भी नहीं होगा। एक्सोकोइटस, ट्राइगॉन और पाइला, एक्सोकोइटस और ट्राइगॉन जो है ये कॉर्डेटा में है, फाइलम की बात हो रही है यहाँ पर, है ना, और पाइला जो आ गया आपका किधर, वापस से मोलस्का के अंदर, तो थर्ड ऑप्शन भी गलत हो गया। और फोर्थ को देखें, एस्केरिस, वुकेरिया, एनकाइलोस्टोमा, ये सारे के सारे किसके मेंबर हैं, एस्के हेलमिन्थीस के मेंबर हैं, इसी वजह से सही आंसर हमारा कौन सा हो जाता है यहाँ पर बच्चों, fourth option is the correct answer. चलिए बच्चों आगे चलते हैं। फिफ्टींथ नंबर का क्वेश्चन है हमारे सामने, क्या कह रहा है कि रिप्रेजेंटेटिव कौन है, किसका, फाइलम कॉर्डेटा का। कॉर्डेटा का रिप्रेजेंटेटिव आपसे पूछा है, तो देखो सी हॉर्स जो है वो यहाँ पर ऑब्वियसली किसका है, कौन सी, किसका मेंबर हो गया ये, ये ऑस्ट्रिक्थीज का मेंबर हो गया, ऑस्ट्रिक्थीज क्लास है, तो फाइलम कौन है, कॉर्डेटा, जिसे हम लोग बेसिकली यहाँ पर हिप्पोकैम्पस के नाम से भी जानते हैं। तो ये यहाँ पर मेंबर हो गया किसका, बेसिकली कॉर्डेटा का मेंबर हो गया, ठीक है। आगे चले हम लोग तो बेलेनोग्लॉसस, जो बेलेनोग्लॉसस है वो यहाँ पर किसकी मेंबर हो गया, हेमी कॉर्डेटा का, तो ये किसका हो गया, हेमी कॉर्डेटा, ये हेमी कॉर्डेटा का मेंबर। एस्टेरियस जो है ये वापस से क्या हो गया, स्टारफिश, और काइटॉन जो है ये भी वापस से कॉर्डेटा का मेंबर नहीं है। तो किसका मेंबर पूछा है, कॉर्डेटा का मेंबर पूछा है, तो कॉर्डेटा का मेंबर हमें फर्स्ट ऑप्शन में ही मिल जाता है, इसलिए आंसर क्या चला गया, first option is the correct answer. आगे चलते हैं बच्चों, देखो देखिए select the phylum that contain only marine species, यानी कि हमें ऐसे फाइलम को सिलेक्ट करना है जिनमें केवल समुद्र में रहने वाले ही एनिमल्स मिले। साफ तौर पर एनसीईआरटी लिख, लिखती है कि इकाइनोडर्मेटा वो लोग हैं जो आपको केवल कहां मिलेंगे, समुद्र में मिलेंगे। आर्थ्रोपोडा तो बहुत डाइवर्स फाइलम है, कॉर्डेटा का आदमी तो मैं आपके सामने खड़ा ही हूं और मैं तो समुद्र में हूं नहीं, ठीक है, और आप मुझे देख रहे हो तो आप भी समुद्र में नहीं हो, मतलब कि कॉर्डेटा तो आपको कहाँ पे मिलेगा, ऑब्वियसली हर जगह पर है। और यहाँ पर बात करें तो मोलस्का, तो मोलस्का में भी आप देख सकते हो कि सारे जो हैं वो टेरेस्ट्रियल भी होते हैं, इनमें से कुछ एक्वेटिक फॉर्म्स भी हैं और मेरीन फॉर्म भी है। पर इकाइनोडर्मेटा अगर आपको देखना है तो आपको कहाँ जाना पड़ेगा, गोवा जाना पड़ेगा, या कहाँ जाना पड़ेगा, किसी बीच पर जाना पड़ेगा, ठीक है। तो NEET क्लियर करके जाना, अभी मत जाओ, अभी यहाँ पर देख लो यहीं से ही कि इकाइनोडर्मेटा कहाँ पर मिलेगा, समुद्र में, यानी केवल कौन सा हो गया, मेरीन स्पीशीज ही पाई जाती है किसके अंदर, इकाइनोडर्मेटा में। तो आंसर हमें कहाँ मिल गया, पहले ऑप्शन में ही हमें सही आंसर मिल गया, ठीक है। आगे आ जाओ, सेवनटीन नंबर का क्वेश्चन बहुत ही इजी क्वेश्चन, सभी को पता है प्लेनेरिया में क्या ज्यादा पाया जाता है, किसकी उच्च क्षमता पाई जाती है, तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं किसकी उच्च क्षमता पाई जाती है, रीजनरेशन की, पुनरुद्भवन की क्षमता इनमें अत्यधिक पाई जाती है। मेटामॉर्फोसिस की हाई कैपेसिटी नहीं है, ये एनसीईआरटी की लाइन है, तो regeneration is more correct answer हो जाएगा। अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन नहीं हो गया और बायोलुमिनेसेंस भी नहीं हो गया। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया यहाँ पर, सही आंसर हमें मिल गया second option is the correct answer. कौन सा आंसर आ गया हमें, सेकंड ऑप्शन आ गया। ठीक है, आगे चलते हैं। देखिए किसमें इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं। इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स की अगर बात की जाए तो इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स, ये सारे एग्जाम्पल्स जो आप लोग देख रहे हो ये एग्जाम्पल्स हैं कार्टिलेजिनस फिशेस के। और इलेक्ट्रिक ऑर्गन का ऑप्शन ढूंढूं तो मुझे यहाँ टॉर्पीडो पता चल गया। टॉर्पीडो के अंदर क्या पाई जाती हैं, इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स पाए जाते हैं। साफ तौर पर एनसीईआरटी में ये एग्जाम्पल आपके सामने दिया हुआ है। फिर भी बाकियों को भी देखें तो प्रिस्टिस जो है इसे हम सॉफिश भी कहते हैं। ठीक है, कौन सी मछली है ये, सॉफिश। ट्राइगॉन की बात करें तो इसे हम स्टिंग रे भी बोल सकते हैं, पॉइजनस स्टिंग प्रेजेंट होता है। और स्कॉलिडॉन जो है इसे हम लोग बेसिकली डॉग फिश के नाम से भी जानते हैं, या ग्रेट इंडियन शार्क भी ये है। इसकी सूंघने की जो कैपेसिटी होती है बहुत हाई होती है, इसमें ऑल्फैक्टरी लोब्स के जो साइज होते हैं वो काफी बड़ा होता है। पर क्वेश्चन के हिसाब से देखें तो सही आंसर हमें कहाँ मिल गया बच्चों, सेकंड ऑप्शन में ही मिल गया, इसलिए आंसर क्या आ गया इसका, सेकंड। आगे चलते हैं, next, which of the following is not a character of sponges. स्पंजों का लक्षण कौन सा नहीं है? बहुकोशिकीय, मल्टीसेलुलर, सही बात है। सेल्स आर फंक्शनली इंडिपेंडेंट, देखिए जो सेल्स होते हैं ये मिलकर के टिश्यू नहीं बनाते, तो फंक्शंस के तौर पर देखा जाए तो ये इंडिपेंडेंट तरह से काम कर सकते हैं, तो सेकंड ऑप्शन भी कैरेक्टर हम मान सकते हैं। सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, ये बिल्कुल सही बात है, तभी तो हम इसमें ये तीनों ऊपर वाले दो मान रहे हैं कि इनमें कौन सा स्तर संगठन है, तो इनमें कोशिकीय स्तर संगठन है, सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है। सेल्स जो होते हैं वो टिश्यू का फॉर्मेशन नहीं करते। फिर सेकंड में टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, तो कोशिका स्तर जब हमें पता है कि इनमें सेलुलर लेवल है तो टिश्यू तो आंसर जाने का सवाल ही पैदा नहीं होता। तो हमसे पूछा भी क्या है, नॉट पूछा है, तो नॉट कौन सा हो गया, फोर्थ ऑप्शन जो है वो स्पंजेस का कैरेक्टर हम लोग नहीं मान सकते। आगे चलते हैं, next, close type of circulatory system is present in. तो देखो क्लोज टाइप के सर्कुलेटरी सिस्टम की बात यहां पर हो रही है, कैसा टाइप का, क्लोज टाइप का। एनेलिड्स एंड आर्थ्रोपोड्स, आर्थ्रोपोड आते ही ओपन हो गया।
एनालिड्स आते ही कैसा आ गया? क्लोज्ड, गलत हो जाता है, ठीक है। आर्थ्रोपोड्स एंड मोलस्क्स, मोलस्क्स में सिफेलोपोड्स में हम क्लोज्ड कह सकते हैं, बट यहाँ पर आर्थ्रोपोडा भी ऑप्शन में आ गया, इसलिए ये भी हो गया गलत। एनालिड्स एंड वर्टिब्रेट्स, ये बात एकदम सही है, इनके अंदर कैसा आपको देखने को मिलेगा? क्लोज्ड टाइप का जो है सर्कुलेटरी सिस्टम देखने को मिलेगा, ठीक है ना। कैसा मिलेगा हमें सर्कुलेटरी सिस्टम यहाँ पर देखने को? क्लोज्ड मिल जाएगा। कौन से ऑप्शन में? थर्ड पर आप देखो दोनों में, मोलस्क्स और इकाइनोडर्म्स। इकाइनोडर्म्स में ओपन सर्कुलेटरी प्रेजेंट होता है और मोलस्का के भी ज्यादातर जो, अ, इसके ग्रुप्स हैं उनमें ओपन होता है, हालाँकि सिफेलोपोड्स में क्लोज्ड है, इसलिए पर इकाइनोडर्म्स में ओपन है, इसी वजह से हम लोग इसको भी ऑप्शन कंसिडर नहीं कर सकते। तो हमें मोर करेक्ट और एकदम क्लियरिटी से जो आंसर साफ तौर पर पता चल रहा है वो कौन सा है? Third option is the correct answer. जो हमें एग्जैक्टली पता चल जाए ना वही आंसर लगाना होता है। आप फालतू अगर आपको बहुत सारे ऑप्शंस दिए जाएँगे जो ललचाएँगे तो आप वहाँ पर सत्य की खोज में नहीं जाना है आपको, आपको वहाँ पर बहुत ज्यादा सत्य जो है उसकी खोज में जाना है। सत्य तो बहुत सारे ऑप्शंस आपको ऐसा लगेंगे कि ये भी सही है, ये भी सही हो सकता है, और ऐसे होते भी हैं, पर आपको मोर करेक्ट छांटना होता है, ठीक है। तो इसमें एग्जैक्टली आंसर हमें कहां मिल गया? Third option is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट, ये देखो, ये क्वेश्चन लार्वा का नाम मैंने क्यों पूछा? अब यहाँ पर हिंदी वालों को एक एडवांटेज हो गया। देखिए हिंदी की एनसीईआरटी में टोर्नेरिया लार्वा जो है वो किससे संबंधित बता रखा है या एग्जैक्टली लिखा हुआ है क्या? हेमिकॉर्डेटा, पर एनसीईआरटी में लिखा हुआ है ये टोर्नेरिया लार्वा, इसी वजह से क्वेश्चन यहाँ पर मैंने पूछा गया। तो इसी वजह से आंसर साफ तौर पर टोर्नेरिया लार्वा किस फाइलम को बिलोंग करता है, तो क्योंकि अपन एग्जैक्टली एनसीईआरटी की बात करें तो हेमिकॉर्डेटा इसका क्या हो जाएगा, आंसर चला जाएगा। सेकेलोग्लॉसस, बेलेनोग्लॉसस, क्योंकि हेमिकॉर्डेट्स के अंदर जो डेवलपमेंट भी है वो कैसा है, इनडायरेक्ट है, लार्वल स्टेजेस प्रेजेंट है, इसी वजह से इसमें आंसर कौन सा चला गया बच्चों, fourth option is the correct answer. Next पे चलते हैं। Which of the following statement is incorrect about Porifera? क्या छांटना है? इनकरेक्ट छांटना है, किसके लिए? पोरीफेरा के लिए गलत चीज हमें छांटनी है। Organ system level of organisation is present in them. इनमें कैसा सिस्टम बता रहा है? ऑर्गन सिस्टम लेवल बता रहा है, ऑर्गन सिस्टम लेवल, ठीक है। तो आप देखिए ऑर्गन सिस्टम लेवल की बात करें हम लोग तो पोरीफेरा में तो ऑर्गन सिस्टम लेवल होता ही नहीं है, तो गलत बात हो गई पहली, ठीक है। आगे देखिए, majority of them live in sea and some live in fresh water, NCERT की लाइन है, सही बात है। Most of them are asymmetrical, सही बात है, एनसीईआरटी में साफ तौर पर लिखा हुआ है, और कैनाल सिस्टम इनके अंदर प्रेजेंट होता है, सही बात है। तो नीचे वाले तीनों तो सही हैं, पर पहला ऑप्शन यहाँ पर इनकरेक्ट है, इसलिए इसका आंसर भी क्या हो गया, फर्स्ट ऑप्शन। आगे चलते हैं, Twenty third, the members of phylum Porifera are commonly known as, तो पोरीफेरा के मेंबर्स किस नाम से जाने जाते हैं? स्पंजेस के नाम से जाने जाते हैं। मेंबर्स ऑफ फाइलम पोरीफेरा जो हैं वो किस नाम से जाने जाते हैं? स्पंजेस के नाम से जाने जाते हैं। तो इसमें भी सोचने की जरूरत ही नहीं है। Next question, select the fresh water sponge of the from the following. तो आपको इनमें से देखिए कौन सा स्पंज यहां पर सेलेक्ट करना है जो कैसा होता है, फ्रेश वाटर स्पंज जो है वो आपको यहां पर क्या करना है, सिलेक्ट करना है। तो आप देखो गौर से अगर इसको पढ़ोगे तो पहला हो गया साइकॉन, दूसरा हो गया यूस्पॉन्जिया, तीसरा ऑप्शन यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो कौन सा मिलेगा आपको, तीसरे ऑप्शन में स्पॉन्जिला। ठीक है, तो स्पॉन्जिला आपको यहां पर मिल गया। तो स्पॉन्जिला किसका एग्जाम्पल है? एक तो है इनमें से बाथ स्पंज, और स्पॉन्जिला कैसा है? फ्रेश वाटर स्पंज होता है। कैसा स्पंज है ये? फ्रेश वाटर स्पंज। ठीक है, तो बस यहीं पे हमें आंसर मिल गया हमारे कौन से ऑप्शन में, third option is the correct answer. ठीक है, नेक्स्ट पे चलते हैं। फ्लेम सेल्स एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन में किस में मदद करते हैं? देखिए बच्चों, तो अर्थवॉर्म एनिलिडा का मेंबर हो गया, हुकवॉर्म जो है यहां पर किसका मेंबर हो जाता है? एस्केहेलमिन्थीस, और राउंड वॉर्म भी किसका मेंबर हो गया? एस्केहेलमिन्थीस। फ्लेम सेल का जब नाम आता है, एनसीईआरटी में साफ तौर पर लिखा हुआ है कि फ्लेम सेल एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन में किसमें मदद करते हैं, किसमें मदद करते हैं यहाँ पर फ्लेम सेल्स एक्सक्रीशन और ऑस्मोरेगुलेशन में टेप फॉर्म में मदद करते हैं। इसी वजह से इसका आंसर क्या चला गया, टेप फॉर्म चला गया। ठीक है, चलिए बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो देखिए internal fertilization is seen in, आंतरिक निषेचन किसमें देखा जाता है? तो आप यहां पर देखेंगे प्लूरोब्रेकिया और टीनोप्लेना, ये दोनों मेंबर हैं किसके? टीनोफोरा के। ठीक है, ये किसके मेंबर हैं? टीनोफोरा के। और टीनोफोरा के अंदर आपको जो फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगा वो कैसा देखने को मिलेगा? एक्सटर्नल। और वहीं फ्रॉग की हम बात करें तो फ्रॉग एम्फीबियन है, इसलिए कौन सा फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगा? एक्सटर्नल। पर यहां पर फैसियोला की बात करें तो फैसियोला के अंदर आपको कैसा फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगा? इंटरनल, because Fasciola किसका मेंबर यहां पर है? प्लेटी हेलमिन्थीस का मेंबर है, इसलिए कैसा फर्टिलाइजेशन देखने को मिलेगा? इंटरनल। तो आंसर भी हमें कहां मिल गया यहां पर? Second is the, second option is the correct answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is a phylum, यानी कि निम्न में से कौन सा संघ है, कौन सा संघ है? देखो हेमिकॉर्डेटा एक फाइलम है, साफ तौर पर एनसीईआरटी में भी ये बात लिखी हुई है कि हेमिकॉर्डेटा को पहले कॉर्डेटा में इंक्लूड किया गया था क्योंकि इसमें नोटोकॉर्ड की जैसी स्ट्रक्चर्स दिखने वाली स्ट्रक्चर जो है वो पाई जाती है, इसलिए इसको पहले कॉर्डेटा के अंदर as a sub phylum consider करते थे, पर बाद में इसको किस क्या निकाल दिया, कॉर्डेटा से बाहर निकाल दिया और एक सेपरेट फाइलम बना दिया, किस सीरीज के अंदर, नॉन कॉर्डेट्स के अंदर। इसलिए हेमिकॉर्डेटा एक फाइलम है यहाँ पर, है ना। यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा, वर्टिब्रेटा, ये अगर आप लोग देखोगे तो ये सब फाइलम्स है, these are not the phylums, ये क्या है, सब फाइलम्स हैं। तो फाइलम कौन सा है यहाँ पर, पहला, इसलिए आंसर क्या हो गया, फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट कॉमन नेम पूछा है, लैम्प्रे किसका कॉमन नेम है, तो लैम्प्रे जब नाम आ जाता है तो क्या किसका नेम है, टेरोमाइजोन का। पेटेरोमाइजोन का कॉमन नेम क्या हो गया, लैम्प्रे। इनकी खास बात ये होती है कि इनके माउथ में लैम्प्रेडीन नाम का एंटीकोगुलेंट भी होता है, क्योंकि ये ब्लड सकिंग करती हैं, ब्लड सक करती हैं, एक्टोपैरासाइट्स होती हैं ट्रू फिश पे, ये फॉल्स फिशेज होती हैं, साइक्लोस्टोम्स को बिलोंग करती हैं। ठीक है, जैसे कि मिक्सिन जो है इसका फिर नाम क्या हो जाएगा, हैगफिश। हिप्पोकैम्पस अभी हमने थोड़ी देर पहले देखा था, इसका नाम क्या था, सी हॉर्स। और यहाँ पर बेटा, जो बेटा है वो कैसी फिश है, फाइटिंग फिश है, एक्वेरियम फिश है। ठीक है, तो इसलिए लैम्प्रे का सही आंसर क्या हो गया, first option is the correct answer. ठीक है बच्चों, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखो, which of the following is correct about members of Hemichordata. निम्नलिखित में से हेमिकॉर्डेटा संघ के जंतुओं के लिए क्या सही है, यानी किसके लिए पूछा है आपसे, हेमिकॉर्डेटा के लिए पूछा है। देखो, इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ठीक है, usually direct development, sexes are not separate. तो ये बात जो है इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ये बात हेमिकॉर्डेटा के लिए गलत हो जाती है। डायरेक्ट डेवलपमेंट नहीं है, कैसा डेवलपमेंट है, इनडायरेक्ट। अभी थोड़ी देर पहले देखा टोर्नेरिया लार्वा पाया जाता है। सेक्सेस are not separate, नहीं सेक्सेस तो सेपरेट होते हैं, तो ये बात भी क्या हो जाती है, गलत। अब बचा क्या, वॉर्म लाइक एनिमल्स, यानी कि किसके जैसे एनिमल्स होते हैं, कृमि के समान होते हैं, वॉर्म्स के जैसे होते हैं। तो ये बात हेमिकॉर्डेटा के लिए सही बात है, वॉर्म की तरह दिखते हैं और एनसीईआरटी में मेंशन बात है ये। तो हमारा सही आंसर हमें कहां मिल गया बच्चों, फोर्थ ऑप्शन जो है ना, उसी में हमें क्या मिल जाता है, हेमिकॉर्डेटा के लिए सही आंसर मिल जाता है। ठीक है, तो बिल्कुल आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The excretory organ known as proboscis gland, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है NEET के पॉइंट ऑफ व्यू से। प्रोबोसिस ग्लैंड जो एक्सक्रेटरी ऑर्गन है वो किसका कैरेक्टरिस्टिक एक्सक्रेटरी ऑर्गन है? तो जब भी प्रोबोसिस ग्लैंड की बात हो आपके दिमाग में आना चाहिए हेमिकॉर्डेटा, क्योंकि हेमिकॉर्डेटा की ही बॉडी को हम लोगों ने इस तरह से डिवाइड किया था। किस किस में डिवाइड किया था? प्रोबोसिस, कॉलर और ट्रंक में डिवाइड किया था। ध्यान है ना इस तरह से कि हेमिकॉर्डेटा की जो बॉडी है हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा की जो क्या है, बॉडी है, इसको हम लोगों ने कितने में डिवाइड किया था? तीन पार्ट्स में डिवाइड किया था। प्रोबोसिस हो गया, प्रोबोसिस के बाद में क्या है, कॉलर और क्या है, ट्रंक। तो जो प्रोबोसिस है, जिसको हम लोग हिंदी में किस नाम से जानते हैं, हम लोग जिसे हिंदी में शुंड के नाम से जानते हैं, तो यहाँ पर एक ग्लैंड पाई जाती है जो एक्सक्रीशन का काम करती है। तो किन में होता है ये? हेमिकॉर्डेटा। हेमिकॉर्डेटा का एग्जाम्पल कौन है? बेलेनोग्लोसस और सेकेलोग्लोसस। तो बस यहाँ पर देखिए एसिडिया यहाँ पर गलत हो जाएगा, डोलियम गलत हो जाएगा, साल्पा गलत हो जाएगा, सेकेलोग्लोसस हमें यहाँ पर कहाँ मिल जाता है? फोर्थ ऑप्शन में हमें मिल गया। इसी वजह से आंसर क्या चला गया यहाँ पर? सेकेलोग्लोसस। आगे चलते हैं। Which of the following is not the fundamental character of chordate, यानी कि कॉर्डेट का इनमें से कौन सा वाला फंडामेंटल कैरेक्टर नहीं है? क्या पूछा है? नहीं है। तो नोटोकॉर्ड बिल्कुल फंडामेंटल कैरेक्टर है, dorsal hollow nerve cord fundamental character है, पेयर्ड फेरिंजियल गिल स्लिट्स ये भी फंडामेंटल कैरेक्टर है, पर यूरिकोटेलिक मोड जो है ये फंडामेंटल कैरेक्टर के अंदर नहीं आएगा, क्योंकि इसके अंदर जो डिफरेंट एनिमल्स हैं उनमें डिफरेंट मोड्स पाया जा सकता है। जैसे कॉर्डेट्स को के अंदर हमारी बात करें मैमल्स में, ह्यूमन जैसे मैमल्स को देखो तो यूरियोटेलिक फॉर्म आपको देखने को मिलेगी। एम्फीबियंस में देखो तो आप लोगों को जो लार्वल स्टेजेस है उनमें अमोनोटेलिक फॉर्म देखने को मिलेगी। रेप्टाइल्स में, बर्ड्स में आपको यूरिकोटेलिक फॉर्म देखने को मिलेगी। तो ये एक फंडामेंटल कैरेक्टर नहीं है, तो इसलिए आंसर कौन सा हो गया? Fourth option is the correct answer. ठीक है, आगे चलते हैं। यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा, इनको हम कंबाइनली क्या कहेंगे? तो देखो बेसिक सी बात है, हम लोग जो कॉर्डेटा है, कॉर्डेटा को हम लोग दो कैटेगरीज में भी इस तरह से डिवाइड कर सकते हैं। एक होते हैं प्रोटो कॉर्डेट्स और दूसरे होते हैं you chordates. ठीक है, जो प्रोटोकॉर्डेट्स हैं यानी कि प्रिमिटिव कॉर्डेट्स, प्रिमिटिव, और ये जो हैं वो कौन से वाले हैं? Modern chordates. You chordates में एक ही सफाइलम आता है और वो होता है वर्टिब्रेटा। पर प्रोटोकॉर्डेट्स के अंदर हम बात करें तो प्रोटोकॉर्डेट्स में कौन आते हैं? देखो यूरो कॉर्डेटा और दूसरा कौन सा आता है? सिफेलो कॉर्डेटा, यानी कि यूरोकॉर्डेटा और दूसरा कौन सा आ गया, सिफेलोकॉर्डेटा। तो इसी वजह से हम ये कह सकते हैं कि इन दोनों को कंबाइनली हम लोग किस नाम से जानेंगे, प्रोटोकॉर्डेट्स के नाम से। तो बस आंसर यही पूछा है हमसे कि इनको कॉमनली क्या रेफर किया जाएगा, तो इनको हम क्या कॉमनली रेफर कर सकते हैं, प्रोटोकॉर्डेट्स रेफर कर सकते हैं। ठीक है, आगे चलिए। In which of the subphyla notochord is present in the tail of larva only. तो मैंने आपको बताया था अभी थोड़ी देर पहले कि यूरोकॉर्डेटा जो है, जिसे हम लोग ट्यूनिकेटा के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इनकी बॉडी पर ट्यूनिसिन का एक कवर होता है जिसे टेस्ट कहते हैं, तो इनके अंदर लार्वल स्टेजेस में ही क्या होगी, नोटोकॉर्ड होगी। लार्वा जब मेटामॉर्फोसिस करके एडल्ट बनेगा तो वो जो नोटोकॉर्ड है वो लॉस्ट हो जाएगी। इसी वजह से इसमें आंसर अगर हमें टिक करना है या हमें यहाँ पर देखना है तो नोटोकॉर्ड हेमिकॉर्डेटा में तो है ही नहीं, सिफेलोकॉर्डेटा में थ्रू आउट लाइफ होती है, वर्टिब्रेटा के अंदर एम्ब्रियोनिक स्टेज में होती है, बाद में वर्टिब्रल कॉलम में चेंज हो जाती है। तो आंसर क्या बचता है हमारा, second option is the correct answer. आगे चलते हैं। लिम्बलेस एम्फीबियन, लिम्बलेस एम्फीबियन आपको पता ही है बच्चों, लिम्बलेस एम्फीबियन कौन सा है, लिम्बलेस एम्फीबियन है इक्थायोफिस। ये भी एज it is NCERT का एग्जाम्पल है। इक्थायोफिस को हम क्या कंसिडर करते हैं, लिम्बलेस एम्फीबियन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रुप एमनियोटा। देखो ये ध्यान से सुनना, ये क्वेश्चन एग्जैक्टली एनसीईआरटी का नहीं है पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आपने कभी ना हंड्रेड परसेंट पढ़ा होगा इसके बारे में कि ये एक तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जब एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन्स पढ़ते हैं वहां पर भी इसकी बात की जाती है। एक एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन होती है जिसका नाम होता है एमनियन। तो उस एमनियन के बेसिस पर, उस एमनियन के बेसिस पे हम लोग एनिमल्स को दो ग्रुप में डिवाइड करते हैं। ये जो एनिमल्स होते हैं ना, वो कितने ग्रुप्स में डिवाइड किए जाते हैं, एमनियन के बेसिस पर दो ग्रुप में डिवाइड किए जाते हैं, अनएमनियोटा और एमनियोटा। और ऑब्वियसली हम यहां पर किसको डिवाइड कर रहे हैं, वर्टिब्रेट्स को। ठीक है, एमनियन क्या है, एक प्रकार से एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन है, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन है कौन, एमनियन। अब एमनियन किसमें मिलेगी और किसमें नहीं मिलेगी, इसके बेसिस पर हमने दो ग्रुप में डिवाइड किया है, अनएमनियोटा और एमनियोटा। तो यहां पर अगर आप लोग देखो अनएमनियोटा के मेंबर कौन है, तो अनएमनियोटा में आ गए आपके साइक्लोस्टोम्स, साइक्लोस्टोम्स के बाद में पीसेस और कौन, एम्फीबियंस, ये सारे के सारे कैसे हैं? अनएमनियोटा, क्योंकि इनमें एमनियन जो होती है ना वो क्या होती है? एब्सेंट। वहीं हम बात करें किसकी? एमनियोटा की। तो एमनियोटा की जब हम बात कर रहे हैं तो एमनियोटा में एमनियन क्या होती है? प्रेजेंट होती है। मतलब कि इनमें क्या पाई जाएगी? एमनियन प्रेजेंट होगी। ठीक है, एमनियन प्रेजेंट है मतलब एमनियोटा। अब इसके एग्जाम्पल कौन है? इसके देखिए तीन सब क्ला-, तीन क्लासेस हैं, आर ए एम। आर का मतलब हो गया रेप्टाइल्स, ए का मतलब हो गया एव्स और एम का मतलब हो गया मैमल्स। ठीक है, तो यहां पर अगर आपको देखना है, आपसे पूछा है एमनियोटा में कौन है, एमनियोटा समूह में, यानी कि इन तीनों में से कोई होना चाहिए। तो पहला कह रहा है केवल रेप्टाइल और मैमल्स, नहीं बर्ड्स भी हैं तो गलत हो गया। केवल रेप्टाइल नहीं, गलत बात है क्योंकि बर्ड्स और मैमल्स भी हैं। रेप्टाइल, बर्ड्स और मैमल्स, ये बात एकदम सही है। और ओनली बर्ड्स एंड रेप्टाइल भी नहीं है क्योंकि फिर मैमल्स को क्या कंसिडर करोगे आप, मैमल्स भी हैं, तो ये भी हो जाता है गलत। तो सही आंसर हमें यहां पर कौन से ऑप्शन में मिल गया? थर्ड ऑप्शन में हमें सही आंसर मिल जाता है। चलिए आगे चलते हैं। 12 pair of cranial nerves are not found in, ये बहुत ही देखिए कॉन्सेप्चुअली ध्यान रखिए, क्रेनियल नर्व्स उन्हें कहते हैं जो नर्व्स किससे अराइज होती हो, क्रेनियम से अराइज होती हो। तो 12 पेयर क्रेनियल नर्व्स जो है वो एक तरह से कैरेक्टर आप कंसिडर कर सकते हो। किनका कैरेक्टर कंसिडर कर सकते हो आप लोग यहां पर? एमनियोटा का। एमनियोटा में जो तीन मेंबर्स आ रहे थे, राम यानी कि रेप्टाइल, एव और मैमल्स, इनमें कौन सी, अ, कितनी क्रेनियल नर्व्स होती हैं? 12 पेयर में प्रेजेंट होती है। तो ये कह रहा है कि नहीं होती, तो नहीं होती तो रेप्टाइल में है, बर्ड्स में है, मैमल्स में है। एम्फीबिया में 10 पेयर पाई जाती है, इसके अंदर कितनी मिलेंगी? 10 पेयर ऑफ क्रेनियल नर्व्स क्या होगी? प्रेजेंट होगी। कितनी होगी? 10 पेयर क्रेनियल नर्व्स यहां पर क्या होगी? प्रेजेंट होगी। इसीलिए आंसर कौन सा चला गया इसका? फोर्थ ऑप्शन जो है वो कैसा हो गया इसका? करेक्ट आंसर हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In some animals the body is externally and internally divided into compartment with serial repetition of at least some organ. कुछ जंतु समूह में शरीर बाह्य तथा आंतरिक दोनों और श्रेणीबद्ध खंडों में विभाजित रहता है। ये एनसीईआरटी की लाइन है जिनमें कुछ अंगों की क्रमिक पुनरावृत्ति होती है। ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पर क्या बता रहा है बच्चों?
तो अगर आप देखोगे तो ये किसको शो कर रहा है, यहाँ पर सेगमेंटेशन को शो कर रहा है, डेवलपमेंट को नहीं कर रहा, मेटामॉर्फोसिस को भी नहीं कर रहा, मेटाजेनेसिस को भी नहीं कर रहा। मेटाजेनेसिस क्या होता है, पॉल्प और मेडूसा वाला, ठीक है। डेवलपमेंट क्या होता है कि डायरेक्टली डेवलप होगा या इनडायरेक्ट होगा, इनडायरेक्ट होगा तो लार्वा प्रेजेंट होगा। मेटामॉर्फोसिस अगर लार्वा प्रेजेंट है तो वो एडल्ट में कैसे चेंज होता है, वो उसकी बात कर रहा है। पर खंडी भवन एग्जैक्टली इस डेफिनेशन को शो कर रहा है, इसलिए हमें यहाँ पर आंसर किसमें मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन में। तो आंसर क्या हो गया, पहला। नेक्स्ट पे चलते हैं। Which of the following set of animals share four chambered heart? Four chamber heart की बात कर रहा है बच्चों, देखो कितना चैम्बर, फोर चैम्बर। तो एम्फीबिया में फोर चैम्बर नहीं है, गलत हो जाता है। क्रोकोडाइल में है, बर्ड्स के अंदर है, मैमल्स के अंदर है। क्रोकोडाइल मेंबर तो किसके हैं, रेप्टाइल के, पर एक्सेप्शनली कितना चैम्बर हार्ट होता है इनमें, फोर चैम्बर हार्ट होता है, इसलिए यहाँ पर सेकंड ऑप्शन सही बात है। इधर फिर से क्रोकोडाइल और लिजार्ड आ गई, टर्टल आ गए तो गलत बात हो जाती है। इधर लिजार्ड आ गई तो गलत बात हो गई। मैमल्स और बर्ड में तो क्या है, फोर चैम्बर हार्ट है। तो सही आंसर हमें कहां मिल गया, सेकंड ऑप्शन में ही हमें सही आंसर क्या हो जाता है बच्चों, मिल जाता है। ठीक है, नेक्स्ट पे चले, चलिए। Which of the following is not a poisonous reptile? निम्नलिखित में से कौन सा जहरीला सरीसृप नहीं है? Cobra viper krait, cobra viper krait ये पॉइजनस स्नेक्स हैं। ये क्या है बेसिकली, ये पॉइजनस स्नेक्स हैं। पर क्लियोन जो है, क्लियोन जो है वो पॉइजनस नहीं है। आपने अगर रेप्टाइल्स के एग्जाम्पल्स पढ़े होंगे तो किलियन जो है, किलॉन जो है वो पॉइजनस नहीं है। और हमने यहां पर स्नेक नहीं पूछा, क्या पूछा है, रेप्टाइल पूछा है आपसे। तो क्योंकि पॉइजन सारे ही रेप्टाइल हैं पर तीनों पॉइजनस स्नेक हैं, इसलिए ये तो आंसर जाएंगे नहीं। तो फिर अब हमारे पास में क्या बचता है, फोर्थ ऑप्शन जो है वो एकदम करेक्ट आंसर है। ठीक है, आगे चलते हैं next. Which of the following is considered as the living fossil? और लिविंग फॉसिल अगर बात करें यहाँ पर साफ तौर पर मेंशन है लिमुलस जो है उसे हम लोग क्या कंसिडर करते हैं, लिविंग फॉसिल कंसिडर करते हैं, जो अपने ओरिजिन से अभी तक चेंज नहीं हुआ, जिसमें भी अभी भी कैरेक्टर्स जो है वो पहले के जैसे ही मौजूद हैं, उन्हें क्या माना जाता है, लिविंग फॉसिल कंसिडर किया जाता है। आगे चलें 40 के बाद में सेलेक्ट the gregarious paste, ये भी आगे देखने की जरूरत नहीं है। लोकुस्टा एकदम क्लियर कट एनसीईआरटी का एग्जांपल है, जो टिड्डी होती है, यानी कि जो लोकुस्टा है वो किसका एग्जांपल हो गया यहाँ पर, यूथ पीड़क कीट यानी कि ग्रेगेरियस पेस्ट का एग्जांपल हो गया। अभी पिछले दो तीन सालों में बहुत अखबारों में भी आपने इसके बारे में पढ़ा होगा कि ये जहां पर बैठती है पूरा की पूरा खेत साफ हो जाता है। तो बहुत आसान सा क्वेश्चन है और आपका सभी का शायद ये क्वेश्चन सही हुआ होगा। आगे चलते हैं, feathers of birds are modified, ये ध्यान से समझिएगा, ये भी आपको एग्जैक्टली एनसीईआरटी में नहीं मिलेगा पर कंसेप्चुअल क्वेश्चन है ये। देखो अगर आप देखोगे एपिडर्मल फेदर्स क्या होते हैं, फेदर्स बर्ड्स का कैरेक्टर है। फेदर्स क्या करते हैं, पूरे बॉडी को कवर करते हैं, cover complete body, ठीक है। अब ध्यान से समझना, ये जो यहां पर फेदर्स हैं इनकी खास बात क्या है बच्चों कि पहले आप ये देखो, बर्ड्स का, अ, इवोल्यूशनरी ओरिजिन रेप्टाइल से हुआ है, और रेप्टाइल में साफ तौर पर आप देखोगे, आप और भी पहले चलो, मछलियों में डर्मल शल्क पाए जाते हैं, डर्मल स्केल्स। रेप्टाइल के अंदर एपिडर्मल स्केल्स और स्क्यूट पाए जाते हैं, और उन्हीं से कौन बनी है, उन्हीं से बने हैं बर्ड्स। तो जो रेप्टाइल के एपिडर्मल स्केल्स थे वो किसमें बदल गए, वो चेंज हो जाते हैं किसके अंदर, फेदर्स के अंदर। इसी वजह से यहां पर अगर देखा जाए कि पक्षियों के पंख या फिर फेदर्स किसका रूपांतरण है, तो हम आंसर क्या देंगे, एपिडर्मल स्केल का, यानी आंसर क्या चला जाएगा, फर्स्ट। ये बाकी के तीनों यहां पर हो जाते हैं गलत, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो गया, फर्स्ट, क्योंकि डर्मल शल्क तो मछलियों में बताए गए हैं, प्लेकॉइड, साइक्लॉइड, टीनॉइड, याद आया आपको, कार्टिलेजिनस और, और उसमें पढ़ा था हम लोगों ने बोनी फिशेस के अंदर, है ना। तो ध्यान रखना रेप्टाइल में एपिडर्मल शल्क है, और यही आगे इवोल्यूशन में जब चेंज होंगे किसमें, बर्ड्स में, तो ये जो एपिडर्मल शल्क है ये किसमें बदल जाएंगे, फेदर्स में बदल जाएंगे। तो कंसेप्चुअली ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Consider the three characters and select those which are only present in bony fishes. Bony fishes के कैरेक्टर्स को यहां पर क्या करना है, आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है, जो किसमें पाया जाता हो। Three character select those which are only present in bony fishes. तो आप देखिए एयर ब्लैडर, ये बोनी फिशेस का कैरेक्टर हो गया, ओपरक्यूलम बोनी फिशेस का कैरेक्टर हो गया, पर विविपेरिटी बोनी फिशेस का कैरेक्टर नहीं है, वो सीधे बच्चे को जन्म नहीं देती, वो ओविपेरस होती हैं, तो इसलिए जरायुजता या विविपेरिटी हो जाता है गलत। तो बचे कौन से, फर्स्ट और सेकंड। तो इसमें फर्स्ट सेकंड थर्ड बोल रहा है तो गलत हो गया, फर्स्ट एंड थर्ड बोल रहा है तो गलत हो गया। सही ऑप्शन क्या है, फर्स्ट एंड सेकंड ओनली, केवल प्रथम तथा द्वितीय। तो सही आंसर यहां पर हो जाता है third option is the correct answer. और इधर देखें तो सेकंड और थर्ड बोल रहा है, तो सेकंड और थर्ड भी नहीं है, कौन सा है, फर्स्ट और सेकंड। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। होम्योथर्मी। होम्योथर्मी क्या होती है, देखिए समतापिता, ये, ये देखिए जो कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो बाहर का जैसा टेम्परेचर होता है उसके अकॉर्डिंग अपने बॉडी के टेम्परेचर को चेंज कर लेते हैं, इन्हें हम लोग पोइकिलोथर्मल कहते हैं या असमतापी कहते हैं, और इनको कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स भी कहा जाता है। और वहीं हम बात करें बर्ड्स और मैमल्स, ये दो ऐसे मेंबर्स ग्रुप हैं जो अपने इंटरनल बॉडी टेम्परेचर को हमेशा कांस्टेंट रखते हैं, बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग वेरी नहीं होने देते। ऐसे एनिमल्स को बोला जाता है होम्योथर्मल एनिमल्स, और इस प्रॉपर्टी को कहते हैं हम होम्योथर्मी, और या फिर हम इन्हें बोलते हैं वार्म ब्लडेड एनिमल। तो कौन से मेंबर हैं, बर्ड्स और मैमल्स। इनको छोड़ के बाकी के वर्टिब्रेट्स कैसे हैं, पोइकिलोथर्मल हैं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हैं। अब ये पूछ रहा है होम्योथर्मी कौन शो करेगा, देखो सारे कॉर्डेट शो बिल्कुल भी नहीं करेंगे, बर्ड्स और मैमल्स शो करेंगे, सही बात है। सारे वर्टिब्रेट्स भी शो नहीं करेंगे, रेप्टाइल बर्ड्स और मैमल्स नहीं, रेप्टाइल्स जो है वो नहीं करेंगे, वो पोइकिलोथर्मल हो गए। तो यहाँ पर सही आंसर हमें कहाँ पर मिला? सेकंड जो हमारा ऑप्शन है वो क्या हो गया? करेक्ट आंसर हो गया बच्चों। ठीक है, आगे चलें नेक्स्ट 44 के बाद में 45, और which is not true for a generalised Mollusca, यानी कि मोलस्का के लिए सामान्य कौन सा सही नहीं है। तो पहली बात, organ system level of body organisation, ये बात एकदम सही है, अंग तंत्र स्तर का शारीरिक संगठन मोलस्का में पाया जाता है, सही बात है। A file like rasping organ, रेती के समान घिसने का अंग होता है जिसे रेती जीवा या रेड्यूला कहते हैं, ये बात भी एकदम सही है। मेंटल कैविटी जो है उसमें क्या पाए जाते हैं? क्लोम सहित प्रवार गुहा, यानी कि जो मेंटल कैविटी होती है उसमें क्या उपस्थित होते हैं? क्लोम यानी कि गिल्स पाए जाते हैं। पर एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर यहाँ पर क्या बता दिया? नेफ्रीडिया। उत्सर्जी अंग क्या बता दिया? नेफ्रीडिया। नहीं, ये तो किसका एक्सक्रीटरी ऑर्गन हो गया? एनेलिडा का एक्सक्रीटरी ऑर्गन हो गया। इसी वजह से मोलस्का के लिए क्या सही नहीं है, तो फोर्थ ऑप्शन जो है ना वो मोलस्का के लिए सही नहीं है, बाकी तीनों मोलस्का के लिए सही है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How many characters जो है given below are true for echinoderms, तो इकाइनोडर्म्स के लिए नीचे दिए गए लक्षणों में से कितने सही हैं? तो देखो, कैल्केरियस एंडोस्केलेटन is present, बिल्कुल सही बात है, कैल्केरियस एंडोस्केलेटन होता है कैल्शियम युक्त। एडल्ट इकाइनोडर्म्स रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं, पर लार्वा कैसे होते हैं? बाइलेटरली सिमेट्रिकल होते हैं, तो ये बात भी एकदम सही है। वयस्क इकाइनोडर्म अरीय सममित, परंतु लार्वा द्विपार्श्व सममित, सही बात है। They are triploblastic and coelomate, ये बात भी बिल्कुल सही है, ट्रिप्लोब्लास्टिक है और सिलोमेट है, और सिलोम भी कौन सी है? यूसिलोमेट है, ये बात भी सही है। वाटर वेस्कुलर सिस्टम प्रेजेंट होता है, जल संवहन तंत्र उपस्थित होता है, ये बात भी सही है। अब ध्यान से देखिए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन सही बात है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन नहीं है, ये बात गलत हो गई। एनसीईआरटी में साफ तौर पर लिखा हुआ है कैसा निषेचन है, बाह्य निषेचन है, और तथा प्रत्यक्ष परिवर्धन बता दिया यहाँ पर। तो इसलिए आप देखिए फोर्थ वाला जो है वो क्या हो जाता है बच्चों, यहाँ पर गलत हो जाता है। तो कितने सही हैं? 1 2 3 4, कितने सही हो गए? 4 सही हैं। कितने सही हैं? 4। तो देखो 4 कौन से ऑप्शन में दे रखा है? सेकंड ऑप्शन में हमें आंसर क्या मिल गया? 4 मिल गया, इसलिए करेक्ट आंसर कौन सा हो गया इसके लिए? इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाता है बच्चों हमारा second option is the correct answer. आगे चलते हैं नेक्स्ट, इसके बाद 40, सेवन पर। Which one of the which of the following is not seen in hemichordates? Hemichordates में आपको क्या देखने को नहीं मिलेगा? देखो सिलेंड्रिकल बॉडी बिल्कुल देखने को मिलेगी, स्टोमोकॉर्ड देखने को मिलेगी, प्रोबोसिस ग्लैंड देखने को मिलेगी, नोटोकॉर्ड देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि अगर नोटोकॉर्ड ही देखने को मिल जाती तो इसको अलग फाइलम में क्यों रखते, हम इसको किस में रखते फिर, कॉर्डेटा में रखते, इसलिए यहां पर क्या नहीं मिलेगा, नॉट पूछा है तो आंसर क्या हो गया, फोर्थ ऑप्शन। ठीक है, आगे आ जाओ। इनकरेक्टली मैच पेयर, हमको इनकरेक्टली छांटना है। ऑर्निथोरेंकस ओवीपेरस है, अंडा देता है, पता ही है। मैक्रोपस मार्सुपियल है, कंगारू, याद आया आपको, तो ये बात भी क्या है, सही है। Balaenoptera, Balaenoptera largest land mammal नहीं है, ये वेल है, वेल जो कि कहां होती है, पानी में पाई जाती है, एक्वेटिक मैमल है ये, लैंड मैमल नहीं है। तो थर्ड ऑप्शन हमारा यहां पर गलत हो गया। टेरोपस फ्लाइंग मैमल है, बिल्कुल सही बात है, फ्लाइंग मैमल है, तो इसीलिए बेलेनोप्टेरा यानी कि थर्ड ऑप्शन जो है हमारा क्या हो जाता है बच्चों, गलत हो जाता है। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट है यहां पर कि कॉलम की हमें मैचिंग करनी है। देखिए यहां पर हमें दे रखे हैं फीचर और यहां पर हमें दे रखे हैं फाइलम, और हमें आंसर इन कोड्स में से सिलेक्ट करना है। तो देखो स्ट्रीमलाइन बॉडी, स्ट्रीमलाइन बॉडी की बात करें तो स्ट्रीमलाइन बॉडी हो गया ऑस्टिक्थीज, यानी कि स्ट्रीमलाइन बॉडी यहां पर चला गया फोर्थ ऑप्शन, क्योंकि फिशेज हैं तो इनको स्ट्रीमलाइन बॉडी चाहिए ताकि ये इजीली क्या कर सके, वाटर रेजिस्टेंस को क्या कर सके, रोक सके। वाटर वेस्कुलर सिस्टम की बात करें, वाटर वेस्कुलर सिस्टम किसमें प्रेजेंट होता है, तो वाटर वेस्कुलर सिस्टम आपको किसमें देखने को मिलेगा, इकाइनोडर्म्स में देखने को मिलेगा। तो यहां पर आ गया थर्ड ऑप्शन। रेडुला जो है वो किसका कैरेक्टर है, किसमें पाया जाता है, मोलस्का में, तो यहां पर आ गया सेकंड ऑप्शन। कॉम्ब प्लेट्स किसमें देखने को मिलेंगी, टीनोफोरा में, तो यहां पर आ गया फर्स्ट। और पैरापोडिया किसमें देखने को मिलेगा आपको, एनिलीडा में, तो यहां पर आ गया फिफ्थ। तो आंसर क्या आने चाहिए, four three two one five. Four यहाँ पे स्टार्ट ही नहीं हो रहा तो गलत हो गया, ये भी स्टार्ट नहीं हो रहा, ये भी नहीं। Four three two one four five, four three two one five, four three two one five. तो बस यही हमें आंसर मिल गया यहाँ पर। तो सही आंसर हमें कहां पे मिला, सेकंड ऑप्शन में। तो आंसर कौन सा हो गया इसका, second option is the correct answer. आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट की तरफ। अब आपको क्या करना है, consider the following sets of animal, आपको इनको सेट को सिलेक्ट करना है और ये देखना है कि कौन से वाले सेम फाइलम से बिलोंग करते हैं। ठीक है, जो किससे बिलोंग करते हैं, सेम फाइलम से। तो ध्यान से देखिए, यहां पर डेंटेलियम, पाइला, इकाइनस, ये सेम हो गया पर इकाइनस अलग फाइलम हो गया तो गलत हो गया। ये तो बिल्कुल सही बात है, बूफो राना हाइला ये एम्फीबिया के मेंबर है, इनकी क्लास भी सेम है तो इनका फाइलम कॉर्डेटा भी सेम है, ठीक है। यहाँ पर एस्टीरियस एंटीडोन एसीडिया, एसीडिया गलत हो गया, कॉर्डेटा में चला गया और ये इकाइनोडर्मेटा में रह गए। एडम्सिया गोर्गोनिया, यहाँ पर ये सिलेंट्रेटा आ गया तो ये कौन सा आ गया, ये टीनोफोरा आ गया। तो सही हमें एग्जैक्टली सेम मैचिंग कहां मिल गई, बुफो राना हाइला में मिल गई। तो करेक्ट आंसर कौन सा हो गया हमारा, first option is the correct answer, ठीक है। आगे चलते हैं। Which of the following is not a echinoderm character? Exclusively marine, सही बात है। रेडियल सिमेट्री इन एडल्ट, सही बात है। Presence of well defined excretion, सर्जन तंत्र की उपस्थिति नहीं। एनसीईआरटी पढ़ने वालों को यह ध्यान होगा कि एक्सक्रीटरी सिस्टम जो होता है वो इकाइनोडर्मेटा में एब्सेंट लिख रखा है साफ तौर पर, तो एक्सक्रीटरी सिस्टम नहीं पाया जाएगा, इसलिए presence of well defined excretory system हो गया हमारा गलत ऑप्शन, ये कैरेक्टर नहीं है। वाटर वैस्कुलर सिस्टम कैरेक्टर है, तो अगर हमें क्या पूछा है, नहीं पूछा है, नॉट पूछा है, लक्षण नहीं है, तो कौन सा नहीं है, स्पष्ट उत्सर्जन तंत्र की उपस्थिति इकाइनोडर्म का लक्षण नहीं है, तो यहां पर हमें आंसर आ गया third option is the correct answer. आगे चलते हैं next, birds are not characterised by, यानी कि पक्षी निम्न से अभिलक्षित नहीं होते, नहीं वाला छांटना है। फोरलिम्स मॉडिफाई हो जाते हैं विंग्स में, सही बात है, ठीक है। अग्रपाद पंखों में रूपांतरित, ध्यान रखना फेदर और विंग्स दोनों के लिए कहीं ना कहीं पंख हिंदी की एनसीईआरटी में काम में लिया गया है, पर हम उन्हें पर कह सकते हैं और जो फेदर्स हैं उनको पर बोल सकते हैं, और जो जिनकी वजह से उड़ रहे हैं वो विंग्स हो जाते हैं, तो फोरलिम्स विंग्स में मॉडिफाइड हो जाते हैं। तो यहां पर थोड़ा सा इंग्लिश के पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान में रखिएगा, फेदर और विंग्स है ना, ये अलग। तो फोरलिम्स किसमें मॉडिफाई हो गए, पंखों में, सही बात है। Fully ossified endoskeleton, bony endoskeleton मिलेगा, ये बात भी कैसी हो गई, सही हो गई। स्किन ड्राई है बिना ग्लैंड्स के, पर ऑयल ग्लैंड क्या है, प्रेजेंट है। तेलीय ग्रंथि को छोड़कर ग्रंथि विहीन त्वचा, ये बात भी सही है। ओविपेरस है और एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, हवा में थोड़ी फर्टिलाइजेशन करेंगे वो लोग, तो इसलिए फोर्थ ऑप्शन क्या हो गया आपका गलत ऑप्शन। और आपसे पूछा भी क्या था, नॉट पूछा था, तो नहीं, तो आंसर क्या हो गया यहां पर हमारा फोर्थ ऑप्शन। आगे चलें, ये डायग्राम दे रखा है, इसको आगे इसमें लिखने की जरूरत ही नहीं है, बहुत आसान सा क्वेश्चन है। किसका डायग्राम है बच्चों, ये हाइड्रा का डायग्राम है, और एक तरह से देखोगे तो ये किस फाइलम को बिलोंग कर रहा है, कौन से फाइलम को बिलोंग कर रहा है, पॉरीफेरा, एनेलिडा, सिलेंट्रेटा, किसको बिलोंग कर रहा है, ऑब्वियसली किसको बिलोंग कर रहा है, सिलेंट्रेटा को। आगे आ जाओ, ओपराकुलम और एयर ब्लैडर किसमें प्रेजेंट होगा, ओपराकुलम और एयर ब्लैडर जो है वो क्या है, बोनी फिशेस का कैरेक्टर है। तो क्या छांटना है चार ऑप्शन में से, जो एग्जांपल बोनी फिशेस का हो। क्लेरियस किसका एग्जाम्पल है? बोनी फिशेस का। प्रिस्टिस कहां चला गया? Cartilaginous fishes. Trigon कहां चला गया? Cartilaginous fishes. कार्केराडॉन कहां चला गया? Cartilaginous fishes. तो टू थ्री फोर ये किसके एग्जाम्पल हैं? कार्टिलेजिनस के। पर पहला ऑप्शन जो है वो किसका उदाहरण है? बोनी फिशेस का। इसी वजह से सही आंसर कहां मिल गया हमें? फर्स्ट ऑप्शन में। ठीक है, आगे आ जाओ। तो इसमें आंसर क्या था हमारा? फर्स्ट ऑप्शन। ठीक है, नेक्स्ट टेरोपस। टेरोपस क्या है? बहुत इजी सा क्वेश्चन है। देखिए टेरोपस क्या है? लिम्बलेस एम्फीबियन है क्या? गलत बात है। एक्सटिंक्ट रेप्टाइल है जो इवॉल्व हो गया मैमल्स में? नहीं। बोनी फिश है जो माइग्रेट हो रही है समुद्री पानी से फ्रेश वाटर में ब्रीडिंग के लिए? गलत बात है। क्या है ये? ये मैमल है जिसमें किसकी एबिलिटी प्रेजेंट होती है? उड़ने की एबिलिटी प्रेजेंट होती है। टेरोपस, ध्यान है ना, डायग्राम भी आप लोग देख सकते हो टेरोपस में का। तो उड़ने की क्षमता प्रेजेंट वाले को क्या कहते हैं हम लोग? टेरोपस। इसलिए 55 में सही आंसर कौन सा हो गया हमारा? फोर्थ ऑप्शन हो गया। ठीक है, आगे आ जाओ। 56 कौन सा आर्थ्रोपोड का कैरेक्टर नहीं है? कौन सा वाला नहीं है? कितना इजी सा क्वेश्चन हो गया। आर्थ्रोपोड का लक्षण नहीं है, तो देखो जॉइंटेड अपेंडेजेस लक्षण है, पीरियोडिक मॉल्टिंग यानी कि आवर्ती निर्मोचन ये भी एक लक्षण है, जब इनका ये क्या करते हैं समय समय पर अपने काइटिन का जो इनका बही कंकाल है उसे बाहर उतारते हैं, तो ये भी किसका एक तरह का हो गया, इनका एक आर्थ्रोपोडा का लक्षण हो गया। ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जा, पाया जाता ही है आर्थ्रोपोड्स में, ये बात भी सही है। पर अखंडित शरीर, नॉन सेगमेंटेड बॉडी नहीं, बॉडी कैसी होती है? सेगमेंटेड होती है। इसी वजह से कौन सा नहीं है? सेकंड ऑप्शन नहीं है। तो आंसर भी हमारा क्या आ गया यहाँ पर? सेकंड ऑप्शन। ठीक है, आगे आ जाओ। In case of poriferans spongocoel line होती है फ्लैजिलेटेड सेल से, जिन्हें क्या कहते हैं? ये भी बहुत इजी सा क्वेश्चन है, साफ तौर पर एनसीईआरटी में लिखा हुआ है कि जो स्पोंजोसील है उसकी लाइनिंग पर कौन सी कोशिकाएं उपस्थित होती हैं, उन्हें क्या बोलते हैं? उन्हें कोइनोसाइट्स कहते हैं। तो देखो कोइनोसाइट्स कहां पर मिल गया हमें? थर्ड ऑप्शन जो है हमें आंसर यहाँ पर एग्जैक्टली मिल गया, नाम ही मिल गया, तो बाकी दिमाग लगाना ही नहीं है। तो सही आंसर कौन सा हो गया? Third option. Choose the correct statement. आपको क्या छांटना है? करेक्ट स्टेटमेंट छांटना है। ऑल मैमल्स, इसको थोड़ा सा देख लेते हैं कि ऑल मैमल्स आर विविपेरस, सभी स्तनधारी जरायुज हैं। जरायुज का मतलब जो सीधे शिशुओं को जन्म दे, गलत बात हो गई, सभी स्तनधारी जरायुज नहीं है, क्योंकि ऑर्निथोरेंकस अंडे देने वाला स्तनधारी है। All cyclostomes does not do not possess jaw and paired fins. सभी साइक्लोस्टोम्स में क्या बता रहा है कि उनमें जबड़े नहीं होते और पेयर्ड फिन्स भी नहीं पाए जाते। ये बात बिल्कुल सही है और एकदम सत्य कथन है ये साइक्लोस्टोम्स के लिए। आगे चलो, सारे रेप्टाइल थ्री चैम्बर हार्ट के नहीं होते, क्रोकोडाइल इसका एक्सेप्शन है, तो ये बात भी गलत हो गई, ये भी गलत हो गई थी। सभी मछलियों में गिल की कवरिंग ओपराकुलम होती है, नहीं होती, कार्टिलेजिनस फिशेज में नहीं होती। ठीक है, तो बस यहाँ पर हमें देखा जाए तो सारी बातें को अगर हम लोग देखें तो हमें सत्य कथन कहाँ पे मिला, सेकंड पे, कि सभी साइक्लोस्टोम में जबड़े तथा युग्मित फिन्स नहीं पाए जाते। बिल्कुल सही बात है, नहीं पाए जाते। बाकी के पहला, तीसरा, चौथा ये क्या है, गलत। चलिए स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। 59 नंबर का क्वेश्चन है, which of the which one of the following characteristics are not shown by commonly by both birds and mammals, यानी कि निम्न में से कौन से लक्षण पक्षियों तथा स्तनधारियों दोनों के द्वारा साझा रूप से नहीं दर्शाए जाते। कहने का मतलब कि वो कैरेक्टर जो बर्ड्स में भी हो और मैमल्स में भी हो सेम दर्शाए जा रहे हैं ना, दोनों में साझा रूप से दर्शाए जा रहे हैं। जैसे कि ब्रीथिंग यूजिंग लंग्स, तो बर्ड्स भी देख लो और स्तनधारी मतलब मैमल्स भी देख लो, दोनों लंग्स से सांस लेते हैं, कॉमन हो गया। यहां पर सेकंड ऑप्शन है वीवीपैरिटी, ये बात गलत है। आप देखो मैमल्स के अंदर भी अगर हम प्रोटोथेरिया को छोड़ दें तो मैक्सिममली जो है वो वीवीपेरस है, पर बर्ड्स में देखोगे तो आप यहाँ पर कैसे दिखेंगे, ओवीपेरस। तो ये वाला जो कैरेक्टर है ये दोनों के द्वारा कॉमनली नहीं दर्शाया जाता, तो इसलिए हमारा आंसर यहाँ पर क्या चला गया, second option. Warm blooded nature देखोगे तो दोनों के द्वारा दर्शाया जाएगा, और ऑसिफाइड एंडोस्केलेटन देखोगे तो ये वाला भी दोनों के द्वारा क्या होगा, दर्शाया जाएगा। तो ध्यान रखने वाली बात यहाँ पर बस इतना ही था कि कॉमनली बात हो रही है कि दोनों के द्वारा साझा रूप से जो नहीं दर्शाए जा रहे। ठीक है स्टूडेंट्स, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए स्टूडेंट्स आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 60 नंबर का क्वेश्चन देखिए हमें क्या कह रहा है, which of the following feature is not present in phylum Arthropoda, यानी कि इनमें से कौन सा लक्षण आर्थ्रोपोडा के अंदर उपस्थित नहीं है। तो अगर आप लोग देखोगे बच्चों तो यहाँ पर सेगमेंटेशन की बात करें तो सेगमेंटेशन आर्थ्रोपोडा में पाया जाता है। ठीक है, जॉइंटेड अपेंडेजेस आर्थ्रोपोडा में पाए जाते हैं, यानी संधि युक्त उपांग पाए जाते हैं, खंडी भवन उपस्थित होता है, और काइटिन युक्त बाह्य कंकाल यानी काइटिनियस एक्सोस्केलेटन भी पाया जाता है। पर जो चीज नहीं पाई जाती वो है पैरापोडिया, क्योंकि पैरापोडिया किसमें देखने को मिलते हैं हमें, एनिलिडा में देखने को मिलते हैं। तो हम क्या नहीं कह सकते कि आर्थ्रोपोडा में क्या उपस्थित नहीं है, पैरापोडिया उपस्थित नहीं है, इसी वजह से सेकंड हो गया इसका आंसर। नेक्स्ट पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों क्या बोल रहा है, आपको यहां पर कुछ दे रखे हैं, इफ ये कुछ यहां पर कैरेक्टर्स दे रखे हैं और ये पूछा है कि which of the above character appeared first time in the history of Platyhelminthes, यानी कि यदि ये जो कुछ कैरेक्टर्स हैं उपरोक्त में से कौन सा लक्षण जैव विकास के इतिहास में पहली बार प्लेटीहेलमिन्थीज में प्रकट हुआ? प्लेटीहेलमिन्थीज में क्या आया? सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आया क्या? नहीं आया, ये तो पॉरीफेरा में आ गया। टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन आ गया? नहीं आया। ट्रिप्लोब्लास्टिक ये आया, यहां पर ध्यान रखना। डिप्लोब्लास्टिक नहीं, रेडियल सिमेट्री नहीं, यानी कि क्योंकि ये वैसे भी देखा जाए तो प्लेटीहेलमिन्थीज के लक्षण नहीं है, पर अगर हम बात करें पहली बार जो तीनों जर्म लेयर्स जो थी वो कौन से फाइलम से हमें देखने को मिली? प्लेटीहेलमिन्थीज से हमें देखने को मिली। इसीलिए हम यहां पर आंसर क्या लगा सकते हैं कि ट्रिप्लोब्लास्टिक या त्रिकोरकी, सी ओनली, यानी कि केवल सी ऐसा लक्षण है जो प्लेटीहेलमिन्थीज में जैव विकास के दौरान प्रथम बार प्रकट होता है। नेक्स्ट पे चलते हैं। कोरल्स किसको बिलोंग करते हैं? तो ये भी बहुत इजी सा क्वेश्चन है। कोरल किससे संबंधित है? सिलेंट्रेटा से संबंधित है। बाकी के तीनों ऑप्शन आपको पता ही है कि इनसे कोरलों का कोई भी ताल्लुक नहीं है। Select the set of phylum having incomplete digestive tract. Incomplete digestive tract की बात करें जिनमें डाइजेस्टिव ट्रैक्ट कैसा रहता है? इनकम्प्लीट। तो देखो इधर पॉरीफेरा आ गया, तो पॉरीफेरा के लिए डाइजेस्टिव ट्रैक्ट का तो मतलब ही नहीं है, तो पहला ऑप्शन हो गया हमारा गलत। सिलेंट्रेटा में तो होता है पर पॉरीफेरा में नहीं है। सेकंड में देखो सिलेंट्रेटा और प्लेटीहेलमिन्थीज, सिलेंट्रेटा और प्लेटीहेलमिन्थीज हमें ऑप्शन मिलता है, तो दोनों में कहीं ना कहीं डाइजेस्टिव ट्रैक्ट यदि होगा तो कैसा रहेगा? इनकम्प्लीट रहेगा, है ना। तो इसी हमें भी कैसा छांटना है? अपूर्ण पाचन तंत्र होना चाहिए। तो दोनों में अगर पाचन तंत्र है, हालांकि जो प्लेटीहेलमिन्थीज हैं इनके बहुत से ऐसे मेंबर्स हैं जिनमें पैरासाइटिक मोड ऑफ एडेप्टेशन होता है, फिर भी कुछ मेंबर्स जिनमें अगर डाइजेस्टिव ट्रैक्ट होगा तो कैसा होगा? इनकम्प्लीट होगा। आगे देखेंगे तो प्लेटीहेलमिन्थीज और एस्केहेलमिन्थीज आ गया, पर एस्केहेलमिन्थीज में तो पूर्ण होता है इसलिए हो जाता है गलत। एस्केहेलमिन्थीज और एनेलिडा इनमें भी कैसा होता है? पूर्ण। और ये गलत इसलिए हुआ क्योंकि पॉरीफेरा में तो क्या है, एक तरह से हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर एब्सेंट है, और सिलेंट्रेटा में कैसा है, यहाँ पर इनकम्प्लीट। तो ऐसे क्वेश्चंस में आपको जो कंफ्यूजनस क्वेश्चंस हैं आपको मोर करेक्ट छांटना है। तो ऐसे क्वेश्चंस के अंदर हमें क्या ध्यान रखना है बच्चों कि आपन को मोर करेक्ट छांटना है। तो अब हम पॉरीफेरा को इसलिए नहीं मान रहे क्योंकि पॉरीफेरा में तो डाइजेस्टिव सिस्टम का यहाँ पर रोल ही नहीं है एक तरह से, क्योंकि सेल्यूलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है उनके अंदर। तो अब हमें क्या देखने हैं, मतलब कौन सा हम फिर ऑप्शन छांटें, तो हमें जो यहाँ पर करेक्ट आंसर मिलेगा किसमें मिलेगा, सिलेंट्रेटा और प्लेटीहेलमिन्थीज में हम कौन सा आंसर देंगे यहाँ पर मोर करेक्ट। तो आंसर हमारा यहाँ पर कैसा हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन जो है वो क्या हो गया हमारा करेक्ट आंसर हो गया। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगर लार्वा एग्जिस्ट कर रहा है किसी एनिमल के अंदर तो इस तरह के डेवलपमेंट को क्या कहेंगे हम लोग, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट कहेंगे। कैसा डेवलपमेंट कहेंगे, इनडायरेक्ट डेवलपमेंट कहेंगे। इसी वजह से, या फिर हम कहें अप्रत्यक्ष। तो आंसर कौन सा हो गया, second option is the correct answer. आगे आ जाओ, यहां पर देखो ये बात की है ऑस्टिया, ऑस्कुलम, स्पॉन्जोसील, ये तीनों स्ट्रक्चर्स आपको पता है। ऑस्टिया तो बहुत सारे छिद्र होते हैं पॉरीफेरा के सदस्यों में, और जो स्पॉन्जोसील है वो उनकी कैविटी होती है, और ऑस्कुलम एक बड़ा छिद्र होता है जिससे पानी बाहर निकलता है। ऑस्टिया से अंदर आता है स्पॉन्जोसील में और ऑस्कुलम से बाहर। तो अब ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सी जो संरचना है जिसकी संख्या अधिक होती है। तो आपको देखो स्पॉन्जोसील और ऑस्कुलम ये क्या है, सिंगल है, पर ऑस्टिया क्या है, न्यूमरस, बहुत सारे पोर्स है। तो सबसे ज्यादा क्या देखने को मिलेंगे, ऑस्टिया देखने को मिलेंगे। ए पर क्या है, ऑस्टिया, इसीलिए सबसे ज्यादा क्या देखने को मिलेगा, नंबर ए वाली जो संरचना है वो ज्यादा होगी। सभी की संख्या बराबर नहीं होती, ज्यादा क्या होते हैं, वो छिद्र होते हैं। आगे चलते हैं next, why Coelenterata is called Cnidaria, ये भी बहुत इजीली मेंशन्ड है एनसीईआरटी के अंदर, क्योंकि इनमें कौन सी कोशिकाएं पाई जाती हैं, नाइडोब्लास्ट सेल्स उपस्थित है, इसीलिए हमने इनको क्या कहा, निडेरिया कह दिया। Because they are diploblastic, because they are radially symmetrical, because they are aquatic animal, नहीं, क्यों कहा, क्योंकि इनमें कौन उपस्थित है, नाइडोब्लास्ट सेल्स उपस्थित है। ठीक है, नेक्स्ट, अब आपको क्या करना है, फिश को सिलेक्ट करना है जो कि किसको बिलोंग करती हो, सेम क्लास को बिलोंग करती हो, ठीक है, और कैसी हो, मेराइन हो। ठीक है, तो अब आप देखो एक्सोकोइटस और हिप्पोकैम्पस, ये दोनों की दोनों कौन है, ये दोनों की दोनों बोनी फिशेस हैं, और दोनों की दोनों बोनी फिशेस के साथ साथ में कैसी हैं, मेराइन है। अगर आप ट्राइगॉन और क्लैरियस को देखोगे तो क्लैरियस बोनी आ गई, ट्राइगॉन कौन सी आ गई, कार्टिलेजिनस। एक्सोकोइटस के साथ में क्लेरियस है, पर क्लेरियस फिर कैसी हो गई, यहां पर फ्रेश वाटर हो गई। ठीक है, और बीटा और टेरोफाइलम को देखेंगे तो इनको हम क्या कंसिडर करते हैं, एक्वेटिक फिशेस करते हैं। यहाँ पे कंडीशन क्या है कि वर्ग समान है तथा सदस्य कैसे हैं, समुद्री हैं। तो ये क्वेश्चन भी एनसीईआरटी के कॉन्ट्रिक्थीज के एग्जांपल से बनाया गया है। तो यहाँ पर क्लियर आंसर हमें क्या मिल रहा है, first option is the correct answer. Next पे चलते हैं, साइक्लोस्टोम्स के लिए क्या सही नहीं है, not true पूछा है। तो देखो स्वच्छ जल में जनन, स्पॉनिंग इन फ्रेश वाटर, ये बात क्या है, सही है साइक्लोस्टोम के लिए। ओपन ब्लड सर्कुलेशन, ठीक है, ये बात एकदम गलत है, ओपन नहीं होता। कैसा ब्लड सर्कुलेशन होता है, क्लोज ब्लड सर्कुलेशन होता है। लार्वा रिटर्न टू ओशियन, मतलब लार्वा ओशियन में आया, then their metamorphosis takes place, जब उनका मेटामॉर्फोसिस होता है, नहीं, ये देखिए इनमें जो माइग्रेशन है वो कैसा है, एनाड्रेमस है, यानी कि ये कहाँ जाती हैं, फ्रेश वाटर में जाती हैं, यानी कि इनमें एनाड्रेमस माइग्रेशन है, ये कहाँ जाती हैं, फ्रेश वाटर में जाती हैं। और आप देखो यहाँ पर, वहां पर जाने के बाद में इनमें जनन है और वो जो है मछलियां वो तो मर जाती हैं, लार्वा का मेटामॉर्फोसिस वहीं होता है और फिर वो कहां पर रिटर्न करता है, किसमें, वापस समुद्र में आता है। तो मेटामॉर्फोसिस फ्रेश में ही होता है। तो ये क्या कह रहा है कि ओशन में आने के बाद होता है, तो इसलिए ये वाली बात भी क्या हो गई साइक्लोस्टोम्स के लिए गलत। They are blood suckers, यह रक्त चूषक होते हैं, ये बात एकदम सत्य है किसके लिए, साइक्लोस्टोम्स के लिए। तो स्वच्छ जल में जनन सही बात है, खुला परिसंचरण तंत्र गलत बात है, लार्वा के समुद्र में लौटने पर कायांतरण गलत बात है, और रक्त चूषक होते हैं सही बात है। तो बी और सी क्या है, हम क्या कह सकते हैं, not true या फिर अनुपस्थित कह सकते हैं। तो क्या हो गया आंसर हमारा, सेकंड ऑप्शन, यानी कि second option is the correct answer. आगे चलते हैं, देखो नोटोकोड थ्रू आउट लाइफ की बात कर रहा है। नोटोकोड थ्रू आउट लाइफ का मतलब क्या छाटना है आपको यहां पर, यहां पर आपको छाटना है कौन, सिफेलोकॉर्डेटा का मेंबर। तो अगर आप इसको देखोगे तो बेलेनोग्लॉसस, बेलेनोग्लॉसस आ गया, मतलब हेमिकॉर्डेटा की बात हो रही है, तो गलत हो गया। यहां पर लेंसलेट है, ये बात सही है, पर साथ में एसएडी आ गया, ये यूरोकॉर्डेटा का मेंबर है, तो गलत बात हो गई। यहां पर ब्रेंकियोस्टोमा, जिसका ही दूसरा नाम लेंसलेट या एम्फियोक्सस जिसको कहते हैं, तो यहां पर हमें सही ऑप्शन कहां पर मिल गया, थर्ड में हमें सही आंसर मिल गया, इसलिए सही आंसर इसका क्या गया, थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट, ये एक डायग्राम यहां पर आपके सामने दे रखा है, ये क्या है देखिए, इसके बारे में बात करें तो ये जो फिगर है ये सिलेंट्रेटा से रिलेटेड है, क्या ऑप्शन है, ये एक नाइडोब्लास्ट है, क्या ये एक नाइडोब्लास्ट सेल है, ये बिल्कुल, ये कौन सी सेल है, नाइडोब्लास्ट है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, true. Present only on tentacles, नहीं, बॉडी पर भी पाई जाती है, एनसीईआरटी में साफ तौर पर लिखा हुआ है, केवल स्पर्शक पर उपस्थित होती है, गलत बात है। परफॉर्म्स ओनली वन फंक्शन, नहीं, बहुत सारे फंक्शंस को परफॉर्म करती है, गलत बात है। Present in more than one phylum, नहीं, किसमें पाई जाती है, सिलेंट्रेटा में पाई जाती है, तो ये बात भी हो गई गलत। मतलब पहला जो है वो तो ट्रू है, बाकी के तीनों कैसे हैं, फॉल्स। तो ये कैसा हो गया, ट्रू, और ये तीन कैसे हो गए, फॉल्स हो गए। पहला कैसा हो गया, ट्रू, और बाकी के तीन कैसे हो गए, फॉल्स हो गए। इसलिए आंसर हमारा 70 में कौन सा गया, फोर्थ ऑप्शन जो है वो क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया किसका, हमारे 70 नंबर के क्वेश्चन का। आगे चलते हैं, फाइलम हैविंग पैरापोडिया। पैरापोडिया की बात आ रही है तो दिमाग में एक ही ऑप्शन आता है, क्या, यहां पर हम बात करें बेसिकली अगर हमें ब्रॉडली क्वेश्चन को छांटना हो तो हम फिर भी हम कह सकते हैं कि एक्वेटिक एनालिड्स, नेरीज वगैरह, पर अभी आपसे इतना कुछ पूछा नहीं, आपको फाइलम दे रखे हैं, तो फाइलम पैरापोडिया किससे रिलेटेड है, किसमें लोकोमोटरी ऑर्गन है, किसके मेंबर में होगा, एनालिडा के मेंबर में होगा, इसलिए आंसर यहाँ पर कौन सा चला जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन 71 में। बहुत ही क्लियर सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, ये ध्यान से देखिए, some annelids are dioecious and some annelids are monoecious. देखिए 72 में आपको यहाँ पर कुछ तो मोनोशियस हैं और कुछ डायोशियस हैं, सेलेक्ट करना है। तो बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है। एनालिडा के ऑप्शंस अगर आपने पढ़ा होगा एनसीईआरटी से तो वहां पर क्लियरली है। पहले तो मोनोशियस का मतलब ध्यान लीजिए, उल्टा चलता है ये, नाम में तो मोनो आ रहा है, पर ऐसे मेंबर्स मतलब मोनोशियस के जो मेंबर्स होते हैं उनके अंदर क्या होता है कि मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम और फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम सेम ही एनिमल में बिलोंग करता है। तो उल्टा ध्यान रखिए, मोनो सिंगल लग रहा है तो उल्टा मानो, मतलब इसमें दोनों एक में होते हैं, ठीक है। और मोनोशियस को हम लोग उभयलिंगी कहते हैं, ठीक है। ये बहुत ही कंफ्यूजन होता है, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन आपको दिया है, तो ध्यान से कंसेप्ट क्लियर करो। देखो मोनो, यहां पर आपको क्या मानना है, देखो ध्यान से कंसेप्ट क्लियर करो। मोनो, मोनो एक लग रहा है पर उल्टा मानना है, ये एक लगता है पर एक नहीं होता, क्या होता है, उभय होता है। हिंदी वाले बच्चे ध्यान दें, मोनोशियस में उभयलिंगी मानते हैं, मोनो लगता एक है पर क्या होता है ये उभयलिंगी, मतलब कि ऐसे जंतु जिनके अंदर मेल और फीमेल एक में ही बिलोंग करे, इसलिए ये वर्ड यहां पर दिया है। तो अर्थवर्म और लीच मोनोशियस है, सही बात है। और नेरीज कैसा है, डायोशियस है, सही बात है। नेरीज में मेल और फीमेल अलग होते हैं पर अर्थवर्म और लीच में कॉमन होते हैं, इसलिए हमें सही आंसर कहां पे मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन में ही मिल गया। अर्थवर्म और नेरीज को मोनोशियस कह दिया, गलत हो गया। नेरीज को फिर से मोनोशियस कह दिया, गलत हो गया। नेरीज को फिर से यहाँ पे डायोशियस कहा पर लीच को भी डायोशियस कह दिया और अर्थवर्म को मोनोशियस कह दिया तो गलत हो गया। तो सही ऑप्शन हमें कहां मिल गया, फर्स्ट ऑप्शन में। नेक्स्ट पे चलते हैं। Select the feature which is absent in Arthropoda, यानी कि वो लक्षण जो किस में एब्सेंट होता है, आर्थ्रोपोडा में एब्सेंट होता है। देखो आर्थ्रोपोडा में कौन सा कैरेक्टर एब्सेंट है, तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन जो है आर्थ्रोपोडा में, ये वाला तो क्या होता है, प्रेजेंट होता है। जनरली ओविपेरस यानी कि सामान्यतः कैसे होते हैं, अंडज होते हैं, ये वाला भी कैसा होता है, करेक्ट है। पर मोस्टली मोनोशियस, अधिकांश जो है वो उभयलिंगी नहीं, वही वाला कंसेप्ट हो गया ना। कैसे होते हैं, डायोशियस है, यानी कि मेल और फीमेल सेपरेट होते हैं। इसके अकॉर्डिंग तो क्या हो गया, एक ही बता रहा है। तो थर्ड वाला जो है ना, वो वाला फीचर क्या होगा, एब्सेंट। और जॉइंटेड लेग्स जो है वो क्या होगा, प्रेजेंट। तो पहला प्रेजेंट है, दूसरा प्रेजेंट है, फोर्थ प्रेजेंट है, क्या नहीं है। तीसरा वाला जो है वो क्या है, बेसिकली आर्थ्रोपोडा के अंदर क्या है, अनुपस्थित है, ठीक है। तो आंसर क्या हो गया इसमें हमारा, थर्ड ऑप्शन जो एब्सेंट पूछा है। नेक्स्ट, आपको यहाँ पर फोटोज दे रखी हैं वन टू थ्री। ये फोटो ट्वेल्थ के एनसीईआरटी में साफ तौर पर अगर पढ़ी है तो आपको ध्यान है कि ये कौन है, ये मादा एनोफिलीज है, ठीक है। इसके बाद में ये कौन है, ये लोकुस्टा है, और ये कौन है, ये टेपवॉर्म है, ठीक है। तो देखो responsible for the spread of malaria, तो response of spread of malaria के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है, ये हमारी फीमेल एनोफिलीज है।
ये कौन है? लोकुस्टा। और ये कौन है? टेप वॉर्म यानी कि फीताकृमि। तो मलेरिया के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है? ये रिस्पॉन्सिबल है। गिरगेरियस पेस्ट कौन है? ये है। टेप वॉर्म कौन है? ये है। तो वन ए बी सी यानी ए में क्या आना चाहिए? फर्स्ट, बी में क्या आना चाहिए? सेकंड, सी में क्या आना चाहिए? थर्ड। तो हमें यही मिल गया। यहाँ पर फर्स्ट थर्ड बता दिया तो गलत हो गया, सेकंड थर्ड यहाँ पर गलत हो जाते हैं। तो सही आंसर हमें कहाँ मिल गया बच्चों? हमें फर्स्ट ऑप्शन के अंदर ही हमारा सही आंसर मिल गया। आगे चलते हैं। नेक्स्ट, एनिमल जिनमें डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड बॉडी यानी डोर्सोवेंट्रली जो है शरीर, जो शरीर है वो पृष्ठ अधर रूप से चपटे बता रहा है, तो ये किस में मिलेंगे? प्लेटी में मिलेंगे। तो प्लेटी के मेंबर आपको छांटने हैं। यहाँ पर एस्केरिस आ गया तो गलत हो गया, यहाँ पर वुकेरिया आ गया तो गलत हो गया, एस्केरिस वुकेरिया ये तो राउंड वर्म्स हो गए, टीनिया और फेसियोला कैसे मेंबर हो गए? ये है फ्लैट वर्म्स, यानी कि कहीं ना कहीं इन्हें क्या कहते हैं हम, किसके मेंबर हैं ये? प्लेटी हेलमिन्थीज के। तो सही ऑप्शन हमें कहाँ मिल गया बच्चों? हमें फोर्थ वाला जो ऑप्शन है उसी में हमारा सही आंसर मिल जाता है, इसलिए इसका आंसर कौन सा वाला होगा? फोर्थ ऑप्शन होगा। आगे चलते हैं। Given below are the certain non chordates. देखो ऐसे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना कि आपके सामने क्या दे रखे हैं, नॉन कॉर्डेट्स दे रखे हैं। आपको क्या छांटने हैं? बाइलेटरली सिमेट्रिकल बॉडी किन में होगी? तो एडल्ट इकाइनस, ये इकाइनोडर्मेटा हो गया, इसमें कैसी है? रेडियल। एडल्ट ऑफ्यूरिया, इसमें भी कैसी होगी? रेडियल। मिएंड्रिना, इसमें कैसी होगी? क्योंकि सिलेंट्रेटा का मेंबर है, रेडियल। प्लूरोब्रेकिया टीनोफोरा का मेंबर है, रेडियल। टीनोप्लेना टीनोफोरा का मेंबर है, रेडियल। एडम्सिया सिलेंट्रेटा का मेंबर है, कैसी होगी? रेडियल। सीपिया मोलस्का का मेंबर है, इसलिए कैसी होगी? बाइलेटरल। डेंटेलियम यहां पर वापस से मोलस्का का मेंबर है, इसलिए कौन सी होगी? बाइलेटरल। तो आपको कौन से वाले बताने हैं? बाइलेटरल बॉडी वाली बतानी है। तो कितने आए बाइलेटरल? कितने आए? केवल दो ही आए। कौन कौन से? सीपिया और डेंटेलियम। ये दोनों सीपिया और डेंटेलियम में द्विपार्श्व सममिति है। तो सेकंड दो कहां पर दे रखा है? सेकंड ऑप्शन में दे, क्या दे रखा है? दो दे रखा है, इसलिए आंसर कौन सा हो गया इसका? Second option. आगे चलते हैं। नेक्स्ट, हर्मोफ्रोडाइट, उभयलिंगी प्राणी, यानी हर्मोफ्रोडाइट फिर से वही जिनमें क्या हो, एक ही एनिमल में मेल भी हो और एक ही एनिमल में कौन हो, फीमेल भी हो। तो यहां पर बात करें तो देखो प्लूरोब्रेकिया यानी टीनोफोरा का मेंबर है, इसलिए हर्मोफ्रोडाइट होता है। टीनिया हर्मोफ्रोडाइट होगा, फेसियोला हर्मोफ्रोडाइट होगा, एस्केरिस नहीं है, इकाइनस जो है वो इकाइनोडर्मेटा का मेंबर है, नहीं है, ऑस्ट्रिच भी नहीं है, टीनोप्लेना हर्मोफ्रोडाइट होगा। तो A B C F G, तो A B C G only, F तो नहीं होगा ना, हाँ सॉरी, ए बी सी और जी, ए बी सी जी, तो A B C G first में मिल गया हमें सही answer. A B C D गलत हो गया ये तो, बी डी ई एफ गलत हो गया, सी ई एफ जी गलत हो गया। तो सही आंसर हमें कहां मिला, फर्स्ट में मिल गया। ये जो मेंबर है A B C G, A पर है प्लूरोब्रेकिया, बी पर है टीनिया, सी पर है फेसियोला और जी पर है टीनोप्लाना। बाकी एस्केरिस, इकाइनस और ऑस्ट्रिच कैसे हो गए, ये तो कैसे हैं, ये तो कैसे हैं, डायोशियस हैं, जिनमें मेल और फीमेल क्या है, सेपरेट है। ठीक है, तो आंसर हो गया इसमें हमारा फर्स्ट ऑप्शन। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा फाइलम है जिसमें सेगमेंटेशन पाया जाता है? सेगमेंटेशन की बात हो रही है बेट, तो एनिलिडा मोलस्का गलत हो गया, मोलस्का में नहीं होता। एनिलिडा इकाइनोडर्मेटा, इकाइनोडर्मेटा में नहीं होता। एनसीईआरटी में पीछे टेबल दे रखी है, ध्यान से देखना। एनिलिडा हेमिकॉर्डेटा नहीं होता। किसमें होता है? एनिलिडा में है और किसमें है? आर्थ्रोपोडा में है। इसी वजह से बच्चों सही आंसर कौन सा गया इसका, आपका फोर्थ ऑप्शन जो है वो हो गया हमारा करेक्ट आंसर। तो इसलिए इसमें आंसर हो जाएगा fourth option. Which of the following class of vertebrata is characterized by the presence of dry and cornified skin? Dry और कॉर्निफाइड स्किन जो है वो किसमें बता रखा है आपको, ध्यान से देखिए। ड्राई और कॉर्निफाइड स्किन जो है वो एक रेप्टिलिया के अंदर मेंशन्ड है एग्जैक्टली। तो सही आंसर हमारा यहाँ पर 79 में कौन सा हो गया, third option is the correct answer. Next, warm blooded animals को सिलेक्ट करना है आप लोगों को। वार्म ब्लडेड एनिमल्स कौन से होते हैं, देखिए warm blooded, warm blooded animals हैं जो क्या, कैसे एनिमल्स हो, जो होम्योथर्म्स हो, यानी कि होम्योथर्मी शो करते हो। होम्योथर्मी शो करने वाले एनिमल्स कौन से होते हैं, वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं। तो अगर हमें इसमें से, और ये कौन शो करते हैं, एव शो करते हैं, और कौन शो करते हैं, मैमल्स शो करते हैं। तो ध्यान से देखिए, स्ट्रूथियो बेंगेरस ये रेप्टाइल आ गया इसलिए गलत हो गया ऑप्शन। कॉर्वस क्लेरियस आ गया इसलिए गलत हो गया, क्योंकि क्लेरियस तो कौन हो गई, fresh water bony fish. Columba ठीक है कबूतर, फेलिस नियोफ्रोन, दो बर्ड्स हैं और एक मेंबर मैमल का है, मतलब ये ऑप्शन एकदम सही बैठ रहा है। प्रिस्टिस कार्टिलेजिनस आ गया तो ये हो गया गलत। तो कहने का मतलब इसमें से सही ऑप्शन कहां पे मिल गया हमें, थर्ड ऑप्शन में मिल गया, इसलिए इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा बच्चों, थर्ड ऑप्शन इसका क्या हो गया, करेक्ट आंसर हो गया। ठीक है, आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
दो डायग्राम हमें दे रखे हैं, एनसीईआरटी की ही डायग्राम है, इनमें से एक तो फ्रेश वाटर स्पंज है और एक कौन सा स्पंज है, बाथ स्पंज। तो ये जो है यूस्पोंजिया है और ये कौन है, स्पॉन्जिला है। तो देखते ही पता चल गया होगा, शायद ही किसी का गलत हुआ होगा, प्योरली एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। तो सही आंसर कौन सा हो गया इसमें, वन नंबर। नेक्स्ट पे चलें, Which of the following animals digestive tract contain two additional chamber? तो दो एडिशनल चैम्बर मतलब किसका पाया जाना, क्रॉप का पाया जाना और किसका पाया जाना, गिजार्ड का पाया जाना। तो वो कौन से में है? तो देखो यहां पर पेवो और कोलुम्बा, ये दोनों की दोनों कौन है, बर्ड्स है, और बर्ड्स में ही दो एडिशनल चैम्बर्स होते हैं। इक्वस तो हॉर्स हो गया, तो हॉर्स में तो होंगे नहीं, इसलिए आंसर क्या हो गया, बोथ वन एंड टू, यानी कि पेवो और कोलुम्बा। नेक्स्ट है, यहां पर से देखिए कॉर्डेटा कौन है, कॉर्डेटा है phylum. Tunicata, Tunicata means Urochordata की बात हो रही है, जो कि क्या है, सब फाइलम, यानी कि थर्ड। प्राइमेटा क्या है, ऑर्डर, यानी कि फिफ्थ। टेट्रापोडा क्या है, सुपर क्लास, यानी कि सेकंड। और एव्स क्या है, क्लास, यानी four three five to one, four three five गलत हो गया ये, फोर थ्री फाइव टू वन सही बात है, ये थ्री से स्टार्ट हो रहा है गलत हो गया, ये इधर वन से स्टार्ट हो रहा है गलत हो गया। और हिंदी में भी देख लेते हैं, A B C D E four three five two one. तो सही आंसर हमें कहां मिल गया बच्चों, सेकंड ऑप्शन में ही हमें हमारा सही आंसर मिल जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कितने आसान आसान से क्वेश्चन है, सभी के सही हो रहे होंगे। किसमें जॉ नहीं मिलेंगे, किसके मेंबर्स में जॉ नहीं मिलेंगे बच्चों, जो साइक्लोस्टोम्स होते हैं वही एगेंथा के मेंबर है ना, जॉलेस जिनको फिशेस हम लोग कहते हैं। तो देखो कॉन्ड्रिक्थीज, ऑस्ट्रिक्थीज, एम्फीबिया, ये इन तीनों में आपको जॉ देखने को मिलेंगे, पर साइक्लोस्टोमेटा में जॉ नहीं देखने को मिलेंगे, इसलिए 84 में सही आंसर कौन सा चला गया, फोर्थ। नेक्स्ट देखिए, गैंथोस्टोमेटा को कौन बिलोंग करती है? गैंथोस्टोमेटा मतलब जिनमें क्या प्रेजेंट हो, जिनमें जॉ क्या हो, प्रेजेंट हो। तो देखो शार्क कॉन्ड्रिक्थीज के मेंबर है, प्रेजेंट होते हैं। रोहू बोनीफिश है, फ्रेश प्रेजेंट होते हैं। फ्रॉग प्रेजेंट होते हैं, स्नेक प्रेजेंट होते हैं, पैरट प्रेजेंट होते हैं, वेल प्रेजेंट होते हैं। तो सारे के सारे हैं जिनमें क्या होते हैं, जॉ प्रेजेंट होते हैं। गैंथोस्टोमा के मेंबर हो गए one two three four five six, तो एक दो तीन चार पांच छह, तो छह यानी कि फर्स्ट ऑप्शन जो है वो क्या हो गया आपका करेक्ट आंसर हो गया, सभी में जॉ प्रेजेंट होते हैं। नेक्स्ट चलो, ये आपको यहां पर फिशेस के नाम दे रखे हैं, एक्सेप्ट वन, सारी की सारी सेम क्लास से बिलोंग करती हैं। क्लास देखिए, अब आपको उसका नाम देखना है जो अलग है। एंजल फिश, फाइटिंग फिश, ये एक्वेरियम हो गया, बोनी है ये। फ्लाइंग फिश, ये भी आपके कहां पर आ गई, बोनी पर आ गई। पर जो सॉफिश है, सॉफिश यानी कि प्रेस्टिस, ये किसको बिलोंग करती है, ये मेंबर किसकी है, ये है कार्टिलेजिनस फिश, यानी कि उपास्थिल मछली है ये। बाकी की तीनों किसकी है, बोनी फिशेस के सदस्य हैं। डी वाली किसकी है, कार्टिलेजिनस फिशेस की, इसलिए आंसर कौन सा हो गया इसका, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट पे चले, Which of the following characters are generally found in cartilaginous fishes? अब हमें कौन से कैरेक्टर की बात करनी है जो किस में प्रेजेंट होते हो, कार्टिलेजिनस फिशेस में प्रेजेंट होते हो। तो देखिए यहां पर हम देखें ओपरकुलम जो है वो बोनी फिशेस का कैरेक्टर हो गया। एयर ब्लैडर की अगर हम लोग बात करें तो देखो एयर ब्लैडर वो होता है जिसकी वजह से क्या मिलती है, बॉयंसी देखने को मिलती है। और एयर ब्लैडर की भी बात की जाए तो एयर ब्लैडर किस में प्रेजेंट होता है, ये भी बोनी फिशेस के अंदर क्या होता है, पाया जाता है। टर्मिनल माउथ जो है नहीं, ये ध्यान से समझिएगा। देखिए टर्मिनल माउथ जो है वो बोनी फिशेस में होता है और वेंट्रल माउथ जो है वो किस में होता है, कार्टिलेजिनस फिशेस में होता है। तो इसीलिए यहां पर ये भी नहीं पाया जाएगा। बचा क्या, इंटरनल फर्टिलाइजेशन। तो इंटरनल फर्टिलाइजेशन आपको किस में देखने को मिलेगा, कार्टिलेजिनस फिशेस में देखने को मिलेगा। और आपसे पूछा भी है कि वो कैरेक्टर जो किस में पाए जाएं, केवल कार्टिलेजिनस फिशेस में पाए जाएं, तो वो कैरेक्टर कौन से हैं, केवल फोर्थ नंबर का कैरेक्टर है आंतरिक निषेचन। तो सही आंसर कौन सा हो गया, कौन सा हो गया यहां पर, fourth option is the correct answer. देखिए एयर सैक जो है वो लंग्स को से कनेक्टेड होते हैं और क्या देते हैं, सप्लीमेंट देते हैं, एक तरह से सहायता सी देते हैं, जिसकी वजह से आ, सांस लेने में क्या होता है, उनको आसानी होती है। तो ये किसका कैरेक्टर है, तो देखिए एयर सैक जो लंग से कनेक्टेड है वो किस में होते हैं, ऐसा एव्स में होता है, ठीक है ना, ये आपको पता ही है, इनमें नहीं होता, किस में पाया जाता है, एव्स में पाया जाता है। ये क्वेश्चन एकदम फ्लैट एनसीईआरटी है, ये एक तरह का पूरा रिवीजन है। मैं केवल आपको इतना सा बता रहा हूं कि ये क्वेश्चन कहां से बिलोंग कर रहा है, और बाकी आपने 100% आपके दिमाग में क्लिक भी हो रहा होगा कि कौन सा क्वेश्चन कौन से कॉन्सेप्ट पर एनसीईआरटी के पूछा गया है। तो यहाँ पर एयर सैक की बात हो रही है, तो एयर सैक का मतलब क्या हो गया, एव्स में पाए जाते हैं। ये क्या करते हैं, क्योंकि पक्षियों को उड़ना है, उड़ना है तो उनको क्या चाहिए, ज्यादा एक तरीके से उनके अंदर रेस्पिरेशन जो है वो उसको सप्लीमेंट करने के लिए, उसको उसको एक तरीके से उसकी क्षमता को बढ़ाने के लिए एयर सैक उनके अंदर मौजूद होते हैं। आगे चलते हैं, रेस्पिरेशन, ये क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा। रेस्पिरेशन ऑल्सो बाय लंग्स, यानी फेफड़े से भी श्वसन, और दूसरा है सिर्फ फेफड़े से श्वसन, दो अलग-अलग तथ्य हैं, दोनों बातें अलग-अलग हैं। एक तो केवल लंग्स से सांस ली जाए और एक लंग्स से भी सांस ली जाए तो लंग्स से भी सांस लेने का काम तो किसका है, यहां पर आप देखिए एम्फीबियन, क्योंकि फ्रॉग जो है, एम्फीबियंस जो है वो अपनी स्किन से भी सांस लेते हैं, बक्कोफेरेंजियल कैविटी से भी सांस लेते हैं, तो फेफड़े से भी वो सांस लेते हैं। पर केवल फेफड़े से सांस कौन लेते हैं, आगे वाले सारे रेप्टाइल्स, बर्ड्स और मैमल्स, ये तीनों केवल फेफड़े से सांस लेते हैं। ठीक है, तो अब देखो रेस्पिरेशन ऑल्सो बाय लंग्स, तो ऑल्सो बाय लंग्स हो गया एम्फीबिया, ऑल्सो बाय लंग्स कौन सा हो गया, एम्फीबिया। और केवल रेस्पिरेशन लंग्स से रेप्टिलिया, सही बात है। यहां पर मछलियों की तो बात आते ही गलत हो जाता है ये क्वेश्चन। एम्फीबिया सही है पर साइक्लोस्टोम्स में भी गलत हो गया, लंग्स का तो कोई खेल ही नहीं है। और एव्स जो है वो फेफड़े से भी श्वसन नहीं होगा, वो भी केवल किससे सांस ले रहे हैं, केवल लंग्स ही है उनके अंदर एज ए रेस्पिरेटरी ऑर्गन। जो एयर सैक है वो तो कॉम्प्लीमेंट कर रहे हैं, ठीक है, वो तो सप्लीमेंट कर रहे हैं रेस्पिरेशन को। रेस्पिरेटरी ऑर्गन के तौर पर क्या है, वो तो लंग्स ही है, तो इसलिए ये भी आपका ऑप्शन क्या हो जाता है, गलत हो जाता है। तो मोर करेक्ट अगर हमें देखना हो यहां पर, तो ये वाला हमारा एग्जैक्टली सही बता रहा है, उभयचर और सरीसृप। तो असली आंसर कौन सा हो गया, first option is the correct answer. देखिए, shedding of skin is the common phenomena in vertebrate, which of the following reptile shed their scales as a skin cast. Exact NCERT की लाइन है और साफ तौर पर लिखा हुआ है स्नेक और लिजार्ड। तो बस स्नेक और लिजार्ड देखिए, कैमलियन, क्लियन, कैलोटॉइस, क्रोकोडाइलस, अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो थर्ड ऑप्शन पे आपको आंसर मिल जाता है। बाकी स्नेक और लिजार्ड की कैटेगरी में नहीं आते, इसलिए वो आंसर नहीं जाएंगे। तो इसलिए सही आंसर कहां पे मिला हमें, थर्ड ऑप्शन में इसका आंसर मिल गया। आगे चलते हैं, इकाइनोडर्मेटा में एनस कहां होती है। देखिए इनमें क्या होता है कि जो एनस होती है इनके अंदर देखिए एक तो है माउथ और एक है एनस। जो माउथ है और जो एनस है, माउथ जो होता है वो कौन सी साइड पर होता है, वेंट्रल साइड पर, और एनस जो होती है वो कौन सी साइड पर होती है, डोर्सल साइड पर। तो इकाइनोडर्मेटा में एनस किस तरफ होगी, डोर्सल साइड पर एनस होगी, यानी कि किस तरफ, पृष्ठीय सतह पर होगी। ठीक है, अधरीय गलत हो गया और इसके बाद लेटरल भी गलत हो गया और लेटरोवेंट्रल भी गलत हो गया। तो सही आंसर कौन सा हो गया, first option is the correct answer. आगे चलते हैं, हेमिकॉर्डेटा का कौन सा सिस्टम कॉमन है आर्थ्रोपोडा से? तो ध्यान से देखिएगा, हेमिकॉर्डेटा में भी ओपन ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है और आर्थ्रोपोडा में भी ओपन ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है, तो ये दोनों सिस्टम कॉमन हो जाते हैं। एक्सक्रेटरी सिस्टम की बात करेंगे तो वहां पर डिफरेंट टाइप के एक्सक्रेटरी स्ट्रक्चर्स हैं, जैसे मेल्फिगियन ट्यूब्यूल, इंसेक्ट्स को ध्यान में रख के बोले, और इधर बात करें तो प्रोबोसिस ग्लैंड। और रिप्रोडक्टिव सिस्टम की बात करें तो रिप्रोडक्टिव सिस्टम में उधर फर्टिलाइजेशन कैसा है, इंटरनल फर्टिलाइजेशन है, पर इधर एक्सटर्नल हो जाता है, तो इसलिए रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी अलग है। पर सर्कुलेटरी सिस्टम दोनों में कैसा है, कॉमन है, और किस टाइप का है, ओपन टाइप का है, इसीलिए आंसर यहां पर कौन सा चला गया, Third is the correct answer. अगर हार्ट जो है वो नॉन कॉर्डेट में पाया जाएगा तो किधर होगा? ये बहुत ही अच्छा सा डिफरेंस है, एनसीईआरटी की टेबल में से क्वेश्चन लिया गया है। नॉन कॉर्डेट में जो हार्ट होता है वो डोर्सल साइड पर होता है, पीछे की तरफ, और जो कॉर्डेट्स हैं उनके अंदर हार्ट कहां पर होता है? आगे की तरफ, यानी कि वेंट्रल साइड पे। तो ये किसका पूछ रहा है, अगर हार्ट मिलेगा नॉन कॉर्डेटा में तो किधर मिलेगा? तो कहां पर मिलेगा? वो डोर्सल साइड पर मिलेगा, यानी कि आंसर क्या चला जाएगा इसका? First option is the correct answer. आगे चलो, animal of phylum Platyhelminthes. Platyhelminthes के क्या फाइलम क्या शो करेंगे? Tube within tube body plan show करेंगे विद बाइलेटरल सिमेट्री, गलत हो गया। Tube within tube body plan कहां से शुरू होता है? एस्केहेलमिन्थीस से, तो गलत बात हो गई। Blind sac body plan with bilateral symmetry, ये बात एकदम सही है। ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान होता है, सिंगल ओपनिंग होती है जिनमें भी अगर परसिस्ट करता है डाइजेस्टिव सिस्टम, और सिमेट्री देखें तो बाइलेटरल सिमेट्री उनकी बिल्कुल है। Blind sac body plan with radial symmetry तो गलत हो गया क्योंकि बाइलेटरल सिमेट्री आ गई, और ट्यूब विद इन ट्यूब आते ही फोर्थ ऑप्शन भी गलत हो जाता है। तो सही आंसर कौन सा है? Blind sac body plan with bilateral symmetry is the correct answer. अब फिर वापस पूछ लिया कि ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान किस में प्रेजेंट होता है, तो ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान की बात करें तो अर्थवॉर्म आते ही गलत हो गया क्योंकि अर्थवॉर्म तो एनिलिडा का मेंबर है, वहां तो ट्यूब विद इन ट्यूब है। हाइड्रा और नेरीज, नेरीज आते ही गलत हो गया क्योंकि एनिलिडा का मेंबर है, ट्यूब विद इन ट्यूब है। यहां बात करें फैसियोला एंड हाइड्रा, ये बात हमारी एकदम क्या हो जाती है करेक्ट, क्योंकि इधर लीच आ गया जो कि एनिलिडा का मेंबर हो गया। तो इसी वजह से हम देखें तो फैसियोला और हाइड्रा जो है उनमें हम कैसा बता सकते हैं, ब्लाइंड सेक बॉडी प्लान क्या कर सकते हैं, कंसिडर कर सकते हैं। तो सही आंसर 95 में कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन। और देखिए function of feather like structure in mollusc, feather like structure जो मोलस्का में होती है मेंटल कैविटी में, जैसे टीनीडिया कहते हैं, गिल्स कहते हैं, वो रेस्पिरेशन भी करता है और एक्सक्रीशन में भी मदद करता है। साफ तौर पर एनसीईआरटी की लाइन है, पर यहां पर आप देखोगे तो यहां पर रेस्पिरेशन कहीं नहीं है पर एक्सक्रीशन दे रखा है। इसी वजह से सही आंसर हमारा क्या हो गया, फर्स्ट ऑप्शन। रिप्रोडक्शन, सर्कुलेशन और लोकोमोशन में उसका कोई रोल नहीं है पर एक्सक्रीशन में है, इसी वजह से सही आंसर कौन सा हो गया, first option. Which of the following is an odd animal, आपको ऑड एनिमल देखना है तो सी कुकुम्बर, सी अर्चिन और ब्रिटल स्टार, ये तीनों के तीनों मेंबर्स किसके हैं, इकाइनोडर्मेटा के, बट सी हेयर किसका मेंबर है, मोलस्का का, इसलिए ऑड हो गया। सही आंसर इसमें कौन सा हो गया, थर्ड ऑप्शन। ये डायग्राम अगर आप देखोगे गौर से कि एक इन्वर्टिब्रेट का सेक्शनल व्यू दे रखा है और आपको क्या करना है कि ये जो बॉडी प्लान है वो किन में प्रेजेंट होता है। तो अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो स्टूडेंट्स ये एक तरह से एसिलोमेट टाइप का क्या है यहाँ पर एक शारीरिक प्रतिरूप है, ये क्या है, एसिलोमेट टाइप का बॉडी प्लान यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। तो अगर हम इसमें से एसिलोमेट को सिलेक्ट करें तो प्लेनेरिया प्लेटीहेलमिन्थीस का मेंबर है, इसलिए क्या हो जाता है एसिलोमेट। एनकाइलोस्टोमा, नेरीज और फेरेटिमा, ये सभी जो है, ये जैसे कि अगर हम बात करें एनकाइलोस्टोमा की, तो एनकाइलोस्टोमा किसका मेंबर हो गया? एस्केहेलमिन्थीस का हो गया। उनमें क्या पाई जाती है? सूडोसिलोम। तो इस तरह का प्लान नहीं मिलेगा। फेरेटीमा और नेरीज कैसे हो गए? ये सिलोमेट हो गए, ठीक है, तो इनमें भी इस तरीके का नहीं मिलेगा। तो सही आंसर कौन सा हो गया बच्चों? यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन यानी कि प्लेनेरिया। आगे चलते हैं, कौन सा फीचर जो है वो नॉन कॉर्डेट, जो कॉर्डेट फीचर है जो नॉन कॉर्डेट में नहीं पाया जाता? देखिए true coelom, bilateral symmetry, triploblastic body, ये सभी नॉन कॉर्डेट्स में, इन सभी में तो नहीं, मतलब जो नॉन कॉर्डेट्स के मेंबर्स हैं उनमें काफी सारे एनिमल्स में इस तरीके के आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं। पर नोटोकॉर्ड एक एक्सक्लूसिव कैरेक्टर है जो केवल किस में पाया जाता है? कॉर्डेट में। इसी वजह से इसका आंसर कौन सा हो गया? Fourth option is the correct answer. देखिए हंड्रेड नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। एम्फीबियंस में alimentary canal, urinary, reproductive tract open होती है एक कॉमन चैम्बर में, जिसे क्या कहते हैं? ये साफ तौर पर एनसीईआरटी की लाइन है। किस नाम से जाना जाता है वो चैम्बर? क्लोएका के नाम से जाना जाता है। तो सही आंसर कौन सा हो गया? फोर्थ, सेकंड ऑप्शन इसमें बच्चों आपका सही आंसर हो गया। तो purely NCERT based question paper था ये, बिल्कुल NEET की तरह कुछ क्वेश्चन एनसीईआरटी के कॉन्सेप्ट्स पे भी रखे गए और बहुत सारे क्वेश्चन एग्जैक्ट लाइंस पर ये थे। तो उम्मीद है कि आप सभी का पेपर अच्छा हुआ होगा। धन्यवाद। जय जय CLC.
हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं? आज बात करते हैं हमारे Bio-Chem for NEET 2022 test number 02। ठीक है, इसके बाद 11 मार्च को जो आपको हुआ था उसकी हमारे पास फर्स्ट नंबर क्वेश्चन आता है। क्वेश्चन में देखिए कहता है कि van der Waals constant A and B. आपको पता है कि वांडरवाल इक्वेशन हमारे पास P plus A square for 1 mole की बात कर रहा हूं मैं, ये इक्वेशन होती है। इसके अंदर जो A and B होता है इसका सिग्निफिकेंस क्या होता है आपको पता ही है। अगर देखें तो attractive force and bond energy, तो कहा गया है कि अट्रैक्टिव फोर्स तो होता है ए, बट बॉन्ड एनर्जी को रिप्रेजेंट नहीं करता ये। वॉल्यूम एंड रिपल्सिव फोर्स ये भी नहीं करता, हमारा थ्योरेटिकल क्वेश्चन है भैया। शेप एंड रिपल्सिव ये फोर्स नहीं करता, ये करता है attractive force and excluded volume of molecule. That means अपने पास थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, अपने पास question number 4, answer number 4। Okay, next हम बात करते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसमें हमारे पास क्या कहता है, the rate of diffusion of gas are inversely proportional to the square root of the density. आपको पता है कि कहता है कि rate of diffusion, rate of diffusion that means R, rate of diffusion R inversely proportional to, ये अपने पास इक्वेशन आती है। अगर आपको पता है तो अकॉर्डिंग टू, मैं अगर बात करते हैं अकॉर्डिंग According to Graham law, Graham law के अकॉर्डिंग हमारे पास ध्यान में तो क्या होता है कि the rate of diffusion, the rate of diffusion is inversely proportional to root square of density, यानी घनत्व के वर्गमूल के व्युत्क्रमानुपाती होता है। इक्वेशन ग्राहम के अकॉर्डिंग होता है, ये थ्योरेटिकल क्वेश्चन है अपने पास, तो सीधा सीधा ध्यान रखना है कि ग्राहम के अनुसार ये कहा जाता है। राइट डाउन कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहता है कि क्वेश्चन क्या है, the value of universal gas constant R, universal gas constant R depend on, depend on temperature of gas, यानी टेम्परेचर ऑफ गैस पे डिपेंड नहीं करता, वॉल्यूम ऑफ गैस पे डिपेंड नहीं करता, the number of mole पे डिपेंड नहीं करता। ये कहता है the unit of volume, unit of volume, temperature and pressure, आयतन ताप दाब की इकाइयों पर निर्भर करता है। ये भी अपने पास थ्योरेटिकल क्वेश्चन आता है, फोर्थ ऑप्शन अपने पास रहेगा। क्लियर, राइट डाउन कीजिए। Question number four, question number four में एक्सप्लेन है कीजिए कि the volume of, the volume of two two point eight gram of carbon monoxide at 27 degree and 1 ATM, यानी and 0.0821 ATM is, यानी आपको अगर मैं काउंट करें, आपको पता है कि ये पूछ रहा है कि the volume of 2 ग्राम, यानी आपको पूछ रहा है कि आयतन पूछ रहा है आपसे। ये कह रहा है कि सपोज करो अगर मैं कहता हूं आइडल गैस के लिए हम कहते हैं PV is equal to N R T होता है, तो अगर V की बात करें तो V बराबर क्या होगा हमारे पास, N R T upon P। But we know that mole N is equal to क्या होता है, mass upon molar mass, mass upon molar mass होता है। अगर आपको पता है, हम कहते हैं N जो नंबर ऑफ मोल होता है N, वो किसके इक्वल होता है, मास अपॉन मोलर मास। अगर मास इसका W है और मोलर मास कैपिटल M है तो इसकी वैल्यू यहाँ पुट करेंगे तो V is equal to क्या हो जाएगा अपने पास, W R T upon M P के इक्वल होगा। अब देखिए अपने पास क्वेश्चन में W is equal to two point eight gram दे रखा है, ठीक है। आर आपकी बात करें हम, आर अपने पास गैस कांस्टेंट होता है 0.0821 लीटर एटीएम पर मोल पर केल्विन, ये अपने पास पता ही है आर। टी टेम्परेचर ये देख रहा है 27 डिग्री, यानी टी is equal to हमारे पास हो गया 27 डिग्री सेंटीग्रेड प्लस 273, अगर ऐड करते हैं तो हमारे पास 300 केल्विन आता है। तो इस तरह हमारे पास इक्वेशन बन जाती है, अपने पास इक्वेशन है ही है। एम की बात करते हैं, मोलर मास होता है अपने पास। अगर आपको पता है कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है उसके मोलर मास को अगर कैलकुलेट करें हम, कार्बन अपने पास ये कार्बन मोनोक्स, कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन में सी होता है और ओ होता है। कार्बन मोनोऑक्साइड में कार्बन का होता है 12 है और इसका होता है 16, तो टोटल देखिए तो अपने पास होता है 28, यानी कैपिटल एम अपने पास 28। अगर इन सब की वैल्यू यहाँ पुट करें हमारे पास W हो गया 2.8 इंटू are हमारे पास 0.0821 हो गया इंटू, सॉरी वापस देखते हैं इसका, अपने पास PV is equal to NRT होता है, V is equal to NRT upon P, but N is equal to mass upon molar mass होता है, तो V की वैल्यू पुट कर दीजिए यहाँ पे WRT upon MP। अगर यहाँ कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करें तो कार्बन मोनोऑक्साइड का जो वेट है वो अपने को दे रखा है 2.8 ग्राम इंटू are की वैल्यू हमें पता होती है 0.0821 इंटू टेम्परेचर हमको 3000 दे रखा है, यानी 27 डिग्री, ये 27 डिग्री जो अपने पास plus 273 is equal to 300 kelvin हो जाएगा यहाँ। इसके अलावा मोलर मास आपको पता ही है 28 होता ही है, अपने पास प्रेशर दे रखा है 0.0821। अगर मैं इसको सोल्व करूं देखो, तो अगर सोल्व करते हैं तो ये हमारे पास कट हो गया, और अगर इसको सोल्व करें तो ये पॉइंट हटा दीजिए तो नीचे अपने पास आ जाएगा 28 इंटू 300 अपॉन 28 इंटू 10, तो 28 से 28 कट हो गया, 1 से 1 कट गया, तो अपने पास आ गया 30 लीटर। यानी ऑप्शन की अगर बात करें तो अपने पास 30 लीटर, तो 30 लीटर होता है अपने पास, कैलकुलेट कर लीजिए देखिए। यानी कुछ मिला के अपने पास P V equal to N R T से सॉल्यूशन होगा इसका। ओके, राइट डाउन कीजिए।
बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपके पास देखिए, अगर यहां कहें कि the maximum deviation for ideal gas expand from, Adarsh gas के लिए अधिकतम विचलन अपेक्षित कब होता है? आपको पता है कि कोई गैस जो होती है वह गैस, अगर गैस कहते हैं जो भी गैस होगी, अगर वो मैक्सिमम, अगर हम कहेंगे मैक्सिमम डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन होता है, डीपी डीपी, अगर अट्रैक्शन फोर्स है, अगर मैक्सिमम डाई किसी भी गैस के लिए अगर maximum dipole dipole attraction force है तो ए की वैल्यू हमारे पास ग्रेटर होगी, यानी हाई होगी। हाई होगी तो वो इजीली लिक्विडिफाई होगा। इजीली लिक्विडिफाई अगर होता है तो उसके अंदर कहते हैं इजीली लिक्विडिफाई, लिक्विडिफाइड होगा और मैक्सिमम डेविएशन होगा, मैक्सिमम, मैक्सिमम डेविएशन। ये कंसेप्ट होता है, बना लीजिए भैया कंसेप्ट। ये अगर कंडीशन है, अगर इसकी बात करें तो मैक्सिमम डाइपोल डाइपोल मोमेंट के H2 की बात करता हूं, कोई डाइपोल नहीं होता है, मतलब ये कंप्लीट है। N2 में डाइमोलिकुलर नहीं है, इसमें भी कोई डाइपोल, यानी इनके म्यू की बात करें तो तीनों की इसका म्यू होता है वो जीरो होता है अगर इनकी बात करें। जबकि जो NH3 होता है उसकी स्ट्रक्चर ये होती है, ध्यान में तो आपको H, H और H, इसका ये डाइपोल अट्रैक्शन होता है, डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन मिलेगा इसके अंदर। तो इस डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन की जगह अपने पास मैक्सिमम डेविएशन किसमें होगा, फोर्थ ऑप्शन के अंदर। तो अपने पास हो गया question number fifth, fourth option. Okay, write down कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अपना सिक्स नंबर। इसमें देखिए सिक्स नंबर में हम कह रहे हैं कि the order of increase the volume of gas by ten percent, ten percent, ten percent gas by ten of, कहते हैं कि the increase the volume of gas ten percent the pressure of gas should be, यानी गैस का आयतन दस डिग्री दस परसेंटेज बढ़ा दिया जाए। अगर आपको पता है कि हम कहते हैं कि P1 V1 is equal to P2 V2 होता है। ये हम इक्वेशन देखते ही हैं अपने पास। P inverse P क्या होता है, प्रेशर एट कांस्टेंट टेम्परेचर इसके इक्वल होता है। तो PV is equal to क्या होता है अपने पास, कांस्टेंट। तो P1 P, अगर यही इसी बात से P1 की बात करता हूँ तो ये V1 हो गया। इसी तरह मैं कहूँ P2 one upon V two, तो P2 V2 is equal to K, ये दोनों इक्वल होते ही हैं हमारे पास। तो क्या हो जाएगा, यहाँ कैलकुलेट कर सकते हैं हमारे पास। अब ये कह रहा है कि सपोज करो the order of increase volume, gas का आयतन 10 डिग्री, सपोज करो अगर उसका, अगर मैं कहूँ इनिशियल, तो मैं कह, हम यहाँ बात करें कि P1 V1 is equal to P2 V2, इस फॉर्मूले से हम इसको सॉल्व करेंगे। ये कह रहा है कि अगर देखें तो इनिशियल बात करें, initial pressure sorry initial volume जो होगा अपने पास, सॉरी इस इनिशियल वॉल्यूम की बात करें V1, वो सपोज करो अपने पास 1 है। ये कह रहा है कि कोई भी प्रेशर है अपने पास V1 है, वो V1 में रूप में लेते हैं। अगर V2 होता है तो वो कह रहा है कि 10% इंक्रीज हो गया, 10% का that means V, V1 का 10% इंक्रीज हो गया, एक तरह से यही हुआ। V2 is equal to क्या होगा, V1। तो अपने पास अगर देखिए तो इसको मैं सॉल्व करता हूं तो 1/10 हो गया। अगर इसको 10% इंक्रीज करते हैं, कहते हैं गैस का आयतन 20 डिग्री दाब होना चाहिए, यानी दाब क्या बढ़ेगा। अगर इसको कंपैरिजन करें हमारे पास V1 जो होगा वो क्या होगा, 10% इंक्रीज कर रहे हैं। अगर शुरुआत में अगर 100% है तो ये कितना होगा भैया, one one zero percent, one one zero हो गया। 10% का मतलब क्या हो, यानी 100 प्लस क्या हो जाएगा इनिशियल स्टेज के ऊपर। तो अपने पास क्या था, अगर कंटिन्यू का अगर मैं बात करूं तो देखिए, अगर हम बात करें we one, we one की बात करें वो तो हमारे पास we one रहेगा। अगर we to की बात करूंगा तो हमारे पास क्या हो जाएगा, 110 की 10% इंक्रीज कर रहा है तो ये we one के इक्वल हुआ। अगर मैं इसको सोल्व काट सोल्व करता हूं तो V two is equal to क्या हो जाएगा, eleven by ten V one हो गया। अब हमारे पास बात करेंगे P one V one is equal to P two V two से कैलकुलेट करें हम तो हमारे पास पी वन तो पी वन की जगह ही है, we one we one की जगह, पी टू we to की बात करें तो पी टू अपनी जगह ही है ही है, इंटू we to हमारे पास क्या है, eleven by ten, eleven by ten V one के इक्वल है, तो we one से we one cut गया तो हमारे पास बचा P one is equal to P two into eleven upon ten. यहाँ से पी टू पूछा है तो P two is equal to क्या हो जाएगा, ten by eleven P one जो लिखा सकते हैं zero point nine P one, या कह सकता हूँ नाइन्टी परसेंट। भाई इसको क्या लिख सकते हैं, नाइन बाई टेन लिख सकते हैं। अगर देखें तो नाइन्टी लिखूंगा तो क्या होगा, ninety by hundred, ninety percent P two हुआ, तो इन क्या हुआ टेन परसेंट, पहले नाइन्टी परसेंट था, अब क्या हो रहा है यानी नाइन्टी परसेंट पी टू, तो नाइन्टी परसेंट का मतलब क्या हुआ, टेन परसेंट रिड्यूस हो गया ना एक तरह से, यानी दस परसेंट की कमी आ गई, डिक्रीजिंग द टेन परसेंट, यानी टेन परसेंट अगर वॉल्यूम बढ़ा रहे हैं, अगर टेन परसेंट वॉल्यूम इंक्रीज कर रहे हैं तो प्रेशर हमारा क्या, प्रेशर क्या होगा, डिक्रीज हो जाएगा। थ्री, थर्ड ऑप्शन अपने पास क्लियर होता है, कोई डाउट? तो ये अपने पास उतार लीजिए भैया, क्यों आपको पता ही है, वैसे कहते हैं तो बॉयल कहता है P inversely proportional to one upon V, ये जितना इंक्रीज करूंगा वो इतना ही डिक्रीज होगा। सीधा सा का डिक्रीज के ऑप्शन के अकॉर्डिंग आप चेक कर सकते हो, दो ही हो सकते हैं, एक ये और ये इंक्रीज वाले तो वैसे नहीं होंगे अपने पास। तो इस तरह हमारे पास कैलकुलेट की जाती है। क्लियर, राइट डाउन कीजिए भैया। नेक्स्ट देखिए, ये कहता है आपको all respectively high pressure van der Waals equation is reduce, यानी हाई प्रेशर के ऊपर वांडरवाल इक्वेशन रिड्यूस कैसे होती है। अगर आपको पता है कि वांडरवाल इक्वेशन होती है अपने पास P plus A upon V square, अगर इक्वेशन देखिए हमारे पास V minus B is equal to R T, ये इक्वेशन होती है for one mole, for one mole, यानी n is equal to हमारे पास वन हो गया। ये इक्वेशन ये कह रहा है कि हाई प्रेशर, आपको पता है प्रेशर हाई होता है, that means अपने पास जो इक्वेशन होती है वो इक्वेशन के अकॉर्डिंग देखें तो ये जो वैल्यू होती है अपने पास, ये सारी वैल्यू किसके इक्वल हो जाती है, P के इक्वल हो जाती है। क्यों? क्योंकि A upon we square क्या हो जाता है, नेग्लिजिबल हो गया, नेग्लिजिबल हो जाएगा, P is equal to क्या हो जाएगा, V minus B is equal to R T. इसको सोल्व कर लीजिए भैया, P V minus P B is equal to R T. तो हमारे पास P V is equal to क्या हो जाएगा, P V is equal to P B plus R T, या कह सकते हैं इसमें ऑप्शन में देख लिए P V is equal to P B plus R T, ये अपने पास ऑप्शन नहीं है, ये अपने पास ऑप्शन नहीं है, ये है ही नहीं, तो हमारे पास क्या बचा, ये ऑप्शन थर्ड ऑप्शन हो जाएगा अपने पास। तो इस इक्वेशन के अकॉर्डिंग हम कहते हैं कि ए अपॉन वी स्क्वायर क्या हो जाता है, नेग्लेक्ट हो जाता है। ये नेग्लेक्ट होते ही हमारे पास P, P is equal to V minus B R T के इक्वल होता है। तो ये हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन कैलकुलेट कर लीजिए भैया।
नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है बॉयल नियम लागू होता है, यानी Boyle law is applicable. Boyle's law आपको पता है एट कांस्टेंट, बॉयल लॉ क्या होता है, एट कांस्टेंट टेम्परेचर P जो होता है वो inversely inversely proportional to V के होता है। तो कांस्टेंट टेम्परेचर कौन सा होता है प्रोसेस आपको पता ही है आपको, आइसोथर्मली, आइसोथर्मल होता है। आइसोथर्मल यानी समतापी, समतापी। तो भैया समतापी प्रक्रम होता है अपने पास थर्ड ऑप्शन में। तो ये सीधा सा पता है कि कांस्टेंट टेम्परेचर पे होता है, जो आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास आता है, what is the SI unit of viscosity coefficient. Viscosity अपने पास नीटा होता है भैया, नीटा ये अपने पास है नीटा। इस नीटा क्या कर देखिए शांता गुणांक, नीटा का आपको पता ही है, नीटा होता है N newton metre per metre square, यानी newton S upon metre square, ये अब इसकी यूनिट होती है। सेकंड नंबर ऑप्शन रहेगा अपने पास नीटा का, वो आपको चेक करना है भैया। ओके, ये डायरेक्ट याद रखने की यूनिट है भैया। नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास आता है टेन नंबर। टेन नंबर की अगर बात करें, देखिए what is the density of SO2 gas at 27 to ATM pressure. इसका मास दे रखा है, आर की वैल्यू आपको दे रखी है। अगर आपको पता है कि PV is equal to nRT होता है, तो what is the density, तो डेंसिटी में निकालने के लिए PV is equal mass upon molar mass होता है। आरटी आपको पता ही है, एन का, एन की वैल्यू पुट करें हम यहाँ, या P is equal to, अगर इसको इधर लेके आ जाइए तो W upon V R T upon M लिख सकता हूं इसको। मास अपॉन वॉल्यूम आपको पता ही है डेंसिटी होता है, तो D is equal to R T upon M होता है। तो हमारे पास फॉर्मूला D का क्या हो जाएगा भैया, P M upon R T, ये इक्वेशन बनती है। अगर मैं यहाँ कैलकुलेट करें तो अगर प्रेशर की बात करें हैं तो अपने पास प्रेशर अपने पास दे रखा है टू एटीएम, into M, M होता है अपने पास मोलर मास, जो आपको पता है SO2 का कितना होता है, SO2 में सल्फर होता है 32 और 32 हो जाएगा, टोटल 64 होता है, तो मोलर मास 64। आर की वैल्यू हमको दे रखा है 0.0821 इंटू, इसके अलावा अपने पास टी टेम्परेचर 27 मतलब 300 केल्विन। अगर इसको डेंसिटी की अगर बात करें हम तो इसको कट कर दीजिए अपने पास, तो कट करोगे तो कितना आएगा भैया, ये 2 से 150, 64, 150 आ गया ये, तो 0.0821 इंटू 150। इसको अगर मैं इसको सोल्व करें अपने पास अप्रोक्स अप्रोक्स 6.89 के आसपास आएगा, 6.89 ग्राम पर लीटर आएगा। इसको सॉल्व करें अपने पास, सॉरी अगर सॉल्व करेंगे तो अपने पास ये नहीं, अपने पास आएगा लगभग लगभग two five point one nine gram per litre, second option आएगा अपने पास। यानी इसको कैलकुलेशन सोल्व करनी है अपने को भैया, डी is equal to, ये क्लियर होता है, क्लियर। तो ये अपने पास क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 11, 11 की अगर देखें, 11 में कहता है कि ये कह रहा है कि 10 डिग्री टेम्परेचर, 10 डिग्री से 1 एटीएम प्रेशर है, 100 सीसी स्थान घेरता है, यदि 1/2 गुणा बढ़ा दिया जाए और ताप 1.5 यानी दाब तो वन एंड हाफ को ये क्या कर रहा है, इंक्रीज कर रहा है और टेम्परेचर को भी इंक्रीज कर रहा है। तो देखिए अगर हम बात करें कि इनिशियल, इनिशियल टेम्परेचर की अगर बात करें तो वो हमारे पास होता है टी वन, जो अपने पास है 0 डिग्री सेंटीग्रेड, या कह सकता हूं 273 केल्विन। और इनिशियल, इनिशियल प्रेशर की बात करें हम, अगर इनिशियल प्रेशर होता है अपना 1 एटीएम, जो दे रखा है ये रहा 1 एटीएम, यानी 80 और 1 एटीएम। अगर मैं कहूं फाइनल टेम्परेचर क्या होगा भैया, फाइनल टेम्परेचर, फाइनल टेम्परेचर में ये कह रहा है कि वन बाई थ्री गुना बढ़ा दिया जाए, यानी इंक्रीज करते हैं, कहते हैं इंक्रीज बाई one by three, one by three को अगर इंक्रीज कर दें इसको तो हमारे पास वन प्लस वन बाई थ्री यही तो होगा, अगर इसमें प्लस 273 कैल पॉइंट वन फाइव केल्विन अगर ऐड कर दे तो हमारे पास लगभग 364.2 केल्विन आएगा। 362 पॉइंट ये अपने पास इन, गुणा इंक्रीज करा, सॉरी इंक्रीज कर रहा है अपने पास, अगर ध्यान में मल्टीप्लाई में आ जाएगा 273 से मल्टीप्लाई। फिर आता है फाइनल प्रेशर। फाइनल प्रेशर ये कह रहा है कि इनिशियल प्रेशर 1 एटीएम है तो 1 प्लस वन बाई टू इंक्रीज कर रहा है वन बाई टू, तो ये अपने पास हो जाएगा 1.5 एटीएम। ये अपने पास इक्वेशन बन गई। ये अगर देखें तो T1 हमारे पास हो गया, देखिए T1 273 kelvin, T2 जो है वो इंक्रीज होके 364.2 केल्विन हो गया। P1 हमारे पास 1 एटीएम था, बट P2 जो होगा वो हमारे पास 1.5 एटीएम हो गया। ये अपने पास इक्वेशन क्लियर। अब देखिए राइट डाउन कीजिए। अब इसको मैं कैलकुलेट करें तो आपको एक फॉर्मूला आता है P1 V1 upon T1 is equal to P2 V2 upon T2। यहां से हमको इसका कैलकुलेट करना है। देखिए अब ये पूछ रहा है कि भैया इसका आयतन ज्ञात करना है, यानी अगर गैस पर V1 इसका 100 सीसी दे रखा है, साथ के साथ इसको कैलकुलेट कर लीजिए। यहां मैं इसको यहां कैलकुलेट कर रहा हूं तो हमारे पास हो गया P1 V1 upon T1 is equal to P2 V2 upon T2। P1 हमारे पास आपको पता ही कि 1 एटीएम है, 1 एटीएम, V1 अपने पास 100 सीसी है अपॉन T1 temperature अपन को 273.15 केल्विन होता ही है। P2 अपने पास 1.5 एटीएम हो गया, V2 हमको कैलकुलेट करना ही है और T2 हमारे पास 364.2 केल्विन। यहाँ से अगर V2 calculate करें हमारे पास तो V2 approx यहाँ से क्रॉस करके अगर कंटिन्यू करें तो 89.9 सीसी आएगा अपने पास, यानी ऑप्शन नंबर सेकंड ये फॉर्मूला है। यानी ये बस जैसे कह रहा है वैसे कर दीजिए। अगर जीरो डिग्री पे ये कह रहा है कि जीरो डिग्री पे टेम्परेचर है तो उसका टेम्परेचर वन थ्री परसेंट गुना नहीं, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से one by three times increase कर रहा है, और वन एटीएम है, उस वन एटीएम से यह है वन बाई टू टाइम्स इंक्रीज कर रहा है।
बस यही तो करा है, इसको चेक कर लीजिए भैया, यही तो कहना चाह रहा है क्वेश्चन में। तो आपको V1 अगर उसका 100 सीसी है तो भैया V2 क्या होगा, यही तो क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है। इस क्वेश्चन के हिसाब से हमने कैलकुलेट कर लिया क्वेश्चन नंबर 2। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 12 है। इस 12 क्वेश्चन में हमारे पास क्या कर रहा है, तब 50 केल्विन पर H2 का वर्ग माध्य मूल वेग, वर्ग माध्य मूल वेग 800 केल्विन पर O2 के वर्ग माध्य मूल वेग के बीच का अनुपात पूछ रहा है भैया, यानी रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी क्या होती है। अगर मैं सिंपल सी अगर बात करें रूट मीन स्क्वायर म्यू, अगर, अ, रूट मीन स्क्वायर यू की बात करें हम, यू एच टू की बात करूं मैं और यू ओ टू की बात करें, यही तो पूछा, दोनों का रेशियो पूछ रहा है हमसे। वो अपने पास आपको पता ही है क्या होता है, root T H two upon M H two into M O two upon T O two. एक फॉर्मूला होता है, ध्यान रखना, टेम्परेचर एंड वॉल्यूम, वर्ग माध्य मूल वेग का, जिसमें आपको कैलकुलेट करना है। तो अपने पास इक्वेशन हो जाएगी, ये करा है कि टी एच टू आपको पता ही है 50 है, ये 50 केल्विन अपॉन एच टू का जो रेशियो होता है वो 2 होता ही है, इंटू इसका जो मास होता है ओ टू का वो 32 है, और टेम्परेचर इसका दे रखा है 800 केल्विन पे। अगर मैं इनको सबको सॉल्व करें तो लगभग लगभग हमारे पास 1 आएगा। इसको सॉल्व कर लीजिए भैया, लगभग 1 आएगा। इक्वेशन नंबर, इक्वेशन नंबर थर्ड, यानी अपने पास आंसर आ जाता है 1। अगर इसको सॉल्व करते हैं तो देख लीजिए, अगर फिर 1, अ, इसका हो जाएगा 16, 16, 16 हो जाएगा, इसको लगभग 1 से 1 क्रॉस कर गया, 5 इंटू 16 अपॉन 80, ये रूट, इसको अगर सोल्व करें हमारे पास 16 5 और 5 से 5 कटा तो रूट का 1 ही आया, और रूट 1 का 1 वैल्यू क्या होती है आपको पता ही है, root 1 is equal to क्या होता है 1। क्वेश्चन नंबर 12 के अंदर आंसर आता है अपने पास 1, यानी option number third. Write down कीजिए।
फिर आता है अपने पास क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, निम्न में से कौन सा गलत कथन है? Which one one the following is false. False equation दिया था, यानी ये कहता है कि the cell fluid are example of sol. गलत कथन पूछा है, आपको पता ही है कोशा, कोशिका द्रव जो होता है वो सोल होता ही है, आपको पता ही है उसके अंदर। दूसरा butter example of the gel. Gel क्या होता है, देखिए बटर में क्या होता है बेसिकली आपके पास सॉलिड लिक्विड इन सॉलिड होता है, वो जेल होता है, ये liquid in solid. Hair cream एक इमल्सन जिसमें बहुत पार्ट are, आपको पता है ये लिक्विड होता है, इमल्सन का मतलब पार्ट, वो भी सही है, ये भी सही है। तो हमारा चीज है इमल्सन, इमल्सन चीज नहीं होता, ध्यान रखना। तो अपने पास क्वेश्चन नंबर में ऑप्शन फोर्थ, चीज एक इमल्सन नहीं होता। चीज में क्या होता है आपको देखा ही होगा, अगर देखे तो हेयर क्रीम इमल्सन, तो अपने पास ऑप्शन नंबर 4। थ्योरेटिकल क्वेश्चन है, चेक कर लीजिए भैया। क्वेश्चन नंबर 4 ये कहता है, क्वेश्चन नंबर 14 कि वांडरवाल इक्वेशन है वो आदर्श गैस समीकरण होती है। Van der Waals gas equation reduce self to gas equation. आपको पता है कि van der Waals equation P is equal to A upon V square V minus N B, यानी एन स्क्वायर होता है यहाँ पे, is equal to N R T होता है। अगर आपको पता है कि हम कह रहे हैं कि लो प्रेशर, अगर मैं कहूं लो प्रेशर है, low pressure and high volume, हाँ सॉरी हाई टेम्परेचर, इन दोनों कंडीशन पे आपको पता ही है बी एंड ए दोनों हो जाएगा नेगलेक्ट, नेगलेक्ट हो जाएंगे, नगण्य हो जाते हैं, ध्यान में तो आपको नगण्य हो जाएंगे कब, low pressure and high टेम-, हाई टेम्परेचर पर। हाई टेम्परेचर पे क्या होगा बेसिकली अगर देखें तो अपने पास low pressure and high temperature, option number third, क्योंकि अगर हाई प्रेशर कर दूं, हाई प्रेशर कर दिया तो ये तो पी वॉल्यू करेगा ही नहीं, आपको पता ही है। लो प्रेशर के ऊपर क्या होता है, low pressure and high temperature पर A and B are negligible हो जाता है, तो ए और ये नेग्लिजिबल हो गया और ये नेग्लिजिबल हो गया, तो इससे तो आ गया पी और इससे आएगा वी, जो दो इक्वल होते हैं एन आर टी के। तो ये अपने पास P V equal to N R T होता है, वो गैस आइडियल गैस इक्वेशन के लिए होता ही है। तो ये अपने पास 14 नंबर का क्वेश्चन।
Next question 15, 15 question क्या कहता है? इंटरमोलिकुलर फोर्स जितना ज्यादा होगा आइडियल सॉल्यूशन बनेगा उतना ही आइडियल सॉल्यूशन, आइडियल सॉल्यूशन कहता है the force, force of, force between, force between the molecule, force molecule and repulsive force, repulsive force dominant, dominates over attraction, attraction force. आपको पता है कि Z की, अगर Z is equal to 1 होता है तो हम कहते हैं नो अट्रैक्शन, नो अट्रैक्शन होता है, तो हम कहेंगे Z is greater than 1। अब Z is equal to greater than 1 कब होगा भैया जी? PV is equal to N R T होता है, यानी PV upon RT जो अपने पास लेस देन 1 होगा। तो ये ऑप्शन अपने पास किसमें आ रहा है वो चेक कर लीजिए भैया। तो ऑप्शन नंबर अगर मैं कैलकुलेट करें तो Z is greater than, Z is, या सीधा सा निकाल लेंगे अपने पास परमा एटम एंड, यानी ये वैल्यू आनी चाहिए अपने पास Z is greater than 1। तो किसमें कंडीशन होगा भैया? Question number 15, PV is equal to NRG greater than 1, less than 1, परिमित आकार से अपन को इसको कैलकुलेट करना है। तो अपने पास क्वेश्चन ऑप्शन नंबर 1, आणविक आकर्षण के कारण ही तो होता है between atom and PV is equal to greater molecular attraction, क्योंकि अट्रैक्शन नहीं होगा अट्रैक्शन फोर्स पे। ये कहता है कि atom molecular interaction between the atom in greater, ये होगा नहीं, फाइनाइट साइज के बारे में बात है ही नहीं अपने पास यहाँ पे। तो अपने पास option number 1, first option question number 15।
क्वेश्चन नंबर 16 अगर देखें तो कह रहा है फॉलोइंग ग्राफ is insulated क्या दिखाता है? आपको पता ही है कि V and temperature, volume directly proportional to temperature के होता है। ये कौन कहता है भैया? Charles law. अब ये तो नहीं कि अगर मैं यहां से इसका ग्राफ ऐसे बना सकते हैं, ऐसे तो क्यों नहीं बना सकते, क्योंकि जब T, T time zero temperature अगर जीरो होता है तो वॉल्यूम कुछ ना कुछ तो रहेगा ही। तो हमारा ग्राफ कैसे बनता है इस टाइप का, यानी चार्ल्स तो रहेगा ही, चार्ल्स का लो होता है ये, यानी ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। देखिए यहाँ ये ग्राफ ऐसा नहीं होगा क्योंकि वॉल्यूम जब इनिशियल कुछ ना कुछ स्टार्ट करते हैं तो वॉल्यूम कुछ ना कुछ तो रहेगा ही, that means volume हमारा यहाँ से स्टार्ट होता है। तो ये ग्राफ रिप्रेजेंट किसको कर रहा है भैया? चार्ल्स लॉ को। डायरेक्ट थ्योरेटिकल क्वेश्चंस है, इसकी देख सकते हैं। नेक्स्ट आता है अपना 17 क्वेश्चन। 17 क्वेश्चन की अगर बात करें तो ये कहता है the hydrogen diffuse time faster gas A than molar mass of A, यानी 6 गुना, अगर इसको 6 टाइम इसको फास्टर कर रहा है तो देखिए क्या होगा। तो अगर मैं कहूं आर एच टू बटे आर ए, ये हमारे पास अगर देखें ना इनका कंपैरिजन करें हैं तो root M A upon M H two लिख सकता हूं। तो अगर सपोज करो एच टू का कह रहा है कि hydrogen diffuse 6 time faster than A, यानी 6 टाइम फास्टर है इस, अगर ए का आर की अगर ए है, आर ए अगर 1 है तो हाइड्रोजन कितना हो जाएगा 6 टाइम। और अगर रूट की बात करें तो एम ए ए है, उसका हमको कैलकुलेट करना ही है, M A upon H two का आपको पता है मोलर मास 2 होता है। अगर मैं इधर से अगर इसको कैलकुलेट करें, रूट का हटाते हैं तो आगे स्क्वायर लगता है, आपको पता ही है, square M A by two, square करूंगा तो 36 is equal to M A upon two और M A is equal to 36 into two जो होता है 72 के इक्वल। तो ए का क्या हो जाएगा 72, तो 72 ऑप्शन नंबर 1, 72 ऑप्शन नंबर 1। इस फॉर्मूले के अपन के अकॉर्डिंग अपन को आर एम एस निकालना का है। इसका रेट ऑफ डिफ्यूजन होता ही है जो मोलर मास के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता ही है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है अगर ध्यान में तो R inversely proportional to root of M जो हम कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 60 कहता है 17 की अगर बात करें हम तो कहता है गंदे पानी का इसके अंदर आवश्यक अधिकतम मात्रा, the maximum amount of coagulation. Coagulation में हार्डली सोल्जर रूल्स था अपने पास, हार्डली सुलझे, जिसके अंदर मैक्सिमम चार्ज जितना होगा वो उतना ही ज्यादा कोगुलेट करेगा। तो अगर चार्ज की बात करें तो इसमें पोटेशियम पॉजिटिव चार्ज की बात करें, ये पोटेशियम प्लस वन है, इसमें प्लस वन माइनस वन होता है, इसमें प्लस वन है, जबकि इसमें मेटल क्या है थ्री प्लस वन में, ऑप्शन नंबर वन। तो हार्डली सुलझे में कहता है तो मैक्सिमम आयन जिसमें जितना चार्ज होगा वो उतना ही ज्यादा अपने पास क्या होगा, कोगुलेशन होता है। जो आपको ध्यान में रखना है, कोगुलेशन पावर क्या होता है, जितना ज्यादा अगर हो, जितना ज्यादा इसके अंदर अपने पास क्या होगा चार्ज, उसका कोगुलेशन उतना ही हाई होता है। ये क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 19 देखिए, अगर मैं बात करता हूं, अगर फ्रेंडलिच आइसोथर्म बात कर रहा हूं सॉल्यूशन के लिए, यहां अगर गैसेज होता है तो अगर आपको पता है कि फ्रेंडलिच आइसोथर्म क्या होती है भैया, x by m is equal to K P की पावर वन अपॉन एन। ये प्रेशर के रेस्पेक्ट में तब लेते हैं जब गैसेस की बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं सॉल्यूशन। तो लैंग्यूमोर इसमें आया था अगर ध्यान में तो आपको, तो लैंग्यूमोर आइसोथर्म एक ही थी वैसे तो देखिए तो फ्रेंडलिच, तो मैं कह सकता हूँ सी की पावर वन अपॉन एन कर सकता हूँ। अगर दोनों तरफ अगर लॉग लेता हूं तो log x upon m is equal to log K C की power one upon N. Multiple में है तो मैं इसको लिख सकता हूं log x upon m is equal to log K plus into में है तो one by N log C. ये लीजिए भैया, ये अपने पास आ गया। तो किसमें आ रहा है भैया, log x upon m, question number first. तो अपने पास ये ध्यान रखना कंडीशन, ये सी किसी के माइंड में आता है कि भैया यहाँ पी भी तो हो सकता है, हाँ हो सकता है, क्यों नहीं प्रॉब्लम हो सकती, क्योंकि पी हमारे पास क्या था, गैसियस मॉलिक्यूल के लिए था, बट यहाँ बात कर रहा हूं मैं सॉल्यूशन की, तो सॉल्यूशन का दे रखा है आपको, तो सॉल्यूशन के लिए ध्यान रखना कंसंट्रेशन ली जाती है, तो लैंग्यूमूर ने बताया था ये। तो अपने पास option number one, question number nineteen. Question number twenty, twenty में अगर देखें, ये कह रहा है कि आपको पता है कि PV is equal to N R T होता है, तो अपने पास V is equal to क्या हो जाएगा भैया, R T upon P। अगर N is equal to one है, फोर वन मोल के लिए अगर कैलकुलेट करें हम इसको, तो देखिए अगर इनको हम मैक्सिमम निकालना है हमको, एनटीपी की अगर बात करता हूं V, अब इस फॉर्मूले से मैं कैलकुलेट कर रहा हूं, देखो V is equal to R अगर देखें तो अपने पास देखा होगा zero point zero eight two one होता है।
इंटू टी टेम्परेचर है। तो अगर एनटीपी की अगर बात करें हम, एनटीपी 273 पे होता ही है, आपको पता ही है, 273 अपॉन वन। अगर मैं इसको सोल्व करता हूं तो लगभग 22.4 एंड 22.4 लीटर आता है। ये अपने ऑप्शन फर्स्ट का। सेकंड ऑप्शन की बात करूं तो V is equal to zero degree और टू एटीएम है, तो वही बात है, R की value zero point zero eight two one into zero degree की बात कर रहा है तो आपको पता ही है कितना होगा, जीरो डिग्री मतलब, अ, 273 केल्विन हो गया, ये 273 अपॉन प्रेशर 2 हो गया तो 11.2 लीटर हो गया। ऑप्शन नंबर 3 के लिए अगर मैं कैलकुलेट करूं zero point zero eight two one into three है 127, 127 लगभग हो गया 400, 400 केल्विन टेम्परेचर और 1 एटीएम। अगर इसको सोल्व करता हूं तो लगभग 32.8 लीटर आएगा। और ऑप्शन नंबर 4 तो V is equal to zero point zero eight two one into दो सौ तिहत्तर डिग्री सेंटीग्रेड दे रहा है, आपको पता ही है, तो 273 डिग्री में लूंगा तो लगभग आपके पास आ जाएगा, अ, 273, यानी आपके पास लगभग 127 पे तो ये हो गया, ये आ जाएगा 54 केल्विन या टेम्परेचर रख दीजिए, लगभग 540 हो गया, यानी 273 आपको है ही है, और 273 इसमें ऐड करना है तो सिक्स फाइव फोर्टी सिक्स हो गया, 546 बाई टेम्परेचर 2 है। अगर मैं इसको लगभग सोल्व करता हूं तो 22.4 आएगा। ये अपने पास कुछ डाटा है, तो इसमें कह रहा है कि the temperature volume अधिकतम मोलर आयतन कितना होगा, मैक्सिमम मोलर, मैक्सिमम क्या होगा इसके अंदर, मैक्सिमम वॉल्यूम किसमें होगा आपको देख लीजिए, option number third, option number कहां गया थर्ड, इसके ऊपर, तो जिसपे इस, इस तरह हम इसको कैलकुलेट करके मैक्सिमम वॉल्यूम को कैलकुलेट कर सकते हैं। राइट डाउन कीजिए। फिर आता है अपने पास क्वेश्चन नंबर 21। 21 में कहता है the what is the pressure of 2 mole N H three when the volume of 5 litre the van der Waals equation A और इतना आपको वैल्यू दे रखा है। वांडरवाल समीकरण के लिए अमोनिया के लिए दे रखा है आपको। अगर देखें तो अगर मैं काउंट करता हूं तो अपने पास एक इक्वेशन थी P plus A N square upon V square V minus N B is equal to N R T. ये इक्वेशन थी वांडरवाल इक्वेशन। इसमें देखिए प्रेशर की बात करें, हमारे पास प्रेशर कैलकुलेट करना है। अगर ए की वैल्यू देखिए 1.7 थी, ये रहा दे रखा आप लोगों को क्वेश्चन में, ये रही।
ए की वैल्यू दे रखा है, नंबर ऑफ मोल दे रखा है टू, टू का स्क्वायर करना है हमको, टू का square upon V square volume अपने को दे रखा है फाइव का स्क्वायर करना है, ये इक्वेशन नंबर वन। फिर वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम अपने को फाइव है ही है, माइनस एन टू मोल दे रखा है into zero point three seven one one value दे रखी है, is equal to N की वैल्यू हमको हमारे पास क्या है टू, are की वैल्यू हमारे पास zero point zero eight two one है ये, और टेम्परेचर अपने को दे रखा है ट्वेंटी सेवन, यानी लगभग हो जाएगा थ्री हंड्रेड केल्विन। अगर मैं इस पे सॉल्व करके अगर P का वैल्यू निकालता हूं तो P लगभग आएगा जीरो पॉइंट नाइन एटीएम। कैलकुलेशन करेंगे जीरो पॉइंट नाइन नाइन आता है, लगभग नाइन टू आता है, तो नाइन फाइव के इक्वल इसका प्रेशर होता है। यानी क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का अपने पास आंसर क्या हो गया टू। फिर आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू। ट्वेंटी two की अगर बात करें हमारे पास तो देखिए mole of O two, mole of O two, mole of O two को वन ग्राम दे रखा है, तो मोल क्या होता है मास अपॉन मोलर मास, तो क्या लिखेंगे वन अपॉन थर्टी टू मोल हो गए, इसके अंदर हो गए अपने पास। आपको पता है काइनेटिक एनर्जी, ये काइनेटिक एनर्जी पूछ रहा है कि the what is the kinetic energy पूछ रहा है, तो काइनेटिक एनर्जी क्या होती है three by two R T, N R T के इक्वल होता है, तो kinetic energy is equal to three by two into mole अपने पास है one by thirty two into R की वैल्यू हमें पता है eight two one into temperature forty seven degree centigrade दे रखा है, फोर्टी सेवन का मतलब थ्री ट्वेंटी, थ्री ट्वेंटी ये अपने पास हो गया। अगर काइनेटिक एनर्जी इसको सोल्व कर लीजिए भैया, ये लगभग लगभग एक सौ साठ लगभग one twenty two point one sixty two हो गया ना, मतलब इसका यहाँ से वन सिक्सटी थर्टी टू को मल्टीप्लाई कीजिए भैया, लगभग टू जीरो सोल्व कर लीजिए इसकी, सॉरी इसको सोल्व कर लेने के बाद में अपने पास जो इक्वेशन आती है वो one point two four into ten to power two joule के इक्वल होता है, यानी ऑप्शन नंबर वन। तो इसको सोल्व करने के बाद में वो इक्वेशन है थर्टी टू है, थर्टी टू को मतलब दस आएगा, टेन आएगा, ये कट गया हमारे पास, टेन आ गया। फिर इसको मल्टीप्लाई कीजिए भैया, टू है, टू को फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगा, इस तरह हमारे पास इसको कैलकुलेट कर लिया जाता है। तो ये अपने पास क्वेश्चन नंबर थर्टी टू। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री कहता है एज्यूम, एज्यूम करवा रहा है अपने से कि the CO two van der Waals equation calculate the boil temperature given, आपको ए और बी की वैल्यू दे रखा है। तो अगर आपको पता है बॉयल टेम्परेचर होता है TB is equal to A upon K B के इक्वल होता है, तो आपको पता है ए की वैल्यू ये रही अपने पास, 3.59 दे रखा है लीटर स्क्वायर अपॉन के की वैल्यू आपको पता ही है, के सॉरी आर, आर है, के नहीं है ये भैया, आर, आर भी होता है। आर की वैल्यू हमको पता ही है eight point zero point eight two one होता ही है। वी की वैल्यू हमको दे रखा है zero point zero four two seven. अगर लगभग इसको सोल्व करते हैं अपने तो वन टू फोर केल्विन आता है अपने पास टीबी। कहीं कहीं शॉर्ट में इसको शॉर्ट में भी लिखा है, ध्यान रखना टीबी, तो अपने पास option number one, option number one आता है। तो ये टीबी का फॉर्मूला है भैया, इस टीबी से फॉर्मूले से आपको कैलकुलेट करना है। ये क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 24 देखिए, ये कह रहा है कि which one following of the characteristic is associate with the adsorption. आपको पता है डेल्टा जी जो होता है वो होता है delta H minus T del S होता है, ये इक्वेशन होता है। तो इसके लिए डेल्टा जी यानी एब्जॉर्प्शन में डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव होती है भाई, ये कंफर्म है। एड्जॉर्प्शन आइसोथर्म है, मॉलिक्यूल क्या होता है, एसोसिएट होते हैं, क्या होता है, उनकी वैल्यू रिलीज होती है, यानी डेल्टा जी का वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव आती है। ये नेगेटिव तब आता है जब डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव हो और ये भी, ये वैल्यू जो अपने पास है डेल्टा एच की वैल्यू नेगेटिव जाएगी, ये नेगेटिव साथ साथ डेल्टा एस की वैल्यू नेगेटिव, अगर ये नेगेटिव होगा तो ही हमारे पास डेल्टा जी भी अपने पास नेगेटिव है। तो देखिए डेल्टा जी एंड ऋणात्मक है, परंतु ये अगर बढ़ेगा, ये इंक्रीज होगा तो नेगेटिव पार्ट इंक्रीज होगा, नेगेटिव नेगेटिव मिलकर पॉजिटिव हो जाएगा, तो ये इक्वेशन होगा नहीं ऑप्शन नंबर 4, यानी delta H G H all are negative. अगर नेगेटिव है तो हमेशा एडजॉर्प्शन आइसोथर्म होती है। इस इक्वेशन से आपको चेक करना है कि एडजॉर्प्शन में हमेशा ध्यान रखना डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव होती है। क्वेश्चन नंबर 25, 25 में कहता था maximum surface area can easily liquidify. अगर जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा इजीली लिक्विडिफाई होगा। Surface area N two C L two O two का कम है, इसका सरफेस एरिया ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं maximum surface area, maximum surface area और मैक्सिमम एडजॉर्प्शन इजीली लिक्विडिफाई होगा, और इजीली लिक्विडिफाई होगा तो हम कहेंगे मैक्सिमम एडजॉर्प्शन होगा। सरफेस एरिया जितना ज्यादा मैक्सिमम एडजॉर्प्शन होगा, यानी लिक्विडिफाई इजीली होगा, तो CO2 option number 2।
क्वेश्चन नंबर 26 कहता है which does not show Tyndall effect. आपको पता है टिंडल इफेक्ट शो करता है, colloidal solution Tyndall effect show करते हैं। इसमें देखो पायस है, कोलाइडल है, रक्त कोलाइडल है, दुग्ध क्या होता है अपने पास कोलाइडल, तो तीनों अपने पास क्या होते हैं, कोलाइडल होते हैं। एक शुगर होता है जो ट्रू सॉल्यूशन होता है, तो ये टिंडल इफेक्ट शो नहीं करता क्योंकि इसकी पार्टिकल साइज बहुत ही स्मॉल होती है। ट्रू सॉल्यूशन की पार्टिकल साइज बहुत ही लेस देन वन नैनोमीटर होती है, आपको पता ही है, वन टू वन थाउजेंड नैनोमीटर इसकी इनके पार्टिकल साइज होती है, जो Tyndall effect sugar solution Tyndall effect show नहीं करता। क्वेश्चन नंबर 27 कहता है, आपको पता है the in contact process the manufacturing of H two O catalytic क्या उपयोग उत्प्रेरक कौन सा यूज करते हैं, आपको पता है वेनेडियम पेंटाऑक्साइड यूज करते ही हैं। अगर ध्यान में तो आपको S O two plus half O two is equal to V two O five होता है, उसमें हम कहते हैं एस ओ थ्री बनता है जो आगे जाके एच टू एस ओ फोर बनाता है। तो यहाँ वेनेडियम पेंटाऑक्साइड एज ए उत्प्रेरक यानी कैटलिस्ट में इसको यूज करते हैं, ऑप्शन नंबर ये। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, 28 की अगर देखें तो ये कह रहा है समान ताप और दाब पर चारकोल के द्रव्यमान और निम्न गैस का अधिशोषण का सही क्रम है, यानी इसका आपको adsorption of following gas in same mass and charcoal and same temperature and pressure. अगर इनकी प्रेशर की बात करें हमारे पास तो देखिए कहा गया the temperature at which liquid, the temperature temperature at which temperature at which gas a liquid gas a liquid is critical temperature, so lesser critical temperature, lesser adsorption, lesser adsorption. तो हमारे पास सरफेस एरिया सबसे ज्यादा इसका होता ही है, अगर देखिए तो सेकंड ऑप्शन हो गया। तो मैक्सिमम एड्जॉर्प्शन किसका होगा, एस ओ टू का, फिर सी एच फोर का, फिर एच टू का। तो ये इसका रीजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन 29 कहता है जियोलाइट आर शेप और सेलेक्टिव स्ट्रक्चर। आपको पता है जियोलाइट में क्या होता है, छोटे छोटे पोर होते हैं, यानी मधुमक्खी के छत्ते के समान संरचना होती है, इसलिए इसको चयनात्मक भी कहा जाता है। अगर ध्यान में तो आपको चयनात्मक सेलेक्टिव कैटलिस्ट होता है, इसके अंदर छोटे छोटे पोर्स होते हैं, जैसे निकल हाइड्रोजन गैस होती है वो निकल की पोर्स में चली जाती है, वैसे जियोलाइट का आकार चयनात्मक संरचना होती है, यानी zeolite is shape selective structure होती है, किसके कारण, मधु के छत्ते, मधुमक्खी के छत्ते के समान होती है।
क्वेश्चन नंबर 30 आपको पता ही है कोलाइडल सॉल्यूशन होता है, थ्री टाइप्स के होते हैं solution, true solution, colloidal solution और सस्पेंशन। अगर कोलाइडल सॉल्यूशन की बात करें तो उनकी साइज क्या होती है, one two one thousand N M, ये अपने पास साइज होती है जो याद रखना ही है। वन से टू सॉल्यूशन होता है और वन थाउजेंड से सस्पेंशन, इसके बिटवीन the इसके होती है। वन से अगर वन से इधर जाएंगे तो ट्रू चला जाएगा और उधर चला जाएंगे तो सस्पेंशन होता है, ये पता ही है आपको। तो option number third. Question number 31 आपको पता ही है, 31 हेयर क्रीम, हेयर क्रीम होती है बहुत आर। अगर हेयर क्रीम देखो तो हेयर क्रीम के अंदर बेसिकली इमल्सन टाइप्स का होता है hair cream. Question number 31 कहते हैं both system, both system are liquid, दोनों लिक्विड होते हैं तो मतलब emulsion, option number second emulsion होता है। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में भी आया था इमल्सन होता है जेल, हेयर जेल, तो ये आंसर आपको पता ही है। क्वेश्चन नंबर 32, 32 के अंदर देखिए आपको एक रिलेशन अगर पता हो आपको तो 32 के अंदर कोगुलेशन पावर जो होता है वो डायरेक्टली इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है प्रोटेक्टिव पावर। कोगुलेशन वैल्यू जिसकी जितनी ज्यादा होगा उसका प्रोटेक्टिव पावर उतना ही कम होगा। ज्यादा वैल्यू किसका है भैया, NaCl का। तो अगर इसका अगर कंपैरिजन करें हम तो अपने पास तो देखिए ये सबसे कम है, मैग्नीशियम का सबसे कम हो गया, यानी ये अपन को दे रखा है विद्युत अपघटन की रक्षण शक्ति प्रोटेक्टिव पावर देखना है तो प्रोटेक्टिव पावर ये कंसेप्ट लगाना, कोगुलेशन प्रोटेक्टिव पावर जितना ज्यादा होगा उसकी कोगुलेशन पावर उतना ही कम होगा। अगर देखिए तो सबसे कम किसका होगा, थर्ड का, फिर फर्स्ट का, और सबसे ज्यादा किसका होगा। अगर कैलकुलेट करें हम तो ऑप्शन क्या होगा, अगर देखें तो हमारे पास ये कंसेप्ट लगाना है तो हमारे पास कंसेप्ट क्या होगा, इसमें थर्ड में सबसे इसमें है कम बट नहीं है इसका आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। थर्ड है तो सबसे कम है तो उसका कोगुलेशन भाई प्रोटेक्टिव पावर क्या होगा, ज्यादा होगा, तो अपने पास ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कोगुलेशन ज्यादा पूछा है, ऑर्डर पूछा है तो प्रोटेक्टिंग पावर क्या हो जाएगा, कोगुलेशन पावर कम, प्रोटेक्टिव पावर ज्यादा, तो अपने पास ऑप्शन नंबर थर्ड। इसमें ये ऑप्शन गलत, तो ये गलत हो गया, ये गलत हो गया, थर्ड ऑप्शन हो गया हमारे पास। तो ये लगाना है coagulation power is inversely proportional protective power.
क्वेश्चन नंबर 33 कहता है compressibility factor Z real gas is high pressure. High pressure की अगर बात करें, आपको पता है P plus A upon V square होता है, V minus B होता है बरा is equal to R T के इक्वल होता है। अगर मैं कहूं compressible gas real high pressure, high pressure, high pressure पे आपको पता है ए अपॉन we square क्या हो जाता है, नगण्य हो जाता है, नेग्लिजिबल हो जाता है, नेग्लिजिबल हो जाएगा। ये नेग्लिजिबल हो गया तो P is equal to V minus B is equal to R T के इक्वल होगा, तो P V minus P B is equal to R T हो गया। अच्छा, इक्वेशन को अगर मैं आर टी से डिवाइड करता हूं मैं, तो R T upon R T upon R T, ये कट के वन हो जाएगा। ये P V upon R T आपको पता है जेड होता है, Z is equal to P B plus R T is equal to one, तो जेड is equal to क्या हो जाएगा, one plus P B upon R T. ये हाई प्रेशर के ऊपर जेड की वैल्यू होती है, ऑप्शन नंबर थर्ड। तो इस तरह आपको कैलकुलेट करना है। Clear. Next question number 34। 34 में वही बात है, कहता है which is the following maximum value of flocculation, यानी उन्मन शक्ति का मान ज्यादा किसका होगा। वही बात है, उन्मन शक्ति का मान ज्यादा होने के लिए कहा गया कि प्लस जितना ज्यादा चार्ज होगा उसकी उन्मन शक्ति उतनी ज्यादा होती है। सीधा सा है फोर प्लस ज्यादा चार्ज है लेड की। अगर देखें the maximum charge on metal, maximum value of flocculation होता है, इसका मैक्सिमम चार्ज होना चाहिए, मैक्सिमम चार्ज ऑन मेटल। ये लीजिए भैया, तो ये क्वेश्चन नंबर 34। क्वेश्चन नंबर 35, इसमें वही बात है, इक्वेशन हमारे पास फ्रेंडलिच आइसोथर्म है। ये फ्रेंडलिच आइसोथर्म में अगर बात करें, आपको ध्यान में है, तो log x upon m is equal to क्या होता है, log k plus one upon n log C या p होता है, प्रेशर के रेस्पेक्टिव बात कर रहा है। तो हमारे पास इक्वेशन क्या बन जाएगी, अगर देखें तो ग्राफ कैसे बनेगा, देखिए ये बन जाएगा, क्योंकि इसका इंटरसेप्ट हो गया one upon n, x upon m और पी के बीच में अगर मैं इसकी ग्राफ और इसके बाद में घिसा रखता तो y is equal to m x plus c type का ग्राफ हो गया, ऑप्शन नंबर थर्ड दिया जाता है। ये अपना इंटरसेप्ट हो जाएगा वन अपॉन एन, इंटरसेप्ट हो गया, तो ये अपने पास equation number.
फिर आता है अपने पास क्वेश्चन नंबर 36, कहता है which is the following heterogeneous. Heterogeneous में क्या होता है, जिसमें reactant, product and catalyst are present in same phase. Same phase में आते हैं। तो एथेनॉल लिक्विड है, ये भी लिक्विड है अपने पास, ये भी लिक्विड, लिक्विड यहाँ पे सारे क्या है सेम फेज में है। सीओ, सीओ की बात करें, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस है, ये गैस है, ये गैस है, मोनोऑक्साइड एनओ गैस है, सारे गैस है। SO2 gas है, ये भी गैस है, ये भी गैस में है, ये भी गैस में है, तो सारे गैस एक फेज में। जबकि अगर यहाँ ये गैस में है, ये भी गैस में है, बट ये सॉलिड में होता है और ये गैस में, तो अपने पास फोर्थ ऑप्शन हो गया। संपर्क कॉन्टैक्ट प्रोसेस था, संपर्क विधि में वेनेडियम पेंटाऑक्साइड सॉलिड फॉर्म में होता है, तो ये हेट्रोजीनियस कैटलिस्ट होता है। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन नंबर 37, ये कहता है gelatin protect which the colloid. Colloid को प्रोटेक्टेड कौन करता है, ध्यान रखना गोल्ड सोल भी करेगा, आर्सेनिक सल्फाइड भी करेगा और फेरिक हाइड्रोक्साइड भी करता है, और सभी यानी ऑल, ऑल वो में करता है। तो ऑप्शन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 38, 38 में कहता है zeta potential useful determination which. Zeta potential क्या करता है, कोलाइडल का स्टेबिलिटी ऑफ कोलाइडल सॉल्यूशन। आपको पता है जीटा पोटेंशियल होता है क्या है, कि जब क्या होता है कोई भी कोलाइडल होता है अपने ही सेम साइज के, जैसे आर्सेनिक सल्फाइड है, या कह सकता हूं मैं, जैसे मैं बात करता हूं फेरिक हाइड्रोक्साइड है, फेरिक हाइड्रोक्साइड को मैं F E C L, F E C L three मैं अगर मिक्स करता हूं तो अपने पास ध्यान रखना फेरिक हाइड्रोक्साइड है, फेरस होता है टू प्लस अपने ही आयन यानी ये OH होता है, ये क्या करता है अपने चारों ओर किसको करेगा, F E टू प्लस को, एफ ई टू प्लस को, एफ ई टू प्लस को ही कोगुलेट करता है, अट्रैक्ट करता है। अब इसके पीछे अपने पास आ जाते हैं C L minus, C L minus, तो इनके पीछे एक पोटेंशियल क्रिएट होता है जिसको हम कहते हैं जीटा पोटेंशियल, जो क्या करता है कोलाइडल सॉल्यूशन को स्टेबल करता है। इनके बीच में टू लेयर बन जाती है, एक, एक पोटेंशियल की लेयर बन जाएगी, तो ऐसे पॉजिटिव कोलाइडल हो गया, एफ ई ओ एच के अंदर F E C L three mix करते हैं, तो यहाँ पे एक जीटा पोटेंशियल होता है वो कोलाइडल की स्टेबिलिटी को शो करता है, zeta potential in a surface. Next question number 39, 39 में कहता है colloidal gold is prepare by. अगर कोलाइडल गोल्ड को आपको पता है ये प्रिपेयर ब्रैग आर्क में विधि यानी ब्रैग आर्क मेथड से हम इसको प्रिपेयर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 40, आपको पता ही है Fog is a colloidal solution. Fog में क्या होता है, आपने देखा होगा फॉग के अंदर बेसिकली लिक्विड होता है और गैसेस फॉर्म दो, दो फेज होती है उसके अंदर, गैस इन लिक्विड। अगर देखिए तो अपने पास गैस फॉग जो होता है, कोहरा जिसको हम कहते हैं धुंध, उसमें आपने देखा होगा थोड़ी थोड़ी मॉइस्चर रहती है, यानी लिक्विड रहता है, तो वो क्या होता है, गैस में द्रव होता है, यानी बहुत सारी गैस होती है तो लिक्विड इन गैस, ये कोलाइडल सॉल्यूशन होता है। तो अपने पास क्या हो गया, लिक्विड, जिसमें लिक्विड तो कम मात्रा में, यानी डिस्पर्स फेज क्या होती है लिक्विड, और गैस क्या होती है डिस्पर्सन मीडियम। ये अपने पास टोटल 40 क्वेश्चन होते हैं। ओके, अपने पास ये बायोकेम डीटीएस का, इसलिए नेक्स्ट, thanks. Okay, आपका दिन शुभ रहे।